Well so good morning, good afternoon, good evening to all of you कैसे दोस्तों आप सभी लोग I hope आप बहुत अच्छे होगे और मैं भी बहुत अच्छा हूँ दोस्तों आप सभी को बता है आप exam नजदी का रही हो और आपकी revision चल रही होगी और इस revision के वक्त आपको सही guidance और support मिलना बहुत ज़री होता है सो दोस्तों मैं आपके लिए for May June 24 CACMA CS Inter Exam GST का One Day Marathon revision लेके आ रहा हूँ अब आपका सवाल होगा कि सर ये One Day Marathon revision में क्या हम chapter wise revision करेंगे वो तो अल्रेडी हम rapid revision 4.0 में कर चुके है और आप वो lectures देख चुके है उसके बाद में RTP का भी discussion में अपलोड कर दिया है और amendments भी अपलोड कर दिया है तो सर ये One Day Marathon में हम क्या देखने वाले हैं पैटा इस revision के वक्त आपको एक support की बहुत जर्वत होती है वो ये कि सर regular book पढ़ लिया questionnaire book पढ़ लिया अब ऐसा कुछ material content चीए कि सर वो उतना छोटा सा material content हम पढ़ ले तो एक GST में confidence आ जाए और सारे हमारे important aspects और adjustments कवर हो जाए तो आपके इस बात को दहान में रखते हुए है मैंने यहाँ पे एक मैने से मैं बना रहा हूँ और वो super 30 master questions हम one day marathon में में ले रहा हूँ यह super 30 master questions क्या है मैं master questions को क्यों कह रहा हूँ बेटा मैंने हर chapter की questioners को और regular book को दोनों साथ में लिये है और questioners के RTP के exam के questions और मैंने बनाया questions के सारे important adjustments मैंने पहले segregate कि और उसके base पर मैंने एक बड़ा ऐसा master question बनाया है कि उसमें आपकी सारी adjustments कवर हो जाए आपकी इसमें दो aspects कवर होगे कि question पुछने का तरीका कैसे होता है और उसके adjustment पे लिखने का तरीका क्या हो जाता है इसका आपको क्या फायदा होने वाला है इसका आपको ये फायदा है कि ये super 30 आपने questions पढ़ लिए तो chapter wise आपका एक confidence बढ़ी जाएगा और आपको पूरा chapter का एक पूरा aspects सारी important adjustment के aspects के आपके insight आपको मिल जाएगा और ये पढ़ने से आपके chapters अच्छे से cover हो जाएगा एक आपका confidence super boost हो जाएगा ये सबसे बड़ा यहाँ पर फायदा है मैंने पूरी कोशिश किये कि most of the important adjustments ऐसे super 30 questions में cover कर लो जब आप ये questions देखोगे तो ऐसे बड़े-बड़े questions देखेंगे फिर आपका एक सवाल आएगा कि सर एक्जाम में इतने बड़े questions आते हैं कि नहीं एक्जाम में तो इसके सबसे बहुत लल्लू questions आते हैं ठीक है लेकिन जहां तक देखा जाए तो यह जो है questions बनाने का object बस यह था कि इतना कर लो भाही साफ यू फिल वेरी confident in exam as well as in that particular topic ये chapters so दोस्तों ये super 30 master questions हम देखेंगे जो definitely आपका confidence super boost कर देगा exam के लिए now second ये session जो है around 8 to 9 hours का है मैं तो आपको strongly suggest करूगा कि आप जो है one sitting में session ख़तम करना ये session दो पार्ट में होगा पहला पार्ट आज का जो around 5 to 6 hours के बीच में है और दूसरा session अमारा 2 to 3 hours का होगा तो ये दो session में यहाँ पे लिया गया है चलो आज का session आप one sitting में ख़तम कर सकते हो आने वाला session में एक दो दीन में upload कर दूँगा record करके वो भी आप one sitting में ख़तम कर सकते हो और इतना कर लो तो आपका GST का एक अच्छा hold आ जाएगा और येस आपको ये तो confidence आजाएगा कि GST में इस बार 40 पार और tax session में 80 पार तो दोस्तों यहाँ पर दूसरा important बात यहाता है कि ये जो मैंने दो पार्ट में इस लिए दिया है क्योंकि मैंने ये जो पार्ट अभी आपको देने वाला हूँ यहाँ मैंने जस्ट दो दिन पहले session लिया है संभाजी नगर में तो संभाजी नगर का जो session recorded session है वो आपको भी मिलने वाला है और फिर दूसरे पार्ट में जो बच्चेवे 3-4 topics है वो मैं discuss करके आपका second part में कार करने वाला हूँ तो वो पार्ट तो जिन्होंने session किया है यहाँ हमारे institute में संभाजी नगर में उनको भी वो देखना है तो आज का आपको पहला पार्ट complete कर लेना है चलिए अब आपका सवाल होगा की sir यहाँ पे हमें notes कैसे मिलेगी आप इस वीडियो का description जरू देखिएगा जिसमें super 30 master questions क मैंने link दिया हुआ है उसमें आपको super 30 questions मिल जाएंगे as well as amendment की summary भी मिल जाएगी और वो सिर्फ amendment की summary नहीं है बेटा मैंने कुछ ऐसी summary बनाई है जहाँ आपको limits आती है interest आता है interest rate क्या है limits क्या है जैसे exemption chapter, exemption charter में healthcare में renting of room की limit क्या है classical or folk dance के limit क्या है तो जहाँ भी ऐसे aspects है एक दिर जंटे पहले आपने पढ़ने चाहिए उसकी भी summary मैंने बनाए हुए है तो आप देख सकते हो तो आप जो है अब मैं तो आए कोगा कि मेरा chart book और यह super 30 questions बाई सब आपको बहुत अच्छा confidence दे लेगा हाग कुस्ट्रेंट से यह questions हो सकते हैं कि sir यह super 30 questions पढ़ जरुबत नहीं है बिटा यह super 30 questions आपको सच में सच में एक overall अच्छा भी दे देंगे और सारी important आपके adjustments कवर हो जाएगी उसके बाद भी मैं questionnaire आपको अगर आपके पास time है तो at least rtp और exam के questions इसलिए देख लेना कि उसमें remark कैसे होते है presentation कैसे होता है okay table कैसे बनाए जाते है okay उसके लिए जरूर देख लेना so that आपकी super 30 questions और presentation practice जो मैंने आपको सिखाई ये regular class में या questionnaire में दिये उतना आपका कवर हो जाएगा और इस तरह से आपकी पूरी पड़ाई हो जाएगी यहाँ पे GSTK ठीक है so दोसो यहाँ पे चलिए तो अब हम स्टार्ट करते हमारा super 30 master questions ये वीडियो जो है मैं already record कर चुका हो जो हमारा institute में session हो तो इसके बाद वो वीडियो चला जाएगा और इसके बाद में second video आएगा one day marathon का जो दो से तीन गंदे का होगा वो भी आपने देख लेना है और इस तरह से हमारा GSTK complete कर लेना है last एक बात आपको बताना चाहँगा अगर कुछ students को time नहीं मिल रहा है और कुछ chapters नहीं हो रहे है let's take example written chapter नहीं हो रहा है छोड़ना मत मेरा RR revision देख लेना और ये super 30 का एक master question देखना रहा है that's enough बस छोड़ने का नहीं और इस बार तो आपको जो है in between अच्छा का सा gap भी है paper के बीच में तो दोस्तों ओके करते हैं जिसका वेट कर रहे थे वंडे मेराथान सूपर थर्टी मास्टर कुष्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् इसके बाद मैं रित कंसेडरेशन वजाओ कंसेडरेशन 718 718 मैं यह चाप्टर तो जान मुझ के पहले ले रहा हो क्योंकि एक बर हमारी लिंक लग जाए फिर मैं इसके बाद इन्वाइस रीटर्न पहले लोगा प्रिकि जहां तुम छोड़ देते हो वहां से फिर सब्वर्जन में इस इंपोर्टर एक है तो हम वह प्रोपिक को पहले कवर कर लेंगे ITC हुआ में में टॉपिक को पहले कर लेंगे and then फिर बागे की टॉपिक्स हम यह ट्रा अरके कंप्लीट करेंगे ठीक है सप्लाइ जस्ट यह चाप्टर आपके लिए इजी चाप्टर है तो थोगा मेंग भी लगा लेते हैं आप GST के कनेक्शन में आ जाओगे and then okay we will continue the other topics चलिए so दोस्तों यहाँ पर question number one यह master question बनाया है सबसे पहले आपको एक है दू इतने बड़े questions एक्जाम में नहीं आई है ठीक है master questions बनाने को object यह है कि इसमें एक ही questions में सारी important adjustments cover हो रहा है यह कई कोई chapter में मैंने 2 questions लिया हो गया ठीक है तो यह मा समझना कि इतना बड़ा question आएगा time पे मुझे इतनी सारी adjustments कैसे याद आएगी कैसे मैं लिख पाऊगा नहीं है यहाँ पे master questions में यही object है कि सारी adjustment हम touch कर ले सारी adjustment को समझ ले और एक अच्छा revision आपका हो जाए और यह questions really आपको बहुत help करेंगे day before examination क्योंकि questionnaire पढ़ना होता नहीं है आपको frankly speaking ठीक है तो मैं आपको पूरा guide करके जाओगा कि आपको यह question के साथ क्या लिख कर देखना है कौन से questions लिख कर देखना है बस उतना कर लो मैं आपको assurance देता हूँ कि आप अच्छा score कर पाऊगे GST में और इस बार taxation session में आपके तो चलिए यहां हमने question number one लिया है और इस question में most of the aspects को cover करने की कोशिश करने है पहला question Mr. Vijay registered air conditioner dealer in Janatpuri need four air conditions for his newly constructed house in Sabdarj and Cleo therefore he transfer four air conditioner on which ITC already been availed by him from his stock for the same purpose first examine whether same activity amount to supply under section 7 यह practice बहुत जरूरी है क्योंकि आपको बजाता हूँ जब आप exam में जाते हो तो exam में ऐसे पी chapter wise तो questions आते नहीं है या concept wise तो questions आते नहीं है और उसमें तो इतना बड़ा चैलेंज होता है कि आप income tax भी पढ़के जा रहे है और GST के तो यह practice आपको बहुत help करेगी क्योंकि मैंने पहले ज़िस्मेंट ले लिया यहाँ पर without consideration वाला questions को कैसे read करना और questions को कैसे पढ़ना मैं आपको समझाने की खुशिश करता हूं सबसे पहले तो four air conditioning units है on which ITC already taken और वो अपने घर पे लिखे जा रहा है यहाँ पर अगर हम बात करें पहले इसकी तो आपको section 7 1 C schedule 1 para 1 schedule 1 para 1 क्या कहता है यह सब लिखना चीए याद आया तो लिखो ने तो बिंदा sensor लिखो नहीं याद आया okay मैं आपको कह रहा हूं कि जितनी positivity हर moment पे आप collect कर सकते हो इस last one month में उतनी collect कर हो negativity में बिलकुल मंचाना और यह याद नहीं आया मेरी marks कट जाएगे आपको कैसे लिखना चीए अगर नहीं याद आ रहा है प्यारोगा यहाँ पर इसको देरा सटन एक्टिविटीज इफ यहाँ पर तुम्हें इतना बढ़िया लिखाना कि पढ़ने वाले को मज़ा है बगा तो यहाँ पे आपने आई चीए लिया होगा है और आपके स्टॉक का फार्ट है कैसे अंड़े बिजनेस असित में आपकी capital aspects ऐस्ञान şeyi करनटा असे स्टॉक भी कवुक्र होता है ठीक है तो यहां पर क्या यह supply बोला जाएगा यह supply बोला जाएगा क्योंकि इसके उपर क्या लिया गया है आई टेसी दूसरा फ़दर जनदपुरी रेसिडेंट अजय एप्रोच मिस्टर वीजे एक जनदपुरी रेसिडेंट था अजय और उसने वीजे को यहां पर पांच लिया रुपे में एर कंडिशनिंग सेल किया गया फॉर इस रेसिडेंट ठीक है तो अगर आँ एडर्फ नी देखते हो तो तो अजे ने जो सेल किया अपना second-end goods, वो खुद का goods था, not in the course of business था, तो वो supply नहीं बोला जाएगा, वो supply नहीं बोला जाएगा, उसके बाद में, और मैं आपको कह रहा हूँ, मेरे पर trust रखो, सारी adjustments मैं cover कर रहा हूँ, इसके बाद अगर आपको पढ़ना है, तो मेरे questionnaires के स्रीफ RTP के questions, या examination questions पढ़ो, that's all, उसके अलावर कुछ भी पढ़ने के जरुआत नहीं, वो भी अगर आपको पढ़ना होगा, तो, otherwise इस super 30 questions आपको सच में, आपको confidence इतना boost कर देगा, आप अच्छा score करने का plan इसमें कर सकते हो, ठीक है, उसके बाद में next, अगर हम तिस्री बात करें, Mr. Vijay is planning to transfer some goods to his branch, registered in West Bengal, उसके branch को कुछ goods वो transfer करना चाहता है, registered in West Bengal, without any consideration, so that goods can be sold from branch, he believes that transaction that will be undertaken by him, would not qualify as a supply, and no consideration is involved, Mr. Vijay कहां कहां है, Delhi कहां है, बुसरा, वो branch को transfer करने वाला है, और वो कहां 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 है, West Bengal, without consideration, that sell goods can be sold from the branch, he believes that transaction that will be undertaken by him, would not qualify as a supply, अब चलो, एक बहुत important adjustment supply में है, और वो है stock transfer, आपके stock transfer पे GST लगाया गया है, अब stock transfer के लिए, आपको reference कहां चाहिए, आपको reference, answer मैंने सब के लिए, हमसे भी यहां discuss करें, और maximum questions कवर करने की कोशिश करेंगे, और सारे important aspects को आँच करेंगे, ठीक है, ओके, presentation कैसे करना है, क्या करना है चाहिए, मैंने सब answers आपको दिये हुए, अगर आप stock transfer में, आपकी दो points कवर होने चाहिए, कौन से दो points कवर होने चाहिए, पहला आप और होना चाहिए, DDP, DDP मतलब, Deemed Distinct Person, अगर यह सच पे सोचे होगे, कि डारेकली लिख दो, यह stock transfer liable to GST, इस वोड़ बी टेटेट आज सपला है, दो तीन लाइन नहीं, marks नहीं आएगे, इवन दो एंसर सही है, पर पूरे marks नहीं आएगे, आप थोड़ा उसको properly explain करो, ब्रोपॉइंट में explain करो, वैसे मैंने आपकी practice, जब मैं क्लास ले रहागा, तो presentation में मैंने बहुत जाला practice किरवाई आपके, तो वह practice यूज करो पहले legal provision, चलो section नहीं भी लादा है, तो कोई problem नहीं, points cover कर लो, DDP, अब DDP में जो West Bengal में branch है, वो registered है या नहीं है, हमें नहीं बता, लेकिन आपको, मैंने DDP में दो concept पढ़ात है, एक registered branch से आपने, दूसरे registered branch को supply किया, तो for each branch would be treated as DDP, और 25, 4 था, और 25, 5 था, और 25, 5 था कि अगर एक अगर आप registered हो, और another state में, आपका unregistered भी होगा, तो भी वो DDP माना जाएगा, तो अब West Bengal की branch registered है, या नहीं है हमको नहीं दिया, पर it's a DDP, तो sir, exam में answer क्या लिखे, exam में answer आप दुना point लिख लो, पहला वाला दुना रजिस्टर है, और दूसरा वाला एक registered और ये unregistered है, in another state, then it would be treated as DDP, तो ये case में, क्योंकि अगर अगर ये only this case टी आई, तो दो से तीन माग का है का आपको, ठेक है, तो अब ये case में आप ने लिखे, पहले DDP लिख दिया, फिर DDP होने के बस second आपको क्या लिखना है, ये supply है या नहीं है, तो अब इसके लिए reference आता है, para 2 of schedule 1, I repeat the word क्या, para 2, para 2 of schedule 1, तो ये para 2 of schedule 1 कहता है, कि if you supply any goods or services to related person or deemed distinct person in the course of business, without consideration, without consideration बड़ आना ही चाहिए, उसके अंदर अंदर लाई, ठीक है थे, without consideration, then it would be treated as supplier, तो ऐसे की उसमें, क्या ये supply माना जाएगा, conclusion, conclusion ही आएगा, कि it would be treated as supplier, चलिये, अब भी first हो गया, second हो गया, third हो गया, fourth प्यात है, on the occasion of Diwali, Mr. Vijay distributed gift hamper to his employee, Mr. Vijay has appointed, sorry, on occasion of Diwali, Mr. Vijay distributed gift hamper to his employee, वर्थ रुपीस क्या, 3 lakhs, employee word है, मतलब single employee, yes or no, 3 lakhs, does it qualify as a supplier, would your answer different, if gift of 42,000 has been given to an employee, यह भी एक बहुत अच्छी है, adjustment है, supply chapter में, जिसके पर इस्टियोस क्वेशन पुछती है, देखो, अगर आप pre-supply करते हो, अभी तक जितने भी questions पुछे, उसमें से दो-तीन बार ही adjustment पुछी है, प्रेंट को free दे दिया, ITC is not taken, तो देखो, free supply पे एक point fix करना, उसके पर GST नहीं आता है, free supply पे GST नहीं आता है, unless you are taken ITC, अगर ITC लिया होगा, तो schedule 1 में वो supply माना चाहे, और government object लिए रहे, कि ITC लिया है, मतलब तुम business के लिए यूज़ करने वाले थैं, और तुमने ITC लिएकर gift दिया, मतलब business के लिए तु यूज़ के लिए, यूज़ के लिए रहे हैं, इसलिए उसको supply पुला गया, अब ये case में, इंप्रोय वाला clause है, तो इंप्रोय वाले clause में, schedule 1 का para 1 अप्लाय नहीं होता है, इंप्लाय वाले clause में, more specific clause schedule 2 अप्लाय, sorry, para 2 अप्लाय नहीं होता है, because employer और employee related person माने जाते हैं, अरे ये समझा हैं नहीं समझा है, जब भी conflict हो para 1, para 2, para 3 में, तो more specific para will prevail over general para, तो ऐसे case में अगर gift दिया हो, तो आप para 1 नहीं लगाओगे, इसके case में कौन से लगाओगे, para 2 लगाओगे, para 2 is more specific, because employee is treated as related person, हाँ, अब para 2 में प्रोविजू है, ये important adjustment है, इसको हमने बिलकुछ टच करना चाहिए, एक प्रोविजू है, और वो प्रोविजू ये कहती है, कि अगर आपने employee को gift दिया, I repeat, gift दिया, up to rupees 50,000, up to rupees 50,000, in a financial year, तो 50,000 पे तक supply नहीं माना जाएगा, और GST नहीं आएगा, ठीक है, तो आपको legal provision में, आपको ये प्रोविजू लिख रही पड़ेगे, पहला point लिखना पड़ेगा, अच्छा लगेगा, ओके, employer and employee are क्या related person, दूसरा point आप लिखो कि, as per प्रोविजू, याद आया तो, नहीं तो आप ऐसे लिख सकते हो, कि if employer gives gift to the employee, up to rupees 50,000, in a financial year, then that would not be treated as supplier, अग, in given case, a gift of rupees 3 lakhs, is given by employer to employee, which exceeds 50,000, hence, it would be treated as supplier, अब इसमें ख्यार रखना, कि आप जब भी लिखो, तब एक word बारगाना चाहिए, without consideration, उसके उपर marks रहेगा, ठीक है, without consideration, उसके उपर marks रहेगा, तो ऐसे case में, यहाँ पर 3 lakhs में तो आएगा, पर अगर ये gift की value 42,000 हो, तो नहीं आएगा, ठीक है, तो बताब 50,000 ये basic deduction है, या criteria for treating supply or not, criteria, okay, criteria for treating that element supply or not, ठीक है, वो basic deduction नहीं है, मतलब मेरा कहना क्या है, कि अगर आपकी value 3 lakhs है, तो total 3 lakhs पे GST आहेगा, 3 lakhs minus 50,000 नहीं होगा, I hope you understood, ये एक important point हमने touch के लिया, point number 4 में, उसके बाद में 5th number, Mr. Vijay has appointed Mr. Jay to procure goods, based on specification given by him, Vijay ने Jay को appoint किया to procure the goods, उसके बिहाब पे procure करे, goods को, ठीक है, बिहाब पे procure करे, बिहाब पे procure करे, उस तो click होना चाहिए, बाइजन वाला, हाँ, okay, selling agent है, buying agent, अब ये procure कर रहा है, तो ये selling agent है या buying agent है, buying agent है, ये buying agent है, ठीक है, as the same kind of goods are not available in the area of Mr. Vijay, Mr. Jay buys the specified goods on his behalf, from Mrs. XYZ Limited, for this activity, invoice is issued in the name of क्या, principle, in the name of principle, ये बाद इंपोर्टन क्राइटरी है, इन्वाइस के नाम का है, principle के नाम का है, ठीक है, whether it would be treated as supplier under GST, would your answer differed in the invoice issue in the name of an agent, Mr. Jay, ठीक है, अब यहाँ पे एक परफ्थी करके concept था, परफ्थी ऑप्शुडल वन, supplier of goods, not a service, परफ्थी अप्लिक बाद टो गोट्स, ठीक है, supplier of goods, by principle to agent, who further undertakes the supply, या by agent to principle, who procures the goods of the BRPOP principle, ठीक है, तो यह जो principle to agent के बीच में supply होगा, जो stock transfer होगा, उस पर GST आएगा, परफ्थी के साब से, लेकिन इस पर CBIC clarification है, तो आपने लिखना कैसे चाहिए, सबसे पर बेले legal provision, परफ्थी, दूसरा, आपने as per CBIC clarification, परफ्थी is applicable only in a case, where agent issues his own invoice, otherwise stock transfer between principle to agent, या agent to principle पर GST नहीं आएगा, तो हमारे given case में, क्या invoice agent के नाम का है, या principle के नाम का है, principle के नाम का है, हिन supply between agent to principle, sorry, activity between agent to principle, not rated as supply and not liable to GST, लेकिन दोस्तों, यहाँ पर, तेला सांगो ने तो, ठीक है, हाँ, दूसरा आपको यह बता दू कि, second one में पूछा किया, कि अगर यह inverse agent का होता है, तो, agent का होता है, तो supply पर इसमें, एक aspect फी से अच्छे से पढ़की जाना, लिख लो साइड में, आपको गर पे, और साथ-साथ में कौन सी जीजे करनी है, और questionnaire की कौन सी जीजे करनी है, questionnaire में, मैंने एक question लिया, एदर value of supply में लिया होगा, या supply में लिया होगा, Dell Credery Agent का, किसका? Dell Credery Agent का, कुछ पढ़ाया याद आ रहा है? आप इंट्रेस्ट, चार्ज बाई Dell Credery Agent, ठीक है, तो उस पर हम बात करेंगे, और वो Dell Credery Agent वाला, अभी तक, उन्होंने, एक बार RTP में पूछा, एक बार एक्जाम में पूछा, फिर से वो प्रॉब्लम पढ़के जाना, Dell Credery Agent वाला, वापस रिपेट हो सकता है, ठीक है, चली, नेक्ट, यहां पर 6th नूमबर, Mr. Vijay received an interior decoration service for his residence from Mr. Rachel's of Sydney, एक मिनट, कौन से service लिया? Interior decorator service for his residence, खुद के residence के लिया, from Mr. Rachel's of Sydney, Australia, the amount paid for the service is 5000, in Australian dollars, पहले, मैं import service के बारे में, एक बार adjustment अच्छे समल्ड़ो, पहला point, ने साथ सभी बलोगे, पहला point, रुजा माला एको, ठीक है, पहला याँ है, फिर्स पॉइंट याँ पे, यह बता दू आपको, import service for consideration, I repeat, import service for consideration, तो वो supply बुला जाएगा, इसे एक लिए, second point, whether or not, in the course of business, आन्य जो बार से service import कर रहा है, वो business के लिए हो, क्या ना, personal purpose के लिए भी होगा, तो भी, it would be treated as supply, if for consideration, ठीक है, third, very very important point, pre-import service पे, GST नहीं आता है, I repeat, I repeat क्या, free import service पे, GST नहीं आता, एन्य इंपोर्ट service विदाओ, consent cash, ठीक है, आप internet service पे, जहां तक है, cloud service यूज करें, free है, YouTube free है, आपके लिए तो free है, yes or no, okay, social media, Instagram, totally free है, ठीक है, तो free import service पे, GST नहीं आता, यह बिल्कुल fix करो, अब मैं साथ बहूँ, unless, I repeat क्या, unless, related party, या, own establishment, in the course of business, in the course of business, अगर import service में consideration होगा, तो GST आएगा, ही आएगा, फिर वो business के लिए हो, या ना, उसके लिए एक exemption है, पर वो इंटर लेवल पर अपली के बल नहीं, वो फाइनल लेवल पर अपली के बल है, कि अगर कोई individual import करता है, otherwise than for business, तो exemption है, बट इस ट्रिके लाज सप्ला है, तो वोट इस ट्रिके लाज सप्ला है, प्ला है मतलब उसके उपर ले भी है, तो पहले केस्ट में, अगर मैंने consideration दिया है, और अफ्टिलियन दोलर में दिया है, तो interior decoratation service, क्यों नहीं मैंने residence के लिए लिया हो, तो consideration is given, वज़र इस अपला है, यस और नो, वोज़र और नॉट, इन दे कोर्स आप बिजनेस, वो supply माना जाहेगा, ठीक है, इन पर service का, दूतरा point यहां पर उपर उपने क्या पूछे है, what would be your answer, if Mr. Vijay received interior decoratation service for his residence, from his brother, Mr. Burund, residing in Sydney, Australia, only dependent on him, whether Mr. Vijay did not pay any consideration, एक मिनट, now related में एक definition, तो आपने learn कर लेना, में जो भी के लाई, सारे important points लेना, क्या करना है आपको, क्या नहीं करना है, क्या questionnaire से पढ़ना है, यह सारे important aspects आपने पढ़ने है, ठीक है, तो एक आपने family की definition लेंग करके जाना, related में, कौंसे definition, family, family में, family related person मानी जाएगी, और without consideration, transaction between family, okay, GST आएगा, in the course of business, in the course of business, then, अब family की definition में क्या लिखा हुआ है, कि, spouse and children, वो dependent हो, या ना, वो related माने जाएगी, I hope you understood, लेकिन जहां तक लिखा जाए, brother, sister, parents, यह related तभी माने जाएगे, जब वो only dependent, Is it clear, तो क्या यहां पे जो brother rate है, वो only dependent है, दिया है उनने, क्या दिया है कि, वो only dependent on him, तो वो only dependent on him, तो यहां पे वो related माना जाएगा, और related को without consideration, तो अगर आपने तारा 4, अप्शिडिल 1 के हिसाब से, service इंपोर्ट की, और किसे इंपोर्ट की, रिलेटर से इंपोर्ट की, in the course of business होगा, I repeat, in the course of business होगा, तो यहां GST आएगा, अब दिको यहां चोटी सी critical adjustment, मैंने सच में देता हूँ, मैंने पूरी कोशिश की है, मैं पिसले 10 दिन से इसके उपर वर्ट कर रहा हूँ, यहां पे, यहां पे, मैंने DTS ही fix की थी, कि मेरा complete होने के बाद, यह पहला session आपके साथ, आपके सुपर 30 का, तो यहां पे, मैं आपको के रहा हूँ, शुटी सी adjustment पर आप mistake कर दोगे, अब आपने क्या देखा कि, brother dependent है, related है, इंपोर्ट सर्वीस है, आज GST आएगा, I hope you understood, तो residence के लिए लिए तो supply नहीं बुला जाएगा, तो आपको यह लिखना पड़े गा है, कि even though brother is related, only dependent, but the service is used not in the course of business, तो ऐसे situation में बुला जाएगा, नाँ next, विल यह एंसर चेंज, इव अगर केस, Mr. Vijay has taken an interior decoration service, with regard to his business premises, and not for his residence, other business के लिए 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 लेटा है तो फिर, then it will be treated as supplier, चले, next question, Now Mr. Vijay also sold a plot of land in Sabdarganj and Clow, after leveling, laying down, of drainage line, water lines and electricity lines, अब तो यह point को समझ राक तो है, यह schedule 3 में, अबर आपको याद होगा, तो एक memory technique पे ने class वे आपको पढ़ाई दी schedule 3 की, एंप्लार एंप्लाई का जगरा हुआ, कुछ याद आए आपको, एंप्लार एंप्लाई का जगरा हुआ, दोनों पोर्ट में कहे, MPMLA की शिफार इसलिक, पता चला जगरा, राइन बिल्डिंग का था, जो लोटरी बेटिंग, गैम्लिंग में जेती गई थी, कुछ याद तो अगर आपको ये पॉइंट से आदा रहे होगे, तो शायद कोई मेरे क्लास का नहीं होगा, तो मैं बता दो उनको, कि सर्वीस प्लाई नहीं बोला जाएगा, मैंने ये भी पढ़ाता है कि कोड का रिजल्ट आने के पहले चल बसे, मतलब फिनरल, बिवरल, क्रिमीटोरियम पे जो सर्वीसेस है, सर्वीसेस पे उस पर GST नहीं आएगा, क्या रखना, सर्वीसेस पर GST नहीं आएगा, फिनरल पे, अगर कोई फिनरल पे गूट्स क्रिमीटोरियम, तो वहां पे पहुत सर्वाज जानेगा, उसके बाद में हाँ, एक इपॉइन पोइंट है, सेल अफ क्या राने, सेल अफ लाने, सेल अफ लाने, सेल अफ लान एड गोडियें, इक्सेप्ट कोई बता सकता है, इसको एक वर है, intended for sale, before completion, उसको एक वर है, intended for sale, before completion, कुछ ही आगा है, तो अब ऐसे situation में, उन्होंने land sale की, एक CBIC clarification था, इसले में नहीं यह point ले लिया, और मुझे रगता है, इसके उपर question पूछा जा सकता है, CBIC clarification यह था, कि बहुत से बार जो है, कि लोग agriculture land ले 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 लेते हैं, एने करवाते हैं, एने करवाने काaga可़ प्लोटिंग करते हैं, plouting पता है न आपको, प्लोटिंग करते हैं तो उसको डेवलप करते हैं उसमें ड्रैनिज लाइन लाते हैं इलेक्टिसिटी लाते हैं लेवलिंग करते हैं लैंड का तो बीच में बहुत बहुत बला कन्फूजन था कि अगर आपने लैंड को डेवलप करके प्लोटिंग किया और बेचा तो क्या व रही, electricity लाया, सब कुछ लाया, तो भी, वो ultimately contract sale of land रही, और sale of land का होने के वज़े से, उसके ओपर GST नहीं आएंगा, तो यह इक important point था, ओके, next, एक number, Mr. Vijay also provide best service, meal coupon, telephone at residence, use vehicle for official and personal use, uniform, shoes to his employee, explain the implication of GST under this, in this case, if, यहीं बहुत अची अच्छिए अच्छिए है, एक इसके ओपर exam में question आ सकता है, if, these perquisites are provided as per the contract, enter between employer and employee, and second, the perquisites are provided willingly by employer, for better performance of employee, without any agreement, सबसे पहले तो मैं इसका reference लेना चाहोगा, इसमें दो references आएके, एक reference आएगा, schedule 1 का, आपको याद़ है, schedule 1 का gift दिया, employer ने employee को, up to क्या, 50,000, employer ने employee को, give दिया, और वो gift कितना, up to rupees 50,000, up to rupees 50,000, ठीक है, और दूसरा था schedule 3 का, okay schedule 3 का reference, service बें, employee to क्या, employer, employee to employer, उसमें लें ये employer, और ये employee है, और employee ने employer को जो service दिया, जिसके gift में क्या मिल रहा है, salary, wages, तो उसके ओपर GST नहीं आएगा, GST नहीं आएगा, और word है, जो भी कुछ मिला, in the course of employment, I repeat the word, in the course of employment, और क्या, in relation to employment, और in relation to employment में perquisites मिला, I repeat the word क्या, perquisites मिला, in relation to employment, और in the course of employment, तो क्या उसपर GST आएगा, तो इस पर CBIC नहीं ख्लारिफिकेशन दिया, और ये question CBIC नहीं ख्लारिफिकेशन पर, CBIC नहीं ख्लारिफिकेशन ये था कि अगर, जो perquisites मिले, और employer ने, I repeat, क्या, employer ने employee को perquisites दिये, अगर इसका employment contact है, और एंडर गॉंटर गॉंटर गोंटर गोर गोंटर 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 को दिये, employer-employee को दे रहा, अगर इन दे कोर्स अप्वलियमेंट तो क्या लग जाएगा? शेडूल थी, पराफ बाफ आट और वो रोकेस में शेडूल सोरी, यहाँ, पराफ ने कीवर्जा शेडूल थी पराफ दॉबहुत तो उसके पर GST आ जाएगा. Question क्या पूछा गया? Question क्या पुछा गया, कि जो ये सारे perquisites दिया, क्या perquisites दिया? Employee को bus service दिया, Employee को milk coupon service दिया, Employee को telephone address दिया, दुनिया बर की services हमने Employee को दिया as a क्या perquisites? We explain the implication of GST. अगर आज पर प्रोइड किया होगा तो गिफ्ट है वैली फिप्टी ताउजन के उपर होगा तो इसके आपर जी एस्टी नहीं है अगर आप यह सारे पॉइंट्स देखते हो तो हम सारे इंपॉर्टन एस्पेक्स को कवर कर रहे हैं याने बहसी बहर क्या होता है जब आप पढ़ते हो पढ़ते हो पढ़ते हो इस लगता है कि आप पर समंदर पढ़ लिया पूछा इतना सा एक्जाम के कोईशन कभी किस इन टेस्टी कोई दे रहा है अभी यह पिरे में ट्राइ किया है गया तो जब तुम एक्जाम देने जाते हो और टेस्ट देने जाते हो जा इसा लगते हो पड़ा समुंदर और पूछा इतना ही तो यह अब लास्ट मंद का आपका पढ़ने का अप्रोच होना चाहिए अगर आप यह अप्रोच से जा रहे कि उसके उपर हाइलाइट किया होगा कि यह इंपोर्टन है यह जितना जाबत से ज्यादा अप्रोच यूज करोगे उतना आपको होगा और विदिन यह ताइम आपका पूरा सिलाबस का तम होगा नहीं तो पूरा सिलाबस खतम करना मुश्किल है और मैंने यह सूपर 30 कोश किया है कि आपको मैक्सिमम से लदस में इसमें कवर करो ठीक है सारे इंपोर्टन अस्पेक्स को कवर करो चलिये तो अब यह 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 बाला पॉइंट हमने कवर किया नेक्स्ट अलांग इंद अब अब्स्र विजे इस अप्रोइट सर्विस और बीटिंग ऑनलाइन मनी एक अमेंड्मेंट थी आपको याद है एक्शनेबल क्लेम अब एक्शनेबल क्लेम के जगा वेड आगया क्या स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम की डेफिनेशन लांग करके जाना लिख लो specified actionable claim का definition learn करके जाना है ठीक है specified actionable claim में lotering, betting, gambling तो आए गई उसमें cash in में भी कवर कर लिया है online money giving भी कवर कर लिया है और horse racing भी कवर कर लिया है ठीक है तो 6 items अब specified actionable claim में कवर कर लिया अब schedule 3 क्या कहता है पहले तो मैं आपको कह दू कि actionable claim ये जो है ये goods है I repeat actionable claim is goods कोई ज़र अतनी goods की definition रटा मानने की, कोई ज़र अतनी उसका इत्मानी point important आपके जहां के लिए ये actionable claim is not a service actionable claim जो है यहाँ पे goods है but schedule 3 कहता है actionable claim not treated as supply and especially bad actionable claim मतलब even though it's a goods but not treated as supply other than specified actionable claim मतलब अब actionable claim को पहले क्या था अगर कोई इसके पहले की बैश में हो गाया तो उसने क्या पढ़ा था actionable claim not treated as supply except lottery, waiting and gambling अब lottery, waiting and gambling ये रागा दिया है और महा पे क्या लिखा है specified actionable claim मतलब अब फिक्स actionable claim को छोड़कर I repeat क्या फिक्स actionable claim को छोड़कर बाकि actionable claim पे GST नहीं आएगा which are six actionable claims? lottery, waiting, gambling, casino, casino, online money gaming and horses ये छे actionable claim, supply बोला जाएगा GST नहीं आएगा I hope you understood okay, तो ऐसे case में तो ये बताब waiting actionable claim GST आएगा supply बोला जाएगा ये specified actionable claim में आता है और online money gaming ये भी specified actionable claim में आता है इंट्रास्टेट सतले प्राइगा किया error condition to customer in delivery freight is separately charged in the invoice I repeat the work क्या threat separately charged in the invoice for delivery of goods at customer doorstep value of goods जिसपे GST ये 6% each CGST or HGST value of freight charge charge separately in other invoices GST 5% okay तो ये case में आपको ये बताना है कि अगर मैंने freight अलग से charge किया मैंने माल बेचा माल में goods बेचा और goods के साथ-साथ मैंने उसको क्या charge किया freight freight charges लगाए तो वेदर freight charges ये independence अपला है ये ये comparison अपला है तो freight or instruments with sale of goods is a naturally bundle in ordinary course of business तो आपको क्या learn करके जाना है लिख लो अगर आपने note-book लाई होगी तो ये यह पर आपको दो definition learn करके जाना है कौसी दो definition learn कर लेना रटन आपना है composite supply and mix supply composite supply and mix supply रटन आपना है ये दो definitions ठीक है composite and mix supply ठीक है अब ये दो definition में composite supply की definition okay two or more taxable supplies I repeat two or more taxable supplies supply in conjunction with one another in ordinary course of business which is naturally bundle naturally bundle one of the supplies is principal supply तो ये points आपका आना चाहिए composite supply की case में तो ये जो आपका answer आना चाहिए की ये जो freight है it's a composite supply इसले पुरे फटला है कौन से रेट में जाएगा 6% या 5% वो 6% इच मतलब total 12% अरे समझो आए ना 6% इच मतलब total 12% ठीक है तो यहां पर 12% में प्या सपह होगा next column number in order to enhance the sale and to clear the stock of old model of air conditioner Mr. Vijay made a combo offer to customer ready if a customer purchase air conditioner along with stabilizer the same offer as a combo price 20,000 as against original price 30,000 air conditioner 22 and stabilizer 8,000 if these are purchase separately अगर separately stabilizer किसे हैं हम क्या purchase करते हैं this ही है तो अलग अलग प्राइस है तो अलग अलग प्राइस है और दूने साथ में लेते हो तो क्या combo offer में 20,000 during the year Mr. Vijay has made interstate supply 10 number of combo product rate of air conditioner GST 6% or stabilizer कितना 9% determine whether अगो activity fall under the preview अगो मतलब सारी activity supply में आईगी या नहीं आईगी अगर आप देखते हो तो stabilizer के साथ अगर आप इसी देरो तो क्या यह mixed supply है यस यह mixed supply है अगर mixed supply होगा तो किसमें जाएगा highest मैंने यहाँ लाइन लिखा है पर मैं चाहता हो कि exam में आप mixed supply की definition भी लिखो what do you mean by mixed supply two or more independent supply I repeat the word क्या two or more in it what is the difference between composite and mixed supply composite supply में two or more taxable supply होगा और यहापे two or more क्या independent supply supplied in conjunction with one another which is not a composite supply and not naturally built तो फिर यह definition होगा अगर mixed supply होगा तो क्या लिए जाता है IS rate चलिया तो यह जो है question 1 साही important adjustment aspects मैंने cover कर लिए अब in addition to this आपको पढ़ना है okay तो बस मेरे questionnaire के RTP के questions I repeat क्या RTP questions इस बार के RTP मत छोड़ना मैंने discussion डाल दिया होगा है तो पहले आपको इस बार के RTP करना है मेरे questionnaire के RTP के questions और examination questions इतना ही करो अगर extra आपको additional करना है otherwise आपको इतना भी कर लिया तुभी more than enough इसके अलगा कौनकोल से questions पर writing practice करना है मैं आपको बता दूँगा Yes or no चलिए तो यहां हमारा पहला chapter 1 होता है और पहला chapter यहां पर supply कुछ याद आ रहा है Yes or no चलो दूश्रा कुण सा लेना है आप बता दूँगा आप IDC लेना है RCM लेलो दूश्रा चाप्टर में हम आते हैं और दूश्रा चाप्टर लेलो RCM and क्या Ethereum इस चाप्टर में इन्होंने अभी एक extra concept आड़ किये और वह कौन से issue के आपने वह मेरा वीडियो देख लिया है transition from old to new सबने देखा हैं जिसमें कौन से चाप्टर आड़ के बताओ check करताओ place of supply 3DS, TCS accounts records और क्या issue आड़ आड़ के आड़ के Electrical Commerce Operator Notes नहीं मिले आयके अविलिबल 10-0 reverse charge and issue issue पर चोटासा question और मैं आपको अभी बता देता हूं चोटासा question में omnibus वाला question वह पूस सकते omnibus वाला याद है word तो याद होगा ठीक है क्या है छोड़ दो क्या था sir वह याद नहीं word तो याद होगा तो मैं आपको वह समय देता हूं omnibus वाला और गुसरा अगर वह पूस सकते है तो मुझे ऐसा रखता है restaurant होगा simple होगा कैसे याद रखना मैं आपको बता दो ठीक है चलो फेले reverse charge में यहाँ आपका इस chapter से रेले पहला problem ही आता है कि sir इस chapter में पढ़ो पर parameters कही न के भूली रहते है आपके में भूल जाता हूं ठीक है तो उसका attention मतलो यह जो है chapter मैंने chart में दिया है या फिर हमने जो charge बना है exam के एक मैंने एक घंटे पहले exam के एक घंटे पहले ऐसा पढ़के जाना समझ में आया कि भी लिक के चीद बनाके माँ जाना नाला हूं ठीक है बुकुल वहाँ एक ड़ एंटे पहले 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 ना यह चत्री है पहले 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 ना और आया रिसिपियंट इस बाई कॉर्परेटर पार्नेशिपांट कभी कभी रिसिपियंट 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 रिसिपिय तो अब यहां पर रिवर्ट चार्ज में मैं आपको एक्स्मिलेंट करूगा आपको याद है तो अच्छी बात नहीं आया तो बिल्कुल डर्ना मत और यह पढ़ा था आप तो याद आया नहीं अब क्या करूँ दिखो अरे मनमेंट पर अभी ऐसा होगा कि अखोर, इंजाइटी, गिल्ट, निगेटिविटी, टेंशन, स्ट्रेस, अरे आया नहीं अरे मनमेंट रहा देख़ा है इसके और यह इसके इसको भी कैसे हम हैंदल करने बता होगा हम आकरी में बात करेंगे, इस से रिलेटिट, लेकिन बस में इतना ही कहोगा कि उस इस निगेटिव है, उसको प्रजिविटीव करना आपके हाद, भी नहीं आद आया ना, ठीक है, मैं एक्जाम के पहले गंटे पहले इसको रखता हूँ, ठीक है, क्यूंकि आप क्या करोग है, नहीं याद आया दो दरोमत, मैं याद दिला दोगा, और और आपके पास ऑपर्चुनिटी के एक्जाम के एक दिर घंटे पहले, इसको फटावर पढ़ लेना, इस अपर कर नहीं चरिया इसा है, ठीक है, यहां पर मैंने जो क्वेश्चन बनाया हुआ है, यह क्वेश् ओम जाय जग्दीश, हाँ त्री पार्टनर्स, इन क्या ओम टिक्टेट्स, यह सारे क्वेश्चन का आप कही दिखे कि नहीं मैंने बनाया हुआ है, इसके बाद अगर पर कॉपी करता है, तो समझ जा मेरी है, ठीक है, तो ओम टिक्टेट्स, अपार्टनर्शिप फर्म को अ इंगेज इन दे मैड्फसरीं को केया फ्रर्म काई यह मैने पार्टनर्सिप फर्म हैं, इंगेज इन दे मैमेडफसरींग्यॅच्टिर इंतारि ए डिक्टेटी एक यह संपर्मेशन कना ए एक मिडिशम के मैरी जao एक से ओम आन मिडिशं की जर एक कर नहीं में 100 कॉप्रें अभी तक straight forward दो ही बार है कि बही, specify कौन लाइबल होगा RCM पे there are numerical questions जो मैंने questionnaires में लिए computation में generally RCM की adjustments जो आती है तुमारे पहले जो 8 mark का 10 mark का question होता है उसमें एक adjustment आ जाती है RCM के और उसमें आपको identify करना पड़ता है कि यह forward charge में है या reverse charge में समझ में है क्या तो RCM chapter में बस इतना ही समझना कि अगर question पूछेगे straight forward तो मुझे मुझे लगती है लेकिन question पूछेगे तो आपका जो बड़ा question होता है numerical questions उसमें एकादी adjustments किसके होगी RCM जैसा अब इस बाग कि अगर RTP देखोगे तो DSA, direct selling agent आपको decide करना है कि यह forward charge में है या reverse charge तो पूरा RCM मसिब DSA कुछ है तो RCM रटा से जाधा frequent revision यतना revision करोगे परामेटर से आधर को कि liability कहा आती और कहा नहीं आती है तो पहला Mr. Ohm who is a partner in Ohm textile supplies silk yarn and raw cotton to ABC private limited who is registered under GST मैं आपको यह goods का नहीं पुछे के पर बता देता हूँ RCM 93 के दो पैप के होता है एक goods का होता है और एक service का होता है मैंने मेरे notes में goods के RCM कुछ दिये थे अगर आपको याद होगा तो cash units होगे रहा है कुछ याद आ रहा है goods के RCM दिये थे जिसमें cash units था बिड़ी wrapper release था और उसमें sales के याद भी होता है ठीक है तो जिसमें reference के लिए ले रहा हूँ क्या हूँ है कि अभी institute ने final level पे goods के RCM अपला कर दिये पर inter level पे clarity नहीं दिया है पर नहीं पुछेंगे clarity नहीं है कॉन टेकाइब प्रोड़ास Sponsorship Service दे रहा है कॉन Sponsorship Service दे रहा है Sponsorship Service दे रहा है Mr. Manish, Malhotra, और क्या Fashion Day 1 minute Sponsorship Service Sponsorship Service में मेरे साथ अभी revised कर लो याद आ नहीं राह ए लेट मेरे साथ रिवाइस कर लो Sponsorship Service में है Supplier of Service is any person I repeat Supplier of Service is any person और लेने वाला, body corporate या partnership firm in a taxable territory, एक में तीनो पॉंट बलो, body corporate और partnership firm, including LLP, including LLP, in a taxable territory, ऐसा, ऐसा, ऐसा होगा तुछी रिवर्स, नहीं तो फॉर्स, नहीं तो फॉर्स, यह exemption होगा, था exemption, हाँ, RCN के साथ बहुत था exemption भी मिक्स है, अगर मैं आपको बतागू, जैसे legal service, legal service आप देखते हो, तो legal service में बहुत है, कि legal service by an advocate, individual advocate to business entity, reverse it, but, exemption देखते हो, तो business entity का aggregate तान होगा, जो service लेने वाल है, उसका aggregate तान होगा, उसका aggregate तान होगा, पिसलिंग financial year में थ्रेशोल से नीचे होगा, तो exemption भी है, तो exemption भी है, आप समझ रहे हैं, कि हार्सियम के साथ, कौन है, कौन है लेने वाला, Om Jay, Jadish, partnership, Porn, sorry, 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 ये तप्लायर है, supply पर ही नहीं पर सथे, लेने वाला यहां पर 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 यहां पर लेने वाला है, Mr. Manish जो है, यहां पर इंडू जो लेने, अच्छा, RCM कर देखते हो, यहां पर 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 देखते हैं, आपको पर सक्कात है, मैं आपको बताuhan, एक्समिशन कहां कहाते है, गॉपरमिन्ट सेक्टर में आते हैं, और यहे सैरू नो, एक्समिशन आएगा, गॉपरमिन्ट में आएगा, GTA में अगहाटा है, GTA एगया, GTA आएगा, जो है नोटईफाइट कर लेने है, सभी जदा एक्समिशन नही नहीं तो forward, नहीं तो forward, ठीक है, तो आपने class होने के बाद, पहली चीज कर लेना, नहीं तो बहुत confusion होता है, यह exemption में है, यह RCM में है, यह, और, आपने एक लिग मना देना, कि कौन से RCM में exemption है, GTM में है, समझ में आया हैं किया, two underlisted, जो notified category में, नहीं आता है, उसके बाद में गौर्मेंट उसके बाद में legal service, वो 4-5 exemption को छोड़के, बाकी ऐसा ऐसा होगा, तो reverse नहीं था, that's all, रूप्य understood, तो अब यह तो यह तो यहां पर, sponsorship service, तो यहां reverse जाएगा और forward जाएगा, forward जाएगा, supply tax देगा, तो textile company supply tax देगा, second, in textile, पोने, पाद appointment is senior advocate, एक मिनट, किसको अपॉंट किया, senior advocate का, Miss Priya, for representation of legal matter, would you answer before your own textile appointment, local advocate Mr. Sagar, who further appoint Miss Priya for representation, दूनों point को समझता हूँ, पहला, पहला, इन textile का, यह वो business entity है, registered है, नहीं है, वो छोड़ दो, क्या वो business entity है, yes or no, बेखो कई पर हैं registered person, कई पर हैं business, तो हम अगर legal service देखेंगे, तो legal service के लिए वर्ड है, business entity, legal service, पहली बाद, वो legal service हो नीचे, legal service supplied by, advocate, senior advocate, और former advocate, to business entity, be careful, business entity में भी individual, doing business, business entity में भी proprietor, doing business, समझ में आएं क्या, okay, तो business entity होगी, तो वो situation में यहाँ पर reverseize आएगा, अब business की definition क्या है, कोई भर आपने यह learn करने की, अब सब business की definition थी के GST, और nine points थे, आपको याद है क्या, gender love special, अभी आपको यह बहुत clear समझना चाहिए, कि कहाँ time देना है, और कहाँ time नहीं देना है, अब यह बिजनस के definition के पढ़ा हुआ है, यह learn करते है, तो मैं कहोगा भाई साब, फिर तो मुश्किल, अब यह कैसे समझेगा आपको, कि कहा time, देना हो कहाँ नहीं, सच कहो क्या, regular book बाजू में रखते हैं, फिर सर्फ पढ़े गया, चाट से एक flow बना लो, गोथरू करो, और सबसे जादा questionnaires, questionnaires के adjustments, और आपको पढ़ते-पढ़ती समझ जाएगा, यह important, यह important, यह कर लेते हैं, अगर आप यह movement पे सिर्फ GST नहीं, सारे subjects, regular book में पढ़े जाएगे, और आप यह decide ही नहीं कर पाए, कि क्या पढ़ना चाहिए और क्या, नहीं पढ़ना चाहिए, तो मुश्किल है, ठीक है, रद्य राच, लो questionnaires, जो भी आपने खुद की notes बनाई होगी, वो based, खुद की charts बनाई होगे, या मेरे chart book, वो based, questionnaires की important adjustments, बस उस पर ही चला, ठीक है, तो ही आपका syllabus बहुत अच्छे से cover, ठीक है, इसमें बार बार साइड में एक feeling कहो, या emotion कहो कि, मैं सही तो कर रहा हो ना, इतनी adjustment कर रहा हो ना, अगर मैंने जो छो दिया, उसका ही आग या तो, हाँ, फिर मैं एक्जामें क्या करूँगा, फिर एक साइड में और फिलिक, फिर, नहीं, नहीं, वो कर लेते, और सबसे जागे प्रब्लम आपको क्या होता, अभी पताएगा, कि आप जो कर रहे हो, जो पढ़ रहे हो, और दुसरे subject का कुछ आ गया, और पढ़ा हुआ, वो याड, नहीं आए, तो तू तो, दिया, तू तो वहीं की हो, समझ में आया क्या, मैं फिल्स आगो कहता, जो subject के लिए जो टाइम दिया है, उसमें दुसरा subject entertained नहीं करूँगा, उसमें दो बाते हो सकती है, याड आया तो confidence super boost हो जाएगा, नहीं आगा है, बढ़ा हो नहीं आगा, भाई साहब इतना confidence loss होगा ना, कि पुरा दीन वेस्ट हो जाएगा, ठीक है, तो कोई अलग में इंटर्टेंग नहीं करूँगा, और आपके friends आएगे, आपसे confidence लेने, वो चाहता है कि आपको नहीं आया, मैं इसको भी नहीं आ रहा है, मैं इसको भी नहीं आ रहा है, मैं मेरे बढ़ा है, एक इंसिदेंस आपके बताना चाहा होगा, मैं पटर दे फाइनल के एग्जाम करूँ, अब एक friend को, वश्चन उसको समझ में आ गया, अभी, यह यह रहा है, वो मेरे पास है, मिश्चन उसको बढ़ा है, विश्चन उसको बढ़ा है, पहले जो गालिया मारी होगा है, मैं अजब तरे को पता है, तो मेरे पास होगा के मेरे को पूच रहा है, मतलब ऐसा होगा कि वे खुद का अंफिदेंस लेके जा रहा है, मेरे को बढ़ा यहा है, मैं दीन बढ़ा परेशान, तो भाई साब कितना भी अलौस फ्रेंड है, बहुत बहुत सल्फिश हो जानाथ, कितना भी अलौस जिसके लिए तुम जान देने को भी रेडिदे, अब अभी जान देना पर इसमें इंटरफेर मत करें, कितना भी अलौस, नहीं तो आपका दाइम अगर बहुत प्रेंड हो जाए तो अपनी पेंड से जादे उसको परनुभी जाए बहुत प्रेंड होगा तो जान देने को रिडियू ना यह तो पुझ भी दिये मैं यह से बहुत से कैसेश देखे हैं कि यह ऐसे जान देने वाली कैसेश में जो जान देने वाला वो रहे गया जो जान देने वाला वो रहे गया और जिस पर जान दिया था वो पांदी हो गया वा आगे चले भी गया यह जान देने वाला वो रहे गया तो सल्पी शुटाना पड़ी, ठीक है, वो जान हो रहे है, वो ठीक है, वो देदेंगे ना पर, ठीक है, तो यहां वापस आजा हमारे डिस्कृशन पर, चलिए, लिगल मैटर पे, तो पहली बात तो मिस्प्रिया, टीक्स्टल ने मिस्प्रिया, यहां पे, इसका लिगल ने लिया, तो यहां क्या लग जाएगा, अभी वर्षा, यहां लिगल जाएगा, नेक्स, वीडियर एंसर डीफर, इप ओन टेक्स्टल अपॉइंट करना है, उसकी टेक्सबिलिटी नहीं रेखनी है, इसने किसको अपॉइंट किया, नहीं नहीं, सिकंड सिकंड के इसमें, साधर को अपॉइंट कर संकीट साधर को अपॉइंट समज्माय बनगेगा, और यह केसमें क्या लगेगा, रिवर्षाज के लगें, बूनight नहीं के सब्सक्राइबम का सकतके हैं, में स consists करूब अप के साहथ दिस्क्स करूगा, मैंक्सीमम प्रॉब्लम कवर करने की इसको इंपोर्टन करना इसको इंपोर्टन करना और आप को पता है अनले इंपोर्टन करें पाथ मीड़ेख घं़े इंपोर्टन करना करना मतलग आपने कही जाने के लिए बॉसप्रेंख टना ले-धिस हिर बश्यकटन के लिए फो कोश्शन बना ले पैसंजर ट्रांसपोर्ट सर्वीस is different and rent of motor vehicle is different समझ लो यहाँ पैसंजर ट्रांसपोर्ट सर्वीस मतलब kya कि आपके कंट्रोल में नहीं है सामने वाले कंट्रोल में आप अस पैसंजर गारहा हूं समझा भाई है आप ऑपे सेंजर आप बस में जा रहे हो जिसमें ticket charges दे रहो, अच्छा आप बस में जा रहे हो, तो क्या बस आपके हिसाब से चलेगी या आपको बस के हिसाब से चलना पड़ेगा, आपको बस के साब, जिसमें आपके पास कोई भी control और custody नहीं है, जिसमें आप सर्विस ले रहे हो, from one place to another place, on specified route, जिसको हम कहते है passenger transport service river charge passenger transport service में नहीं है, river charge renting of motor vehicle, अब renting of motor vehicle मतलब क्या, तो renting of motor vehicle मतलब आपने car rain पे लेली, अब आपके direction के साब से आपको शेड ही जाना है, समय में आ रहा है, आपको 10 ग्रगा रुखना है, वो driver आपके साब से काम करेगा, that is called as renting of motor vehicle, क्योंकि custody control of that motor vehicle वो आपके पास है, is it clear, तो renting of motor vehicle में, यह बहुत बिलाग कि अस वह पे software industry में आपके निकली से दो में बताता हूं, कि software industry में क्या हुआ था, कि दो तो पर कांट्रक्त हुए थे, एक तो bus रेन पे लिया था, एक passenger ट्रांसपोर्ट सर्विस लिया, ताकि हमारे employer आके बैठेगे, और employer आके बैठेगे, हमे एक होता है, बसे हाइर कर लेना, एक होता है क्या, का हाइर कर लेना, under their control, तो इस पे CVIC का क्लारिटिकेशन आया कि पैसेंजर ट्रांसपोर्ट सभी इस पर रिवर चार्ज नहीं है, रिवर चार्ज का आता है, रेंटिंग आप मोटर वेकल, अब रिवर चार्ज में, तो तो Passenger, तिसरा factor का है, cost of will is included, रिवर पीट, cost of will is included, रिवर उसके बाद में, supplier में 2% और अप्शन नहीं रिवर उसके बाद में, supplier में, कौनसे अप्शन और आप्शन और अचीए इसके बाद में, supplier को हाइर, इसके बाद में, तो अब और अधर दान बोगल, और लिने वाला बो यह वाला परिकोल्ट, यह शे फक्तर, हेल्सा, हल्सा, हल्सा होता हु कर रिवर्स? नहीं तोः फाल्ड इसमें गा एक भी फक्तर, ओक नहीं फुल्फिल होगा है, है नहीं फिल्फिल होगा गेगा, पैर पॉर्ट झाहिए, I hope you understood, yes or no, तो ऐसे केस में मुझे बढ़ा रेंटिगा मोट रवेकल है? Yes or no. Supplier कोई है? Mr. Poonal. Supplier कोई है? Mr. Poonal. Any person other than body corporate है? क्या कॉप्टो फेल इंक्लिएड़ है? Yes or no. क्या 5% वो 12% वाल अप्शन ले रहा है और 5% वाल अप्शन ले रहा है? कौम टिक्स्टाइल क्या? कौम टिक्स्टाइल क्या है? Partnership firm है. Tax कौन देगा? लेने वाला कौन होना चीए? बहुर ही पॉर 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 पॉर. इना टैक्सबल परटरी. तो ये Partnership firm है. इसका answer क्या लिए है मैंने? प्रवेर चार्ज में आएगा ना, अणि मिस्टर पुना वाला देगा ना, क्यों मिस्टर पुना वाला देगा, क्योंकि यह नवाला पार्टरशिप पाहुन है, लेने वाला कोना ना चीए, बाईगा, लेकल लांस वाला पारिंट पर एक केस धुंग गया, यहां पर लिमिटेद सर्विस का ITC अलाओड है ऐस पर नोटिफिकेशन इम्पोर्टन यहां पर उन्होंने का है क्योंकि जब फाइनल लेल पर जाओगे तो फाइनल लेल पर एक नोटिफिकेशन आता है कि यह सर्विस में एक similar kind of service का ITC अलाओड है ठेक है यहां लेने वाला कोन है यह इसले रिवस में गाए जाए और फारवट है जैसर चिक कर लोगद फारष बार फारवट है next rental income received by state government from renting of ट्या in mobile property to one on textile इसार आपको एक adjustment आ सकति आए government की renting या Indian releway I repeat क्या Indian releway जो amendment थी मैं आपको बता दू जाट अगर आपको याद होगा जाए से सुना इनी शर्विस प्रवाइड बार गौर्मेंट कौन लोकल आथरिटी तो बिजनेस एंटीटी इनी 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 शर्विस तो बिजनेस एंटीटी तो क्या वो रिवर चार्ज में है? यस पहला पाट पहला पाट इनी शर्विस तो बिजनेस एंटीटी क्या हो रिवर चार्ज में? यस और उसका टैक्स कौन पे करेगा? बिजनेस एंटीटी पे करेगा इसके कुछ एक्सेप्शन पहला पहला डिपार्टमेंट अपोस आई रिपीट क्या इपार्टमेंट अपोस और उसमें एड़ किया है और इंटीट की सर्विस दूतरा वेफर एक राग को सर्विस पोर्ट पर दी जा लिए और तूतरा पासंजर टांसपोर्ट सर्विस यह त्री इफर विसस ऐसी है कि जहाँ इवर्चार नहीं क्या लगेगा पौर्टुश है जो पड़के ही गाना है इंटीट का फेड़ ए रिंटिंग आप इमरीबल परपरटी बाइ गौवेंट रिंटिंग आप इमरीबल परपरटी बाइ गौवेंट अम में आपको यह बता दू अब ही मेरे साथ, अब भी जान करलो मेरे साथ. अगर इंडियन के बिल्फेट होग सीघी चाहर सीघी फुराँ को नाये मिल्फेट किती है? अगर रजिस्टर को रहें पे दिया रजिस्टर को रहें पे दिया? तो क्याले देगा, आर्चेम में रिजिस्टर परसंग यह सी देगा, और किसको दिया अन रिजिस्टर कोड़े, तो फ़र्वर्वर्ट चाल, समझ मैं, तो अब यह पॉइंट को थोड़ समझो, यह क्या करते है, रिंटीर इंकम रिशिवर बार गॉवर्नेंट और रिंटीर और किसको परणेट को देगा, चलो, एंसर पढ़ो, चेकर एक बार, क्योंकि देखो, notes मैंने अभी बनाया हुआ है, तो छड़ा बता answer में कभी गलती भी हो सकती है, एक बार चेक कर लो, कौन है, रीड करो, रीड करो, अब थोड़ा यहां पर, डारेक्टर से रिलेटर समझ लो, डारेक्टर का अगर इंकम टैक्स में, सुनना जान से, सभी लोगान सुनो, डारेक्टर का अगर इंकम टैक्स में, पहले ही बता दू, अब है डारेक्टर कोई रही सर्विस, बार्ड़ी के अपने कंपानी को रहता है, तो उसका रिवर चार्ज में टैक्स कौन पे करेगा ? कंपनी, रिवर चार्ज में टैक्स कंपनी पे करेगी, डन, यस और रो, सिकिंड बार, इसमें सिवह ऐसी क्लारिफ Does not arise. Is it clear? Next point. CISA clarification कहता है कि अगर डारेक्टर का TDS Income Tax Act में Section 192 में deduct हुआ होगा कौन से section में? 192 में deduct हुआ होगा तो उसको जो remuneration बुलेगा उसके उपर GST नहीं आएगा लेकिन अगर उसका TDS Section 194 जे में या अबर section में कहता होगा तो फिर कुछ remuneration पे GST आएगा और रिवर्ट चार्ज में कौन पे करेगी? Company पे करेगी तो अब इसमें sitting fees दी है Sitting fees ये salary नहीं है डारेक्टर को board meeting अटिंग करने के लिए special separate amount दिया जाता है उसको उन क्या कहता है? Sitting fees. Yes or no? Sitting fees is not remuneration in the course of employment तो क्या इसके विए पर GST आएगा? Yes. और रिवर्ट चार्ज में कौन टैक्स पे करेगा? Company. Company या पातनर्शिफ कौन? अरे समझ मैं है? Okay, sorry. एक मिनट. हाँ, तो A to Z private limited है ना? तो A to Z private limited है तो क्या इसमें company पे करेगी? Yes. रिवर्ट चार्ज में यहां पे company आपके tag देगी. अब यहां पे मैं एक चीज़ आपको समझाना चाहोगा और वो बड़ा important है उसके पर question पूछा जा सकता है. एक मिनट. आपने notebook लाया हुगा है? चलो मेरे साथ एक flow बनाओ. तो आपके English करता हो नहीं तो नहीं आना चालो हो जाएगा. चलो डारेक्टर केस में दो पार्ट करो. तिक TDS डिड़क्टेड पास्ट में. TDS डिड़क्टेड अंडर सेक्शन क्या? 192. तो क्या है? इन दो कोर्स आप इन दो कोर्स आप एंप्लाइमेंट, और इन दो कोर्स आप एंप्लाइमेंट होगा. तो क्या है भीटा? No GST. No GST. Other Services. Other Services जो है? इसमें दो पार्ट. मुझे ऐसा लगता है इसके पर क्वेशन पूचेज़ा लगता है services in the capacity capacity of director and services not in the capacity not in the capacity of directors services in the capacity of director जिसका TDS section 194 में जिटर फुला होगा क्या यह आर्टिम लग जाएगा और इसमें tax कॉन देगा body, corporate यह वाला point समझ लो not in the capacity एक CBIC clarification है बहुत सी पर director services जो देता है not in the capacity जैसा renting renting of immowable property ठीक है कि अबें पुने में जो हमपारा वैसमारा बीसमाट का ओफिस है वह मेरे इंग्विजर की नाम का है और मेरी अपने मैं आपने रेंट पर एक दिया और मैं अपने कंपणी को रेंट पर दिया और मैं रेंट लेता हूं अपने कंपनी से रेंट पीक है। काई राके में director नहीं भी रहा, तो भी रेंट तो मिले गाई। Yes or no? So that is not in the capacity of director. Sitting fees in the capacity of director, board meeting में बेट रहा in the capacity of director. Okay, मुझे कुछ activity company का as a director करने के लिए remuneration मिल रहा, जिसका TDS professional fees मिल रहा, TDS 194 जिया में होगा, वहां सिया. Okay, मुझे एक बटा दिखना जाता है आपका knowledge, मैं as a faculty Vsmart को, I am also director, but as a faculty मैं Vsmart को service ले रहा हूँ. And as a faculty मेरा fees ले रहा हूँ. So as a faculty जो मैं अपना fees ले रहा हूँ, Vsmart को service, वो मुझे बता है as a director is my personal capacity. My personal capacity, कल रागे में director नहीं भी रहा, तो यह मुझे मिलना ही. So CBAC ने clarification दिया, जिसमें renting का example दिया. And CBAC ने कहा कि अगर कोई ऐसी service है, जो director ने company को दिये, but not in the capacity of director, in his personal capacity दिया हूँ. So that case में reverse charge नहीं आएगा, और वो case में क्या लगेगा, fordance, and director tax देगा. Power charge का एक फादा है, मैं आखरीम बता हूँ. Revert charge का एक मुक्साद है. Revert charge है तो आपको ITC नहीं मिलता है. समझ में, बता हूँ, बता हूँ बता हूँ. लेकिन forward charge हो तो ITC नहीं मिलता है. ITC मिलता हूँ. आखरीम एक मैं डागराम लेके बता हूँ. तो यह केस में मुझे बता हूँ, setting fees reverse charge applicable हो जाएगा? Yes. Now next, OMTxtile also rented out 5 residential unit to Rodra Technologies as a based firm registered in the state of Haryana. For accommodation to kya? Employee. OMTxtile ने 5 residential unit दिया किसको Rodra Technologies as a IT based firm registered in the state of Haryana. अब मुझे यह बता है, OMTxtile ने जो यह दिया है, Renting of residential dwelling I repeat the word kya? Renting of residential dwelling to registered person तो क्या यह reverse charge में है? Registered person को अगर आपने residential dwelling दिया to reverse charge में है. नहीं, आपने commercial property दिया to reverse charge नहीं. किसको reverse charge है? Residential dwelling. I hope you understood. तो ऐसे case में Renting of residential dwelling to registered person तो वो case में reverse charge applicable हो जाएगा? तो यहां पर क्या यह IT-based company registered person है? और क्या residential house rent पर दिया है? Yes. To its employee. तो क्या reverse charge में OMTxtile tax देगा यह registered person रुद्रा technology देगा? रुद्रा technology देगा? रुद्रा यह नहीं है? मुझे बताओ confirm तरके सभी है? Yes. Next. रुद्रा वी चारज अब रहाट अपलिकभर GTA is registered under GST GTA GST में registered था and eccels the option to pay tax under क्या? forward charge What'' wil be your answer if GTA has not Excel the option to pay tax under क्या? forward charge अच्छा मुझे बताओ GTA के लिए 2 option है? गर्वोड reverse charge में 3 cases में forward charge में option आ सकता है एक है GTA, दूसरा रेंटिंग आउप, मोटर वहिकल, और थिसरा कॉपिरेक्ट, स्पेशली ऑथर, आथर फारवर्ड चार्ज में ले सकता है, तो ऐसे केस में अगर हम याँ देखे, तो GTA अगर फारवर्ड चार्ज में टैक्स दे रहा है, और फारवर्ड चार्ज का अप्शन ले रहा है, तो उसकी कंडिशन क्या है, he should be a registered person, और उसने declaration file करना चाहिए, और रजिस्टर भी है, और उसने declaration file करेगा, तो फारवर्ड चार्ज में जिस देगा, तो वो ऐसे में, उन टेक्स जा इसका tax नहीं देगा, लेकिन मुझे नेक्स बता, अगर वो फोर्वर चार्ज को अप्शन नहीं ले रहा है, तो, then, मुझे बताँ, GTA service barrier, किसने लिया, partnership firm में लिया, वेगर partnership firm और वो registered भी है, तो अगर GTA pass pass, sorry, पॉर्वर नहीं ले रहा है, तो क्या लग जाएगा, river charge, river charge का, अगर आपको चार्ड याद होगा, तो याच तो, river charge में 5%, अगर कोई registered person को दिया, तो क्या river charge, और unregistered में notified category को दिया, कोई बता सकता है, notified category कोन कौन से, notified category कोन, factory, society, cooperative society, partnership firm, body corporate, CTP, association of person, इन लोगे को दिया, तो river charge में tax आएगा, और unregistered को tax देना पड़ेगा, और उनको कमतर साथी registration लेना पड़ेगा, I hope you understood, हाँ, पर इसके अलावा अगर unregistered person होगा, तो वो area में क्या है बेटा, exemption है, तो यह जो हो हमने देखा, तो यह case में फिर, रिवर्चाज आजाएगा, अगर हो forward charge वाला option, नहीं ले रहा है, Next night, Mr. J, book ticket in omnibus, from VRL travel private limited, through rare bus for traveling from Mumbai to Nashi, would your answer differ with Mr. J, book ticket from Gita Tours, through rare bus, एक minute, Mr. J, na ticket book kya in omnibus, from VRL travels private limited, through a rare bus for traveling from kya, Mumbai to Nashi, rare bus kya मैं issue कह सकता हो, yes, electronic commerce operator, चलो, एक आपको पर difference आपको बता देता हूँ, issue के पुरे GST में दे impact है, एक impact आता है क्या, 95 में, और दुसरा आता है section 52, TDS and TCS, 52 जो है वो TCS का, I repeat, किस का वेटा, TCS, यह भी concept हम देखेंगे, तो अब section 95 की अगर हम बात करें, I repeat, 95 की बात करें, तो इसमें, only notified services है, only notified services है, मतलब 95 गुड्स को नहीं लगता है, किसको लगता है बिटा, only services, उसमें चार services notified है, अगर चार services में लूँ, तो यहाँ पर second में, तो first में, उन्होंने, पहली service आती है, passenger transport service, I repeat, क्या, passenger transport service, bike, car, motorcycle, motor vehicle, ठीक है, दुसरा आता है, restaurant service, दुसरा आता है, restaurant service, और दूर services आती है, यह एक है, यहाँ पर, hotel accommodation, जो hotel वाले दे रहा है, और दुसरा क्या, housekeeping, housekeeping service आती है, सर्थ, आपने यह दो बाद, अलग-अलग क्यों की है, passenger services में, passenger transport services में, अब दाया से सुनो, समझ लो, OLA, और यह जो, car operator है, यह car operator, पहला, issue के थूरू booking ले रहा है, I repeat, किस के थूरू, issue के थूरू booking ले रहा है, OLA से, UNWERS से, तो, या, BEST की booking हो रही है, तो 10 BEST से, तो यह case में, supplier registered हो, या, ना, very important, supplier registered हो, या, ना, जो भी booking, issue के थूरूगी, उसका 100% tax कौन देगा, issue, किस समझ में आए, मैं, yes or no, पर यहां पर यह TCS भी कर नहीं करेगा, यह 100% tax देगा, वो case में supplier tax नहीं देगा, I hope you understood, ठीक है, तो, या, restaurant service, इंडिया के जो भी restaurant, Swiggy, Foodbanda, यह कोई issue के थूरू supply करते हैं, I repeat, कौन? Swiggy, Foodbanda, कोई issue के थूरू supply कर रहा है, तो जो पक्राइ issue के थूरू है, उसका tax, restaurant वाला नहीं देगा, कौन देगा, issue देगा, यह समझ में आया है क्या, उसका tax issue देगा, तो ऐसे case में, दो ऐसी है, फिर वो restaurant registered हो, यह मा, उससे कोई ले ना दिनाने, समझ ले आपके यह भी restaurant में जे, बेठा है, और उसको चुला गया, मतलग, यहां पर इसने दिया, यहां का कोई five-star restaurant को बता कौन है, five-star hotel कौन सा है, Rama International, five-star hotel, जहां room range 7500 के उपर, उसने का, नहीं नहीं, मैं ऐसे रिस्टोरेंट से नहीं बुला का, मैं Rama International से बुला का हूँ, जहां room range 7500 से जादा है, इसको बड़ दिया गया specified premises, इसको बड़ दिया गया specified premises, जो अगर आपने ऐसे restaurant से बुलाया, जहां जो specified premises है, और जहां room range 7500 से जादा है, भाई साफ, गौवर्मेंट केती है, इसका tax issue नहीं देगा, इसका tax restaurant वाला देगा, जो ऐसे specified premises में, तो रामा इंटरनेशनल में, जो नीची restaurant है, उस restaurant से आपने swiggy का booking किया, तो उसका tax swiggy नहीं देगा, restaurant वाला देगा, I hope you understood, और पहले passenger transport service के अगर हम बात करें, तो इसको प्रोनाने exception लाया, omnibus, अगर omnibus का booking, आपने issue पे थ्रू किया, तो उसका tax no doubt issue देगा, लेकि अगर supplier of omnibus, I repeat the word, क्या, supplier of omnibus company होगा, come on, supplier of omnibus क्या, company होगा, तो उसके इसमें issue नहीं, contact देगा, company होगा, ये दो exception याद रहता, sir, omnibus का example, omnibus मतलब अपनी साधी bus, जिसमें sitting capacity 12 से जाता है, so मैं लो मेरी, okay, आज हमने decide किया कि, यहाँ पे trip से चलते हैं, कही पे बाहर, sir, छोड़ो ना, okay, जब regular class था, तभी नहीं लेके गे तो आप क्या लेके जा रहे हैं, तो जाता कि पहने का तो, बस मैने बुक किया, बस बुक किया, अब यह जो बन्दे की, और हमने यह Amnibus, जुरम से बुक किया, रडबस से बुक किया, एनढरी को operator से नहीं किससे, इसे नहीं से बुक किया, यह Omnibus issuay guessed book किया, तो ऐसी situation में, यहाँ पे जो है, अगर Amnibus का ओनर company होगी, तो tax issue नहीं देगा, कौन देगा, company देगा, लेकिन omnibus का owner अगर, company नहीं होगी, तो फिर tax कौन देगा, issue देगा, is it clear, ये पर exception या रखना, बुसरा, ये जो दो होट, hotel accommodation और बुसरा कौन सा, house के भी, अबर होटा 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 है, यहाँ पे unregistered है, समेल चोटी सी lodge है, जिसका 10 or threshold से नीचे है, और वह unregistered है, 20 लाक से नीचे 10 or उसका, चोटी lodge है, और उसकी booking ओला से होती है, sorry, उसकी booking ओला होटा होती है, उसकी booking मेकमाय ट्रीव से होती है, समझना है क्या, तो अगर, देखो ये सब 95 तो भी वज़ेगा, जब जब बुकिं किसके परूँ होग लेकिन जो होटल ने, जैसे लेमंट्री है, रामा इंतरनैशनल है, और उसका booking मेकमाय से होगा, तो जो होटल रजिस्टर है, या लाबल तो रजिस्टर है, और वो इस यों से गुख होता है, तो इह केस में, जो मेरा स्तेक्माय सामने है, स्तैंस से सुनना है, ये केस में, अ पाई नहीं लगता है, महाँ TCS लग जाओ. What is the difference between 9.5 and TCS? So 9.5 में 100% tax by OCO. Section 52 में, only 1% deduction of क्या? TCS. I hope you understood. So जहां 9.5 नहीं लगेगा, और booking किस के थो है? TCS के थो है? महाँ TCS के थो है. समझ मैं? Okay. So अब यहाँ पर, simple housekeeping. Hello? Mr. J book ticket in Omnibus for VRL Travel Private Limited through a Red Bus और traveling from Mumbai to Nashik, would the answer differ if Mr. J book ticket from Geetha Tours through a Red Bus? एक मिनिट. और Omnibus book किया, और Omnibus bus यहाँ पर VRL Travel Private Limited से बुक किया, एक मिनिट, तो ही दो ओनर आप दो Omnibus, वेर प्राइवेट लिमिटेर अपनी है, तो Red Bus tax देगा है यह company tax? Company tax है. इस पर question आ सकते है, इसलिए मैंने स्पैसे के लिए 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 है. लेकिन अगर हो company नहीं होती, तो फिर कोईन tax देता, इसी होता, चली. उसके बाद में next and last, Mr. Own visit Goa for business trip, where hotel owner provides accommodation through electronic commerce operator. एक मिनिट, hotel book किया, किसके थूँ बुक किया, इसी हो, उसा पूल ट्रिप, तो hotel owner is not labir to get registered under the provision of क्या? GST. एक मिनिट, hotel accommodation के लिए भी क्या पना था? supplier अगर unregistered हो, तो इसी होतेगा, और supplier अगर registered है, supplier अगर registered होतेगा, तो supplier का unregistered हो, hotel owner is not labir to get registered as the provision of section 22, under section 22 and of CGST. तो ऐसे case में कौन tax देगा, कॉल ट्रिप. कॉल ट्रिप टेगा, क्योंकि he is not liable to register. तो इसका tax कौन देगा? कॉल ट्रिप. उनका कोई physical presence इंडिया में नहीं है, और कि बहुत से online website है, जैसे Airbnb आपको ये पता होगा, Airbnb का कोई physical presence इंडिया में नहीं है, पर आज जितने भी hotels आप भूप करते हो, Airbnb के तुरू, तो उनको tax दिना परता है, उनको ही representative इंडिया में अपॉइंट करना परता है, और payment out, tax पर, tax तो issue ही देगा, और hotel accommodation, इस तरह से हमने सारे important aspects यहां पर cover कर लिए है, अब next question है, आजाएं यहां पर next question पर, question number 3, इस पर आजा, अभी एक मैंने 94 का आपको, यहां reverse charge पर देखा है, 93 और second क्या देखा है, 94, आप देखो, 93 के reverse charge में, अब थो रहा है मैं आपको, इसका, थोड़ा यह concept को समझना है, और यह बाइवां को समझना है, ठीक है, ठीक है, पॉइंट यहां पर, मैंने जो regular class पर देखा देता हूँ, यह supplier है, और यह क्या, recipient है, ठीक है, supplier का goods या service, reverse charge में notified है, ठीक है, reverse charge में notified है, मतलब उसका tax कोन पे करेंगा, recipient, example की तवर पे, supplier GTA, transportation of service by road, लेने वाला notified person, या registered person, यह समझना है क्या, जुसरा supplier advocate, और लेने वाला business entity, तिसरा supplier sponsorship service में इनी person, लेने वाला body clerk परे, या फिर government service, लेने वाला business entity, समझना है, अगर supplier का service notified अंगर RCM है, तो 9-3 कहता है, supplier registered हो या ना, अगर प्रिवर चार्ज 9-3 है, तो tax receipt एंडी देगा, अगर फिर tax कोन देगा, फिर supplier registered हो या ना, अब देखो, next important point, समझना है, और advocate GST में registered देगा, तो भी जो legal service, उसने business entity को दिया, तो उसका tax river charge में कौन पे करेगा, business entity पे करेगा, ठीक है, तो जो service river charge में supplier प्रोएक्ट पर रहा है, तो supplier को उसका ITC नहीं देखा है, this is the main drawback of river charge, अगर आपकी output service, अगर आपकी output service river charge में, जिसका tax return दे रहा है, तो supplier को इस service में यूज हो जाल है, input और input service का predict नहीं देखा है, यह बहुँदा ब्रोब है, इसलिए लोग river charge से परवड़ चाहते हैं, लेकिन सब case में परवड़ चाहते हैं, समिझे हैं, next, very important, एक concept और एक्ष्प्रेंग करोगा, अगर supplier का service river charge में है, I repeat, supplier का service अगर river charge में है, तो वो situation में tax invoice कैफे बनता है, अगर supplier GST में registered है, तो tax invoice वो बनाएगा, और RCM पर tick करेगा, तो चियाद आएगा, अगर supplier registered है, तो tax वो नहीं बनाएगा, वो रसिप्र क्या बनाएगा, tax invoice और किस पर tick करेगा, RCM पर, इसके invoice के basis पे, कों tax पर करेगा, recipient, अगर supplier अगर अंडरिस्टर है, आई रिपेट supplier है, अगर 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 अंडरिस्टर है, तो फिर टाक्स invoice supplier ने कउन बनाएगा, रिसिप्रेंट, जिसे हम self invoice करता है, आई रिपेट दूँँगर, जिसे हम self invoice, रेवर् चार्जेन रजकेर करने बना साहिवा से अथा है, मुझेडा रिवर् चार्जेन के केस में बनता है, रुकुरायत का हाँ, इस सप्लायर को प्र। प३। êu रिश Chi-bieद्न को पुझे रेजिस्ट्राइशना सब्री तो रिफ्चिय तो को प्र। 30 days में लेना पढ़ेगा और section 24 में एकमबसर रिजिस्टरिशन में आता है इसके बार में यहां पर रिवर्चार्ज में रिशिपेंट टैक्स देगा और रिवर्चार्ज में टैक्स वो यहां पर क्या रिशिपेंट वो भी जीस्टी में रिजिस्टर है वो भी बिजनस कर रहा है तो रिशिपेंट जब रिवर्चार्ज में टैक्स देगा सुनो रिवर्चार्ज में टैक्स देगा तो क्या वो उसका इटीस यह उसकर सकता है नहीं क्योंकि रिवर्चार्ज इन्वर्च सप्लाई के आता है और invert supply के tax के लिए ITC नहीं मिलता है लेकिन, very important point pay करने के बाद, I repeat, pay करने के बाद वो उसका ITC ले सकता है क्योंकि है तो invert supply यह पर इससर, ITC किसको नहीं मिलता है ITC supplier को नहीं मिलता है समझे मैं कि आप, ITC के recipient को मिलता है yes, तो वो cash layer से pay करेगा और cash layer से pay करने के बाद, उसका ITC इसलिए, इसलिए, बहुत से question में numerical questions आप अगर questionnaire के कर रहे होगे तो बहुत सारे questions में ऐसा format आपको देखने मिलता है मतलब कैसा, बताता हूं समझे लो यह जो recipient है Mr. B Mr. B, आउपर supply कर रहा है mindset, output supply का 20000 rочка and GST 36 bucks तो उसको दुप tax देना है कॉन से दुप tax देना है एक तो output tax देना है अरे, समझा है एक तो output tax देना है और एक क्या देना है यह जो learnt में ॥ifiers पर जो RCM में दे रहा है नीचे, वह उसका credit भी ले सकता है, यहने वह बीचे tax भी देगा, और इसका credit भी देगा, यह समझ में आएगा, तो इस तरह से आपका उसका formatting होना चाहिए, I hope you understood, तो यह formatting पर भॉक करना, कुछ questions में मैंने यह format use कि है, कि forward tax भी लिया है, less ITC, और नीचे क्या लिया है, RCM, ठीक है, चल, यह आपने question देखा, RCM वाला, और मैं 9-4 पर आता हूँ, यहां पर, अगर हम 9-4 पर आता है, तो 9-4 पर बेटा है, मैं आपको बता दू, 9-4 लगते ही त और लेने वाला, रजिस्टर्ड, यहां fix है, 9-3 एसा नहीं, 9-3 पर रजिस्टर्ड है, 9-4 पर अन्रिस्टर्ड है, लेने वाला रिस्टर्ड है, तो इस situation में, अगर अन्रिस्टर्ड है, और वो notified supply कर रहा है, और लेने वाला, Notified Person नहीं तक लगता है, मैं आपको याद दिनाना चाहता है तीनों notifications आए है और तीनों भी construction sector में promoter के लिए आया है ठीक है तीनों इसमें construction sector में promoter मतलब क्या अगर आपनी यहने जो construction करने वाला है उनके उपर restriction है क्या restriction है कि 80% purchase किस से होनी चीह? Register-स इनके रिस्रिक्षिन है प्रोजेक्ट की 80% पर्चेस रिजिस्टर से होनी चीए, जो GST में रिजिस्टर है और B2B में होनी चीए, 20% कभी खिले लगें, कभी नियंस लगते हैं, कभी क्या लगें, तो छोटी-चोटी पर्चेस वो नॉर्मल स्टेशनरी शॉप से पर्चेस का सकते हैं, समझ में आएं, क्या पर 20% है, अब लाग्या कहता है, जो एमने रिस्रिक्षिनदाए 80% पर्चेस इसमें अगर शॉट हो गया, इसमें अगर, शॉट हो गया, तो जितना शॉट हुआ है 80% को, समझ वो क्मारी 70% ही अजिस्टर से है, तो कितना शॉट है, 10% पा रा तो 30 पर RCM नहीं यह समलने आगया, यह 10% पर आपको क्या लग जाएगा, RCM लग जाएगा, तो 80% के लिए इतना शौट हो रहा है, उस पर RCM लगेगा, I hope you understood, अगर सिमन पर्चेस होता है, अन्रजिस्टर से, सिमन पर्चेस होता है, तो total RCM है, और Capital Goods पर्चेस होता है, तो total RCM, इस पर मैंने कोश्चन लिया है, I don't know आएगा कि नहीं आएगा, क्योंकि इस बाद आपको 9.4 और 9.5 दोनों सेक्शन अपलाए किये, मैं तोला यह समझाने की कोशिश करता हूँ, अर इसमें इंपूर अगर दें सिमन खरिगा, okay, exclusive of GST, register से कई तो 52 का, in project के लिए, input purchase from unregistered, 1,00, 20,000 का, calcuator लाया आपना है, लेवाँ पि, और input service रिस्यो, okay, मैंसर शुबाश अओं कंपभणी unregistered से 48,000, तो PayPal उसका purchases कितना होँ, 4,00, 20,000, तो इसका 80% निकाला, 4,00, जो PayPal purchases का 80% निकाला, 3,00, किसम सब्सक्राइब? कि एक रुपर कभी अगर आप अगर आप अगर आप देखते हो तो देखो अगर आप यहां देखोगे तो 84,000 दिखा है एंसर में 84,000 में रिवर्स चाहँ लग जाएगा यह 84,000 कहां से आया तो चलिए यह दो कोशिश की कवर करने की इस तरह से हमने यह टॉपिक हतम किया क्या आर्शी है नेक्स आपके आजा आप ITC ने, Import Tax Credit ITC नेक्स आपके आजा पिता, ITC, Import Tax Credit प्शह फियर में पके आपके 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 रहे हैं प्यक्तित लिए है विस आपके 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 यह जबही सोगी कोई केसिट तो यह question or table परते वक दिचे, content, table का content बाद में पढ़ना, परले उपर क्या जान करीदीए, वो देखना है, और problem के नीचे करना क्या है, परले पर इंटिभाय करना है, so that table का content परते वक आपे, यहां पर mapping करने आसा नी हो जाएगी कि हमें करना क्या है, चलिए, लीचे क्या दिया है, Determined the amount of IPC available with ABC Company Limited for the month of July. July month के लिए fix करना है, IPC कितना मिलेगा, by giving necessary explanation for the treatment of various items, subject to information given above, assume all conditions necessary for availing IPC are क्या, perfect. चलिए, यसे पहला देखते है, Electrical Transformer to be used in a manufacturing process. Electrical Transformer है, और manufacturing process में use किया गया. अब आपको IPC का जब भी problem solve करो, तो एक approach strictly follow कर ला. इतने भी purchases किया, in the course of business. IPC alone. I repeat, IPC alone. Except block credit. I repeat, except क्या block credit. तो block credit की list learn कर के जाना है. अगर block credit की list learn है, तो उसके alala everything, whatever you use in the business. IPC alone. तो पहले case में, क्या ITC मिलेगा? Okay, वो बन कर दो. तो IPC, electrical transformer, क्या ITC मिलेगा? Yes, transformer है, capital goods है, IPC alone. तो पहले इसका मिलेगा. क्या reason आएगा? Okay, goods purchase and use in the business. IPC alone. Second, truck use for transport of क्या? Around motor vehicle. Motor vehicle की list मेंने क्या पढ़ाता हूँ? Motor vehicle की list में, okay, motor vehicle use for passenger and motor vehicle for transportation of goods. अगर motor vehicle transportation of goods है, तो आप block credit नहीं है. Okay, motor vehicle transportation of goods के लिए होगा, तो उसका ITC आपको दे रिया जाएगा. क्या restriction है, motor vehicle use for passenger और use for person, जहां sitting capacity 13 और less है. I repeat, 13 और less है, वहाँ ITC नहीं मिलेगा. लेकिन अगर sitting capacity 13 से जागा है, तो वो case में ITC दे रिया जाएगा. हाँ, अगर sitting capacity 13 से less है, उसके भी exceptions है. क्या exceptions है? अगर वो further taxable supply के लिए यूज़ हो रहा है, taxable transport service के लिए यूज़ हो रहा है, या फिर training schools के लिए यूज़ किया जाएगा, तो वो case में, वो motor vehicle even though sitting capacity 13 से कम है, तभी उसका ITC दे दिया जाएगा. तो हमारा second character truck, यह truck को transportation of goods के लिए तो क्या ITC मिल जाएगा, यस, इसका भी ITC आपको दे दिया जाएगा. Now third, raw material to be received in क्या august, हम कौन से मन का लेते हैं? July. Okay, 16-2 की condition है कि जो भी input और input services का आप credit लगे या capital goods का लगे, और कि वो goods उस मन्त में receive हो जाना चाहिए. आपके तीन condition cumulatively fulfill हो जाना चाहिए. पहला, और कि उस मन्त में invoice आजाना चाहिए, जो मन्त में claim कर रहो, जुसरा goods or services receive हो जाना चाहिए, तिसरा यहाँ पे GFTI 2B में वो update हो जाना चाहिए. अगर यह तीनों condition fulfill हो जाती है, तो आप सेम मन्त में credit ले सकते हो. अगर एक भी चीज़ ले रहती हो, मतलब invoice next month में आगया, goods next month में आगया, यह 2B में बाद में update हो तो वो situation में जो है, आपको ITC उस मन्त में मिलेगा जिस दिन में वो situation update हो अरे आया ना, तो ऐसे case में यह August में आया, तो सेम मन्त में रिस्यू नहीं हो, सेम मन्त में रिस्यू नहीं हो तो इसका ITC आपको नहीं मिलेगा, answer साथ साथ में देखती लोग, कि अगर mistake मिलती है, तो आप correction कर लेगे, yes or no, उसके बाद में next, okay, confectionery item, these items were supplied free of cost to the customer, in customer meet organized by the company, customer meet जो है, organize किया, वो customer meet में confectionery item यूज किया, block credit में clause B आता है, section 17, 5B कहता है कि अगर full item होगे, I repeat क्या, okay, full item आपके याद होगा, तो full, bearages, scattering services, health services, कुछ यादा रहा है, यह learn करके जाना है block credit, link लो, block credit, work to work learn करके जाए, is it clear, तो अगर कुछ ऐसे block credit रहाता है, तो आपको ITC नहीं मिलेगा, unless, unless same category of outward supply हो, या आपने composite या mix supply में उसको use किया हो, तो ऐसे situation में जाद अकम देखे, तो यहाँ पे, okay, तुमने confectionery item यूज करीदे, और food item में यूज किये गया, even though use in the course of business, इसका credit block credit है, ITC नहीं मिलेगा, क्यों, क्योंकि अगर food item खरीद के food बेच रहा है, तो मिलता है, और अगर कोई यहाँ पे, किराना शॉप आला है, पोई item खरीद के बेचता है, same category आप outward supply करेगा, तो ITC दिया जाएगा, इसके बाद में, next, capital goods, invoice missing, और one out of five items, and GST paid on the same worth, 70,000, अब दो को, मैंने आपको क्या का, कि आपको अगर credit लेना चाहिए, तो 16-2 की condition है, invoice, या debit note, या prescribed document आपके transition में और ज़रूरी है, तो आपके transition में उसका invoice नहीं है, missing है, इसका I.T.C आपको नहीं मिलेगा, तो आपको 5.00 था – 70.000, यानि कितने का मिलेगा या पर, 4.00, 30.000 का ही I.T.C आपको दिया जाएगा, या block credit है या section 16-2 की condition है, section 16-2 की conditions है, ठीक है, उसके बाद में, GST paid on health insurance policy, general insurance और health insurance और I.T.C में आता है, अगर इंशुरेंस अदर ब स्टेटरी प्रोविजन होगा और इसको आटीसी दे दिया जाएगा यह किसमें इतीसी नहीं मिलेगा दुसरी बहुत पेमन लेट पू कॉंट्रक्टर पर कंस्टुक्शन और क्या क्या आप काउटर केंच्ट्रक्शन आपको याद होगा तो वर्कस क्वाइब फ्रक्ट के लिए अगर आपको नहीं के लिए लेकिन अगर आपका प्लैंटर्म मशनरी के लिए होगा तो आपको ई-T-C दे दिया जाएगा तो यह केस में ज्यादा का plant and machinery के लिए नहीं है, construction of immobile property है, construction of immobile property का जो भी आप service के लिए payment करोगे या goods के लिए payment करोगे उसका ITC आपको नहीं बिनता है, तो यहाँ पे भी ITC नहीं मिलेगा, okay answer एक बर चीक कर लो, next, purchase of best sitting capacity for transportation of employee from residence to company and that, company ने best purchase की, मतलब person transportation के लिए motor vehicle purchase किया, और motor vehicle की sitting capacity 13 से जादा, अगर 13 से जादा है, तो के इसका ITC मिल जाएगा, yes, इसका ITC आपको देविया जाएगा, उसके बाद में, general insurance taken on a car, used by executive of the company for official purpose, अगर आपको block credit याद होगा, तो आपको जो motor vehicle की ITC नहीं मिलते है, कौन से motor vehicle की ITC नहीं मिलते है, जिसकी sitting capacity 13 से कमें, उसस आपने मेरा revision किया होगा, यह खुद अपना self-revision, किया होगा, नहीं तो फिर बेटा, जितना आपको समझ में आता है, मेरे discussion में उतना cash कर लो, क्योंकि आपने देखा है कि कि यह जो भागवत वगरव बैटते हैं, तो लोग ऐसे सुनने जाते हैं, जो सुनना पुन्य मिलेगा, ठीक है, तो कुछ student यहाँ पैसा होगा जाने सुनने जाने जाने नहीं भी पढ़ा तो सुन लो, पुन्य मिलेगा, ठीक है, तो accordingly पुन्य ले लो, तो यहाँ पर, ऐसे case में इसका credit मिलेगा नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, उसके बार में, import purchase was directly delivered to Mr. Joe, a job worker and register supplier, ठीक है, job worker लिए directly supply किया तो आपको ITC दिया जाएगा, इसमें कोई block credit नहीं है, देखो, ITC सारे purchase का दिया जाएगा, except क्या block, तो इसका भी ITC आपको दिया जाएगा, और final में एक section आता है, 143, जो clearly कहता है कि job worker को other goods supply किया, plus section 19, 19 आपके syllabus में नहीं है, लेकिन job worker को से अगर आपने supply किया, तो ITC दिया जाता है, क्योंकि ये adjustment exam RTP में cover थी, और मैं थोड़ा surprise था, क्योंकि section 19 आपको syllabus में नहीं है, और section 143 भी आपको syllabus में नहीं है, तो भी उनने ये adjustment RTP के question में पूछी थी, तो मैंने का, कि मैं भी लेलू, अगर ग even though payment É shortest RTP में आपका थीạiC नहीं हुआ है, तो अधर अगर आपको यहां पर ITC नहीं है जड़िया, तो आपको यहां पर ITC नहीं हुआ है भी मिलेगा तो एक तो अज़ आपको याद होगा तो हाँ दिखो पढ़ाते वड़ जब पढ़ते हैं तो बहुत से बार जीरो रेटेट सप्ला है इक जुप्टेट सप्ला है बहुत में पढ़ा लेकिन मैं आपको सच में कहता हूँ कि अब इतना सेलेक्टेट पढ़ना ये ये अच्री बात है कि आपको इस बाद सब्सक्राओक्स ऐसा उपिरच्शन के वज़े से एकजब में इसा गया तातील जाय कि लिगा तो एपको सच्च्ugen अगा जाया है Yes or No ? तब देखाटाए तो जहां तर देखाए तो इस यहनों तो आपको कहोगा की यह जो है otah IITC मिलेगा वहाहन गेदेअ ऐसी जोरीट का आजाता है Acha what is the difference between exempted and zero rate ? exempted मतलब he there is more liability to pay tax zero rate मतलब भी no liability to pay tax but it is export incentive समझ बारायां क्या export incentive that zero rate just export incentive होता है मतलब उसके पर समय लिए mobile है रिवह legal गवारे छिकमत केहना पर इसको एक्सपर्ट पर इसको एक्सपर्ट करो ऊकर है उसको का जाता है उसको का जाता है जरू और जली और गाल घुटा यह न उतक्ति हो होई जाता है και पर अच्मीर जो और वो अपने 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 पर विए तड़ दब है तो इसका रेंगि ब्लयकु स मजgende मैं है क्या है तो पर इस टेशियरली ओ escr動画 लिगेश्टिपशंहीं तेom प्लीकिशन में नहीं है अब तो CSR activity में आपने कोई भी goods purchase किया, तो ये block credit है, इसके ITC आपको नहीं लागी, ये decision से मेनारा जो, government से, और क्योंकि एक तरफ तुम company act में CSR compulsory कर रहे हो, dialogue compulsory कर रहे हो, करना भी करता है, अब जब तुम compulsory कर रहे हो, तो फिर इधर credit भी block कर रहे हो, ये क्या, इधर से भ अब लिखना, और कि एक्षाम दे ऐसा लिखना, कि इसका ITC आपको नहीं लेगा, तलिए, अच्प, प्रेजेंटेशन का तरही का होना चाहिए, और कि हो सके तो remarks सामने लिखा, बात को नहीं खतम करूँ, ये सर नो, जब जब प्रेजेंटेशन, क्रडिट मिले या ना मिले इसका मिलेगा, उसका करेड लेगा, जिसका नहीं मिलेगा, दैश करके उसका remark लिखे, अगर आप remarks सामने लिख सको तो जागा अच्छी बात, लेकिन कभी-कभी क्या होता है, वालिएशन के प्रॉब्लम में आपको पर्टिकुलर्स, वाल्यू, IGST, CGST, SGST, तुबहाँ तो पर्टिकुलर्स के explanation में रिमार्क लिख दिया तो भी चलेगा, या note number देके table के नीचे भी आपने notes लिखा तो भी चलेगा, पर लिफ इंपोर्टन पार्ट इस इंटर स्टुडेंट में ये पहना चाहोगा, कि जो स्टुडेंट रिमार्क पर प्रैक्टिस नहीं करेगा, व ये ये स्टी आपको extra scoring करके दे सकता है, और इस बार जा सकता है, ठेक है, चलेए, और मैंने ये problem में कोशिश क्या किया, स्टारी important adjustment जो अभी तक RTP में exam में पूछी है, सब ले लिए, ये मैंने बिनाए नहीं है, ये पूरा RTP exam के adjustments है, अगर ये आगया तो ऐसा adjustment exam में आती ह ये समय लिए, और जो amendment है CSR वो भी cover कर लिया, अगर उसके आपर पूछा आते है, आप उसमें clear हो, दा चलो, ये आपने एक question solve किया, second page of it, question number 60, आजे सभी, चलो, question number 16 पे, यहाँ पे, answer the following question independently, मतलब, एकनेक से कोई correction नहीं है, 10% take ITC without payment of consideration for supply, along with tax, question number अच्छा है, अगर आपने अपने supplier को payment नहीं किया, तो क्या आप ITC ले सकते है, answer is yes, but payment 180 days में करना पड़ेगा, कुछ याद आए है, आपको अगर अपने supplier, ITC ले सकते हो, subject to fulfillment of all other conditions, what, invoice issued, goods issued, addition in GSTR, 2B, supplier has meant the payment to the government, कुछ याद आए गया, और कि सारी condition fulfill, ITC हम immediate ले सकते हैं, लेकिन, within 180 days, from the date of invoice, a person who has taken the ITC, has to pay to his supplier value, as well as tax, अगर उसने 180 days में pay नहीं किया, तो क्या ITC reverse करना पड़ेगा, yes, with interest, और वो रिएल कर सकता है, जब वो payment करेगा, और रिएल के लिए time limit अप्ली के बार, नहीं है, तो कैसे लिखोगे, अगी, ऐसना question आए, या, numerical question में या adjustment आगी, अगे, जैसे उपर रिएल कोर्शन है, अगे, अगे, जैसे अगे, अगे, ITC taken on the input, from the supplier, XYZ limited, to whom the payment is not made, तो आप ITC लेगे ना, पर उसकी नहीं जरुगे ना कि payment must be within, इस सभज में आने क्या, Okay, now, second, if part payment of consideration is made by recipient of the supplier, then whether full amount of tax can be adjusted first, if not, then whether it has to be calculated proportionately, हाँ, आगे, आपने supplier को part payment किया, तो आपको ITC भी partly ही मिलेगा on proportionate basis, याने, जितना बाकिये, जितना payment, बाकिये, उतना ITC आपको reverse करना पढ़ेगा, I hope you understood, reverse करना पढ़ेगा, answer मैंने सब के दिया, आप रिए कर सकते हो, मैं फिर से कह रहा हो कि मैं यहां पर maximum questions कवर करके, यहां सारी adjustment को touch करना चाहूँ, ठीक है, not fair, even register person must pay to supply the value of goods and service along with tax within 180 days from the date of issue of invoice, still the exception to this rule, very good, okay, 180 days के payment, आपने supplier को करना चाहिए, इसके तीन exceptions है, यहने वो तीन exception में, अगर आपने supplier को 180 days में payment नहीं भी किये, तो भी आपका predict, आपका continuous रेगा, reverse करने की कोई जरुआत नहीं है, कोई बता सकता है, यहां पर कौन से, there's your end, पहला वाला RCEM, मतलब आपने ऐसे supplier से service लिए, जिसका tax आपने RCEM में पे किया है, मतलब आपने GTO से service लि, I repeat, आपने GTO से service की, तो अभी मैंने बता है कि आपको TV करना परता है और इसका credit भी मिलता है, समझे आपके, आपने director से service लि, आपने government से service लि, आपने lawyer से service लि, कुछ आज आया है नहीं है, तो आप उसको pay भी करोगे और उसका credit भी लोगे और उस supplier को invoice का payment within 180 days में करने की यसी कोई जरुबार नहीं है, आपका ITC continue रहेगा, RCEM, दूसरा, दूसरा schedule 1 के transactions, schedule 1 के transaction, without consideration वाले, समयलो मेरी यहाँ पे Gujarat branch से मुझे stock transfer हुआ, कुछ आज मांस से मुझे stock transfer हुआ तो जिस्टी लगा के देगा, yes or no, और यहाँ में उसका credit लोगा, और यहाँ payment करने की जरुवद नहीं क्यूंकि यह stock transfer हुआ, समया है, payment करने की जरुवद नहीं है, पर भी तुमको ITC देदिया जाए, तो शुद नहीं के transactions, without consideration, और इस वाला बड़ा important है, very good, payment to third person, payment to third person, अगर आपको section 15 याद होगा value of supply, तो इस value of supply में section 15-2, okay section 15, 15-1, 15-2, 15-3, 15-2 में addition, or addition में A, B, C, D, E, कुछ याद आएगा, तो इस पर आप पर दूगा दोखी चिए, A क्या है, A, Taxis, आपकी वैल्यू में Taxis आड होते हैं कुछ याद आएगा, B, Third Party Payment, Third Party Payment, तो बॉस्टिमर क्या है, Supplier, Supplier and Recipient, Supplier ने गुड्स खरे लिया, I repeat Supplier ने गुड्स खरे लिया, और इस ने Supplier की भियाद पर Third Party को पे किया, तो इस ने वाइनटी डेज में पे किया, तो Supplier को पे लिए किया, Supplier के भियाद पे, अगर Third Party को पे किया होगा, तो भी चले गा, आपको ITC reverse करने के जरुबहाद नहीं, I hope you understood, और को तो यह तीन एक्सेप्शिंस याद रहे है आपको, इन्दाम में यह एक्सेप्शिंस निमेरिकल फाम में, M C Q में पूछ सकते हैं, या फिर यह एक्सेप्शिंस जो है, आपको objective type questions में भी पूछ सकते हैं, दाब, चलिए, next, What is the time limit for taking ITC and reserved value for? क्या time limit रहे हैं को सीगे? अरे भाई साब यह limit में भूलो, अगर इस financial year में आपने कोई transaction का ITC नहीं लिया होगा, financial year ले लेते हैं 22, 23, और कोई transaction का ITC आपने क्या नहीं लिया होगा, तो डरो मत, कोई रिजन से नहीं लिया होगा, अर्षाद इन्वेज नहीं आया, तो इन्वेश नहीं लिया होगा, या फिर लेत आया, तुभी में लेत अब्डेट हुआ, सभज में है क्या? या कोई भी जन के वज़े से आपने ITC नहीं लिया होगा, तो इज दरो मत, आप subsequent financial year के 38th November, I repeat the word, आप ले सकते हो अब यह आला पॉइंट यारोगना दिर जो नो टान लिमित पर रिवाविलिंग क्या ITC अब रिवाविलिंग की केस आगे कवर होगी तो ठीक है अदरवाइस में समझागे तो पूरे ITC चेक्तर में रे गेनी और रे इवर्यमेंट ले सिचविशन है रे गेनिंग रे अथ पहले हमने रिवर्स कर दिया है और जशव एक है 180 देश का अगर हमने 180 देश का से दे का इंवाइस पिख योट टैट कई के सब्सक्टर हैं और जो फार फैकिंन हो तो जो में पीर के करिंगे क्या को purposes को जो में य принципе को सब्सक्राइब करें को अंदर मोह सब्सक्र के दर्सक्राइब कांद अंदर कमटिये को में JUMP है किया तो प्तिम्सक्राइब को अप्लिकेबल नहीं होगा, मतलब तुमने आप तुम्हारे सप्लाय के साथ जगा चाले है, तुमने वालेगी डेपर पेमें नहीं किया, तो जब तुम पेल करोगे तुम ITC लेड़े हैं, ITC लेड़े हैं, yes or no? मैंने इसमें एक अभी क्लायन आथा, जब बता रहो, रिकॉर्डिंग होड़ा तो भी बता रहो, जब बात निकल इसले, देउतर जए, बंदेदायल के ITC था, यहाँ पर, यहाँ बच गया कि 21-22 का ITC था, उसने ITC ले लिया था, और वह ITC लेने के बाद, कुछ रिजन के 24 में उसने supplier को payment किया, court में case चालू थी, reverse कर दिया था, उसने ITC, 180 days में, क्योंकि तुम ने reverse किया होगा, तो फिर time limit applicable है, तुम रिवर्स किया होगा, तो फिर time limit applicable है, नहीं है, अबर तुम रिवर्स नहीं करते, तो फिर time limit चली गी उसकी, तो बंदे में रिवर्स कर दिया थ ITC, और अभी हो case जीता है, 23, 24 में, तो अभी case जीता है, तो मैंने जो reverse किया होगा ITC, कप का, अभी हमने लिया claim, तीन करद का ITC था, और वो reverse हुआ, अबर रिवर्स नहीं होता, और जगा रिवर्स नहीं होता, और जगा रिवर्स नहीं होता, तो time limit जा चुके जा चुके, आप समझ में आया ना, तो रिवर्स नहीं होता है, तो रिवर्स नहीं होता है, और दूसरा आपको बता देता हो, रूल 37-8, 37-8 बता देता हो, जो supplier से आपने खरीदा, समझ लो मैंने ये मोबैल खरीदा, जो supplier से मैंने खरीदा, उस supplier ने इसका GST payment government को कर देना चाहिए, ये वो हमें नहीं बता, तुम्हारे supplier ने पेमें नहीं किया, हम तुम्हारा IT से रिवर्स कर देना, उसमें section 40 कहता है, कि जब आप खरीदेगे, तब आपको पता नहीं चलेगा कि तुम्हारा supplier पे कर रहा है या नहीं पर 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 जब आप कर ले लेगे, पर जब भी गादिय पता चलेगा कि उसने government को पे नहीं किया, आपकी reverse liability जाजेगी, और वो reverse liability rule 37a के साब साइगी, अब rule 37a कहता है, कि supplier ने पे किया कि नहीं किया, ये decide होगा उसके GSTR 3B से, क्योंकि 3B फाइं नहीं हो सकता without payment, अरे है ना, तो अगर supplier ने GSTR 3B नहीं दिया होगा, तो आपको reverse क तो अब इसकी timing समय लो, जो month का आपके पास credit पड़ा होगा है, उस month का 3B, I repeat, उस month का 3B supplier नहीं दिया होगा, तो आपको immediate reverse करने की जड़त नहीं होगा, तो आपका supplier को आपका supplier को time देते, तो आपने जो credit ले ले लिया, वो continue रहेगा, तर अगर उसने अगले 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 live, September होने के बाद November तक reverse कर देने पड़े, September होने के बाद, November तक rugby कर देने पड़े कने के, ok, कितना time दीया मुख, घुकर था, उसमंगर 3B रहर नहीं दिया, masa 3B नहीं दिया, doe मेरी tre और मेने नॉयम्बर पर रिवर्स कर देना चाहिए, अगर मेने रिवर्स कर दिया, तो क्या मैं रिवर्स कर सकता हूँ? रिवर्स कर सकता हूँ, जिसके लिए कोई टाइम लिमिट अपली के बहुत नहीं है, अगर मेन रिवर्स कर देना चाहिए, तो चलो फिप नमर पर आजाओ, यहां पर, सक्षन 18, सक्षन 23, और सक्षन 22, तीन सक्षन का रिवर्स एक साथ आता है, मैं आंसे सुनो, सक्षन 23 कहता है, कि अगर बहुत अच्छा केस है, और यह आपीप में पुछा है, वह एडिस्मेंन मैंने इसमें कवर कर लिया, सक्षन 23 कहता है, कि अगर आप एक्स्क्रीज एक्सम सप्लाइ कर रहा हो, तो आपको जीएफ्टी में रजिस्ट्रेशन लेने की कोई भी जरुआ है, नहीं है, और एक्समें पूर्माइ भी जरुआ है, वेश्ट्री में पिजरुआ होच से लिमें मैंने कर रहाहे किनाका है, लेकिन रोखेस्ट्सर्बै लेकिन Deformity, Pignancy, कुछ यहाद है, In-recognized system of, मेरी से. एक्सक्राइब है, Healthcare Service एक्सक्राइब है. यह Healthcare Service टोटेली एक्सक्राइब है. तो ऐसे सिचुएशन में, वो ऑपिटल का पासब होता मेरो, उसको GST में रजिस्ट्रेशन लेने की जरुवात, नहीं. पर वो एक्सक्राइब होना छिए, लेकिन अगर उसके साथ आपका taxable का फ्लेवर लेगा, यहना अगर सबढ़ लो, आप एक्सक्राइब के साथ taxable भी करें, तो फिर थेश्वर लग जाएगा. यह थेश्वर, जब तक bachelor हो, तब तक कुछ भी करो. इस जब जब चाहिए, पर जयसे ही बाट्सलर में नहीं हो है, डल्प्रेंट हो गई, शादी हो गई, फिर एग्रिट है इस जिमेदारी आपक ही हैंने बटा, अरे हाया ना, फिर क्या, अरे मदअ जयसे ही इंग्जम के साथ, यानिल के साथ, taxable का फ्लेडा, टक्षिक्षिक तो आपको GST में रजिस्ट्रेशन लेने की कोई जरुवाद नहीं अब वो क्या रहा है कि पहले मैं एग्जिस्टर्ड भी था मेरी जिंदगी अच्छी चल रही थी के मुझे कोई परशानी नहीं थी सिर्मेरा एकस्ट में जरुवाद नहीं था फिर एक दिन गर्में नहीं कर लिया और विड्रो टो और किया मैं लाइयम टू रिजिस्ट्रेशन में पड़ा है अब देखो क्या हुआ यह जो एन्हें एक्जम सप्लाय था और फिर टेक्सिब लुए और हम अन्रेजिस्टर इसको कहते हैं ट्रांजिशन स्विचिंग इसको कहते हैं स्विचिंग यहां आप एपिछन में सेक्ष्ट्पाइटीन सिक्षन 18 में पोर सिच्वेशन है A, B, C, D और कि A कहता है अगर आप अगर अगर आप अगर से रजिस्टर होते हो और 30 दिन में अपलाए करते हो तो आप स्टॉक का ITC ले सकते हो इंपुट के कुछ यादा है क्या है यानि जिस दिन आप स्विच हुए उसके प्रिसिविए इंपुट का जो स्टॉक होगा इसका ITC ले सकते हो Capital इपूर्स का नहीं ले सकते है या वालेकी रजिस्ट्रेशन लेते हो तो जिस दिन RCI उसके पहले दिन अगर कोई स्टॉक होगा तो इस टॉक का ITC ले सकते है विए कंकोडिशन स्कीम में, अगर आप सियर्थ से नॉर्मल स्कीम नाते हुए, तो आपका ITC नहीं दे दिया उगा, पर सियर्थ किसमें आते हो? आपको नॉर्मल नाते हो तो पहले दिन जो इंपोर्ट का स्टहथा, उसका भी ITC में दोगा, विए पिटल कोड़ेश्च होग तो आपको इंपूट का भी मिलेगा और तो CL और एग्जम का फाइडा क्या बताएगा? CL से नॉर्मल या एग्जम से नॉर्मल में आते हो तो आपको इंपूट के वर भी मिलता है Capital Goods का भी मिलता है 5% Reduce करके Section 18 लेकिन जब आप Unregister से रेजिस्टर में आते हो तो आपको से वर इंपूट का भी मिलता है Capital Goods का नहीं मेरे केस ऐसी आगी कि मैं A में भी आता हो और D में भी आता हो Sir A और D क्या है? A मतलब Unregistered हो जब आपको से बताना है की केस किसका है अगे 18.1 मतलब unregistered to registered है तो यह CBI-C में हमारा ICI Institute में का interpretation लिया हमारा institute में लिया की इसको to registered to register I repeat, क्या? ICI नहीं कहीना की नहीं? वो exam को taxable नहीं रहे वो case किसमें जाएगा? unregistered to registered और unregistered to registered में जाएगा और वो अप्लाय के लिया अप्लाय करता है कितने दिन में अप्लाय के लिया अप्लाय करता है तो उसको त्रीफ input के credit मिलेंगे उसको capital goods के credit नहीं रहे तो जब दो situation और लाप होती है कौन से दो situation और लाप होती है unregistered से registered और exam से taxable तो you have to apply unregistered to register यह point important यह point important यह प्लाय के सवाल कुछा गया था यह मने आपकर रो किया यह clear आप अप्लाय को yes or no तो capital को उसके credit नहीं मिलेंगे अप्लाय को हाँ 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 पर मैं अपने इंस्ट्यूट का इंट्रपटिशन बता रहा हूँ के अखर इंस्ट्यूट्यूट यह entrevistation Yap क्लाय्जी ए ऐ चुर्पटीष्ट्यू खरिशेशन तो इंस्ट्यूट्यूर का वेलापिं फिटा है चौंर की मिलेंगे था कर्बिशन फिर सफ्टन लेरी का यह यह पर ध हिरा था तो आपको इन्पूट के स्टॉक का ITC दे दिया चाहेगा। विक्तॉक मतलि दिया है। तो प्ले तो अधित दिया चाहेगा। इसे क्लियर और तो यह इतने पॉइंट्स आपके का और हो निचे निच्छ एविए रिजिस्टर पर्सेंट्स पेंट्स अंडर कंपोजिशन स्कीम अपको 38 जुलाई हावर विट इफेक्ट रम 31 जुलाई अब इकम लिएब टॉप एपता समय इविब टॉप इसे यास पॉपरिशन से नारवल बाया तो नारवल बाया तो वह जो प्रसीडिंट यहाँ चुलाई को जो input का stop होगा और capital goods reduced by 5% per quarter, ITC. ITC reduced by 5% per quarter, okay, तो इतना वो credit ले सकता है. Input as well as capital goods. Now, 8 number, Manta sales trade in exempt goods and provide taxable services. Exempt goods, service taxable है. It is registered in the GST on 1st October. The exemption available on the goods get kya withdrawn. Analyze the scenario and determine the eligibility of Manta sales for available in ITC. Evening, input or capital goods, पहली बात पर मैं बता दू, यह situation और बाबला के situation में क्या difference है? और बाबला के situation में एक्सक्री जो बलाता है exam supply में, इसलिए उसने registration ही नहीं लियाता, इसलिए वो और लाफ हो गया. इसके साथ और लाफ हो गया? Unregistered to register. और एक्जम तो taxable. इसलिए आमने कौन साथ का इंपरिटिशन लिया? Unregistered to register लिया. इसलिए एक्लिया? लेकिन यह और लाफ हो रहा है का नहीं? क्यों? क्योंकि यह exam as well as taxable, यह backstable नहीं है? और यह ना? और इसके साथ कोई है? तो रहा है तो restrictions लगते हैं भाई. समझे आया है क्या है? उसके बाग में. 9th number. और रजिस्टर पर संब बहुत ही अच्छा क्वेशन से मतलब यहाँ पर मैंने बनाया है कि जिसमे सारी आख के परमेटर करो हूँ. और जितने भी adjustments RTP में और जितने भी adjustments questions, examination questions सर आगे इस कहाता है. इसके beyond कोई adjustments ने पूछ सकते section 18 पर. जितने परमेटर से सम ले लिए. यह समझ में आया है क्या? एक condition है कि आपकी सारी liabilities उसने एकसर्ट कर लिए छे. Okay, all the provisions regarding to liabilities, okay, transfer to new person. ठीके, उसके बाव में next. What is the tax implication of supply of capital goods by registered person who has taken ITC on search? What is the tax implication of supply of capital goods by registered person who has taken ITC on search? Capital goods. Section 18 is important. यह कड़के जारा मजे लगता इस बढ़ क्वेशन आएगा. अगर आपने capital goods, जिसका ITC लिया है, वो आपने supply कर दिया. अगर आपने capital goods supply कर दिया, second hand goods supply किया हो, समझ लो, okay, यह laptop है, मैंने capital goods है, मैंने इसका ITC लिया और यह laptop मैंने बेच दिया. ठीके, यह laptop मैंने इधर बेच दिया. तो lawyer कहता है, कि no doubt, you made a supply for consideration, इसके उपर GST आएगा. लेकिन government ने section 18.6 में कहा है, कि जब capital goods है, plant and machinery आप बेचोगे, जिसके ITC आप ले चुकेगा, तो उसकी transaction value का GST, या IPC minus 5% per quarter, whichever is high, एक बार फिर से, कितना tax आएगा, जो मेरे capital goods का transaction value का GST होगा, या IPC minus 5% per quarter, whichever is high, इतना pay करना पड़ेगा, या दरा यह provision आपको, यह provision इसले, क्योंकि लोग प्ला करते थे, planning करते थे, आपके, बाला मुशना ही खरीद लिया, करोड़ का, करिट ले लिया, और सस्ते में इसी को बेच दिया, करिडिट था अधै करेज जै अर न, और सस्ते में बेच की, समय लिए में लेक लाटाप है, लेक्टाप मैंने 20 लाट का ले लिया, उसका करेडिट भी ले लीया, और कुछ थी इस बात इती इस के ओपर इसब्म इस बात तो इसके अब और कुछन नहीं पूछा तो आ सकता है, ठीक है, चलिए, यह कुश्चन हमें देख लिया, अरे, मज़ा आ रहा है ना, सारी अग्जिस्मेंट हम कवर कर रहे हैं, तो यह पढ़ने का अलग ही अप्रोच है, मतलब वो रिगुलर चाट, नमबर अपेजेस, और नमबर अपेजेस में भी आत्का करते हो, सकता है, तो 3 पेज पते हो, पर पूरे अभुग देख दो, कर वापस दो, पर पूरे ऑख कर दो, इसमेटा है है, आतशनों रहा है, घपास बखेजेस पते हो यह पहं तो आकर चाटना बगर किदेख बखते हैं, तो यह एपिए से पड़ो, वो लो च्टो कितना बाखी है, एक पॉइटिस करोंगे और सब्जेक्ट में उतना आपका है। इंक्लूडिंग थे इस सब्जेक्स एक है। चलिए। अब आजाओ ये कॉष्चन है। ये मेले लेता हूं। चल्ब फट फट पांच माच मेरें दोनों सब कुष्चन कवर कर लेता है। कॉष्चन नुबर 17 पांच में अच्छे कासे कॉष्चन लिए। सारे अजिस्मेंट्स में इसमें कवर किये है। मैसेज ग्रे ये आप को राइटिंग प्रेक्टिस में लोगे आप गर पर जाके आप लिखके देखोंगे। ठीक है ये कॉष्चन 17 आज वल आज 18 मैसेज ग्रे ट्सकारण परसफेर आज प्रेक्टिस कहले सेड ये ये कित्ना है कितना वैल लाइक है प्लास्टिक बकेट, छोटा सा प्लास्टिक पकेट आता है प्लास्टिक पकेट ऐसा रेत यह थो रहता है, प्लास्टिक पकेट आता है तो और गेत लगेगा, 28 percent अच्छा फिसथे इंवेर यह आउटवेर, ले भाई साब तुझ पुरी रामायन पढला दोय jetzt, इसे अगवे समय चैनल सब्सक्रांता है सब्सक्राइलें now supply of online educational journals to messagenego or private coaching centres providing Awesome तो स्टुडेंट्स अग्लास 11-12 बिन इंटास्टेट सकना है यह भी आउटरी है लेकिन आपको एजुकेशनल सर्वीस का एक एक एकशमशन पडाना चाहोगा एजुकेशन सर्वीस में है कि अगर आप एजुकेशनल इंस्टूशन हो अंतलग और उसको ऑल्लाइन प्रियोड जुकेशनल से को dziękiकर जुकेशन मातलब कि इस्टूशन फe को धिया तो 20,000 is missing and no other tax being documented तो मतलो तो कितना मिलेगा? 70-20 कितना मिलेगा? 50 उसके बाद में रिपेरी में बेस वे तो सिटिंग क्यापसिटी 20 पैसंजर 20 पैसंजर मोट रेकर करता ITC मिलता है का तो फिर उसके रिलेटेट चार सर्विस का भी ITC मिलेगा कौन से चार सर्विस? रिपेर, मेंटनेंस, इंसुरेंस रिपेर, मेंटनेंस, इंसुरेंस, सर्विसिंग और रेंटी तो क्या ये रिपेरिंग बाद का ITC मिल जाएगा? मिल जाएगा डिटेल्स और ओपनिंग डालंस ITC आपको दिया गया है CGST, SGST, IGST FOLLING ADDITIONAL INFORMATIONS IS PROVIDED RAID, INRESPECT अगया है एतीफ परसें पर उसमें eक हाईस रिप वाला ही हा 28% वाला उसकी बादमें और future mention अबहार EXCUSE देवा, Taxes थैंक्यू, क्यूu THÅंक्यू? क्यूंकि इंक्रिश ही रिपाया, तो फिर पाकी condition याद करने है कि गोशिश बद करें अमने बोल दें सब फुल्फिल हो रही अब conditions क्ला थी sir, वो था न, invoice आजाना चाहिए, 2B में update हो जाना चाहिए, रिस्यो हो जाना चाहिए, supplier में payment करना चाहिए, वो बेगे तुम tension मतलों सब फुल्फिल है, यह बता ओपर क्या करना, तो अब यह case में आपको बोला net GST liability, भाई सब net GST liability कैसे निकलती है, okay, net GST liability निकलती है, अगर आपको पता है, आपको पहले output tax का टेबल बनाना पड़ेगा, okay, फिर क्या ITC का टेबल बनाना पड़ेगा, okay, तो आपके टेबल कितने है, यह आपका main table हुआ, फिर आपको output tax का ITC का और फिर net ITC का, अब net ITC जब निकालोगे, okay, तो यहाँ पर आपको अब इसमें intrastate और intrastate दिया हुआ है, तो इसका मतलब आपको IGST, CGST और LGST, और ITC में inner column में क्या, IGST, CGST और LGST निकलना पड़ेगा, okay, फिर आप credit use करोगे, IGST का credit, IGST में अगर बज़ गया तो इनी proportion, कुछ आदा है क्या, CGST का credit, CGST में अगर बज़ गया तो IGST, okay, और IGST का credit, IGST में बज़ गया तो, IGST में, लेकिन CGST और LGST cross-study ते आदा नहीं है, मैं एग्जामपल घ्लास में जया तो, समझे लो मैं माजर और माजर और माया वाइफ, मैं IGST हूँ, कुछ अगा है क्या, मैं IGST दोनों पर integrated हूँ, okay, मैं माजर CGST, मैं वाइफ SGST, हम तीनों खाना खारह हैं, कुछ ayadar hara am threenao khmana खा रहे है मैं IGST हूँ मैं अपना क्यार लेरो खुद खाना कह रहा हु और IGST का क्रिडिट IGST मेरी मगर जो है मेरी मगर खाना खा रहे है वो अपने खाना खा रहे है CGST का क्डा में CGST में और मेरे और प्यार हागा है मैं मैं भाइट खुद कहना कारी है xGST का credit xGST में मैंने के कार या तो मुझे रिदे लेहे in लेकिले, 15GST का credit xGST गो नहीं और 16GST के करेड़ी टें 16GST का credit xGST के नहीं अरे सब्टात का यह आ अजया नहीं पिए iGST गो देगा ऑने और cross credit लाओड नहीं है प्रोब्लम सोल करते लग देखो क्या पहले पे इंटरस्टेट सप्लाइब तो क्या आई जिस्टी रहेगा प्रेजंटेशन बग क्लियर होना चीए और कि मैं आपको तो होगा कि यह जो नेट जिस्टी लाइबलिटी का टेबल है पहले आप अउट्ट निकालो आउट्ट के टेबल बना लेना फिर नायटिसी के टेबल बना लेना और फिर लास्ने क्या नेट जिस्टी लाइबलिटी अब यहां तीन कॉलम से और पर्टिकुलर से इसलों रिमार्क है अग्जस्करना पॉसिवल नहीं तो नोस दो और नोस के 35, 20 marks आपके numericals में पर्च सकते हैं 35 कैसे 50 होना चाहिना है, 15 marks का MCQ है अब इमाजिन करें, 35 में से अगर 20 marks के numerical presentation में आ गए तो आपके remark पे और अजस्मेंट पे marks है जो आप सोचते हो कि 50 marks थेरी है, GST, इतना बहुत थेरी पढ़के जाना है आपके अपके यहाँ पर इस नुमरीकल में अपर रिमार्च लिखते आगे नहीं तो इनफ है, 20 marks के बाकी 15 marks का आप हैंडल कर लोगे तो मैं बस इतना ही कहना चाहोगा आपको, यहाँ पर कि यह नुमरीकल मतलब मैं आपको यह कहँगा प्लस मेरा जो एक आकरी गाला चैप्टर है जो कंप्यूटेशन आप GST, जो मैंने इसमें भी लिया है, questions लिया है वह भी present करके रिपना है, त्योंकि उस पर भी ऐस बुस टाइप के questions 10 marks के आता है आपको 10 mark के लिए आएगे, ठीक है, तो चले, तो अब अगर मैं पहले के तो अब लिखना कैसे है जब भी आपको इस तरह से value दी हो, तो value का एक column आपका बनना ही चाहिए ठीक है, पहले IGST को, फिर CGST और HGST, यह आता ही लगा के ना तो इसमें पहले IGST, दुसरा इंट्रास्टेट सप्लाय है, यह 28% से आएगा, यह 18% से आएगा, यह 28% से आएगा, यह स्रेट लगेगा जो लाग पर ISD लगा, ओन्लाइन एजुकेशनल जर्नलस इस पर GST आपका आपका आपको टैक्स आगया अगर पांच मां के लिए आपके लिए वह पी सिंपल कोश्चन है, छोड़ना और आते हैं तो आपका नेट एक्स लाइबलिटी आपका नेट टैक्स लाइबलिटी उसके बेसमानी कर लो, ITC उतिलाजेशन प्रापर कर लेना, इनल कॉलम में लिखना, IGST का क्रडिट, यह ज हो तो उसके पैस क्या होता है, answer sheet होती है, तो 50-50 वाला approach मतलब क्या, IGST में यूज होने के बाद, 50% CGST, 50% LGST, आप 100 भी यूज कर सकते हो, गलात नहीं होगा, समझ में आया क्या, तो कोई भी रिश्यो में आप यूज कर सकते, तो वाला approach और यह नोट्स जो आपको लिखना ह सब इसके बाद का last question, yes or no, और फिर एक important जातकर नमारा हो जाएगा, चलो, यह discuss कर लेते हैं, Mr. Prithviraj, question number 18 पर आजा, Mr. Prithviraj, register in the GST is engaged in supplying services, I have discussed in the table below, engaged in supplying के वीटा, services, in Maharashtra, he has punished the following information with respect to the service provided and received by him during the month of February, यह मन्त यार रखना है, ITC के chapter में मन्त बिल्को यार रखना है, क्यों यार रखना है, क्यों क्यों क्योंकि हो सकते कुछ inputs बाद में आया, तो उसके ITC नहीं मिलते हैं, ठीक है, Carnatic music performance given by Mr. Prithviraj to promote a brand of ready-made garments, यह inward or outward है, रखना में सकते थित्वी राच, हाल रहे रहे ना, और यह इंटरस्टेट है, अच्या, music performance दिया, हाँ, exemption है, और वो classical, कुछ यादा है क्या, classical और folk, classical और folk, music, dance, and performance, up to limit of 1,50,000, तो यह classical और कार्नेटिक वर्ड है, क्लासिकल में नहीं आता है, तो यह क्लासिकल में नहीं आता है, तो क्या इसके वपर GST आएगा, यह इसके वपर GST आएगा, दुसरा, आउट्वर कैट्रिंग सर्विस अवेल, और मार्केटिंग इवेल्ट, और अर्गनाईज पर इस पॉस्पेक्टिव क्या कस्टमा, और और कैट्रिंग सर्विस गिवन और अवेल्ट, तो अवेल्ट में लिख देना है, इतना कन्फ्यूस करते हैं, आपको एक सब लग बने का, आउट्वर कैटिंग सर्विस ली, okay, for a marketing event, भाइ सब आउट्वर कैटिंग सर्विस ली, ok, for a marketing event, ये लिए लिए लिए, तो क्या ITC मिलेगा के, नहीं, फ्रेदी मैं आता है, आउट्वर कैटिंग, unless you provide same category of supplier, अर्याद आए कि निए तो इसके ITC, नही मिलेंग कि अखाएक पॉप्पिश। पॉप्टपर अपएक आप लिखे आपको पॉप्टपर राता है एक मिन रगता है। service or transportation of student provided to, यहने service दिया गया service दिया गया transportation service अगर school पर देते तो यह एक्समिट अरे आया ना transportation service अगर school पर देते तो यह एक्समिट school को दिया यह college को तो तो यह होगा अरे recognize college है यह न आता है तभी exemption नहीं मिलेगा क्या यह taxable होगा? yes, outward है और taxable है उसके बाद में legal service available for official purpose for an advocate located in क्या? बुझा, एक मिनट, available है available है inward है, okay, inward है और legal service लिया उनने advocate से लिया, हम registered person है business entity है यहाँ, यहाँ आपका presentation बड़ा important है यहाँ RCM में talks आया तो पता है आप कैसा होगा आपका? और के जब आप net liability निकालोगे तो ITC में भी लोगे आपके ITC के table में भी आएगा और net liability के नीचे RCM भी आएगा पिछाब है net liability के नीचे आपका RCM में आपको दुने impact आएगे ITC के table में भी आएगा और RCM में भी आएगा Now next, service provided to wealth bank as a business correspondent with respect to accounts in branch or bank located in क्या urban area service provided to तो जहाँ पर क्या business correspondent अब दो आपको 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 हमने अब दोखे वहाँ DSS बश्किया था Direct Selling Agents उसके बाद में Insurance Agents उसके बाद में Business Facilitated Business Facilitated Service होती ही और वह bank को आपको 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 यह Business Facilitated हो और Correspondent Correspondent Service to Bank Revert Charge में नहीं ही Be careful तो यहां Revert Charge नहीं किया Forward Charge लगेगा? Yes, और यह Forward Charging में Tax आएगा Recovery Agent Service provided to a car dealer Very Good, Recovery Agent RCM में आता है पर Recovery Agent to Bank होगा तो RCM में आता है यह Bank को आपको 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 वह यूपार सुना पर गृता है। इसका credit नहीं मिलता है तो इसका भी credit आपको नहीं मिलेगा चलिए तो यहां इस तरह से हमने यह देखा यह भी solve करके देखना है discuss कर लिया है इस तरह से पूरा ITC chapter हमने यहां पर aim किया है Done तो हमारा next topic होगा value of supply value of supply में question number 5 पर आजाए यह सभी लोग value of supply में question number 5 ठीक है question number 5 में यहां पर question देखें XYZ private limited has supplied machinery to ABC private limited supplier जो है XYZ private limited और ABC private limited को machinery यहां supply किया जा रहा है it provides the following particulars regarding the same thing is price for the machinery excuse your access and discount the discount is allowed 3 per cent of basic price and is shown in the invoice Now third Tax livid by municipal authority on the sale of such goods Paid to one of the vendors by ABC Private Limited In relation to service provided by vendors to XYZ Private Limited Next, packing charges Not included in the list price above Paid charges for delaying of a machine Aage diya hai ABC Private Limited delayed the payment of sale And paid an interest to XYZ Private Limited Including GST 18% Subsidy received from NGO directly linked to the price Next, subsidy received by the supplier from the state government Next, XYZ Private Limited Offered 2% turnover discount on the lease price After reviewing the performance of ABC Private Limited Discount was not known at the time of supplier Next, XYZ Private Limited provides additional discounts 1% year in based on additional purchase of the other machinery Or the adjustment made at the end of the financial year Without any changes in individual transaction XYZ Private Limited collected TCS under the provision of Income Tax Act 1961 Determine value of taxable supply made by XYZ Limited under GST law This is the question of value of supply Question number 5 I have tried to do that the maximum important adjustments will be covered in this question But I will suggest you so much that this is a chapter In which the number of numerical questions you need to solve Maybe 2, 3, 4 from the questionnaires So, you need to do this chapter Because one question comes in this chapter Value of supply So, now we will discuss more on the adjustment But, you need to try to solve 2-3 questions from the questionnaires Before this, you need to decide to add Backward calculation Backward calculation means If you find a decision in this chapter If it is already included You need to add You don't need to say Add and reduce So, these are some questions To tell you the questions You should do this chapter Identity value of supply Gets of supply So, page of supply Questions 100% I will discuss और आपने transition batch किया होगा तो मैंने most of the questions उसमें कवार किया है कि आपको present कैसे करना है ठीक है क्योंकि पूरे examination questions तो नहीं है place of supply में तो मैंने batch के साथ ही most of the questions कवार कर लिया थे जो मैंने regular batch के session आपको provide किया था चलिए अब एक एक adjustments इसमें देखते है और कि यहां पर value of supply के case में देखो पहले है list price of the machinery अगर आपको value of supply लागा तो section 15 15 में तीम पाठते 15 1 15 2 और क्या 15 3 15 1 value क्या होगी transaction value not related and price is sole consideration 15 2 में 5 adjustments होगी और के a b c d and e और 15 3 में discounts बस इतना ही आपको value में याद रखना है बहुत ही easy chapter है और यह question इसका आता ही है इसलिए यह chapter का यहां पर कोई आपने chance मत छोड़ना कि इसके वज़े से marks आपके cut हो ठेक है तो पहला है कि आपकी जो transaction value है actual price वह value पे आपका assessment होगा इसलिए machine की value उन्होंने कितना दिया 2,50,000 अब इसमें एक रहन रखे यह machine की value exclusive taxes and exclusive discount exclusive discount मतलब discounts के impact इस machine price में उन्होंने नहीं लिये हैं तो आपको इसके impact लेना है discount के चलिए उसके बाद में कहते है true discount is allowed at 3% on basic price and is shown in the kya invoice 3% का discount भी आगया है on kya basic price तो basic price पे 3% का discount है तो जोस्तों मैं आपको यह बता दू कि discount अगर पहले से agreed है और given at the time of supply तो section 15.3 उस discount का deduction ललाओ करता है but it should be given at the time of supply तो यह before supply ठीक है तो ऐसे situation में जार तक देखा जाए तो यहाँ 7,500 का discount आपको मिल जाएगा तो 2,50,000 आपकी price होगी और 7,500 उसमें discount deductible है और reference आपको 15.3 A का देना पड़ेगा के discount क्या deductible होगा उसके बाद में next यहाँ पर adjustment के है tax averaged by municipal authority on sale of such goods तो मैं आपको यह कहना चाहूँ का municipal authority ने यहाँ पर जो है municipal authority ने यहाँ पर tax लगा है section 15.2 A कहता है section 15.2 A कहता है कि जो भी tax यहाँ पर लगता है एक से GST तो वो value में एड किया जाएगा तो क्या यह tax value में एड किया जाएगा yes so municipal tax ने यहाँ पर tax 6000 यह value में एड होगा और यह value में एड होगा reference आएगा 15.2 A का ठीक है उसके बाद में next यहाँ पर paid to one of the window ABC private limited in relation to service provided by vendor paid to one of the windows by ABC private limited in relation to service provided by vendor to XYZ private limited मतलब यह वा third party payment third party payment मतलब liability किस की थी supplier के और पे किस ने किया buyer में तो buyer में ऐसा कोई expenses incurred by the buyer को अभी supplier is liable to pay तो यह third party payment हो जाएगा और 15.2 B में इसको एड किया जाएगा तो क्या यह एड होगा बेटा तो यह 2000 भी एड किया जाएगा कॉंसे section में 15.2 B में उसके बाद में next यहाँ पर packing charges not included in the lease price extra packing charges लगाएगा तो 15.2 C कहता है any amount charge including packing and commission कोई भी extra amount seller ने charge किया including anything done मतलब क्यों वो optional होगा anything then buyer के request पर किया होगा तो भी वो value में add किया जाएगा इसलिए packing charges भी add होगा और value में add किया जाएगा तो packing charges बहुत ही simple problem है और मैं कहता हूँ यह सबसे जादा simple chapter है जितना यह आप यह चप्टर के numerical solve करके जाओगे पहले तो यह chapter लेना क्योंकि आते ही इसके proportion तो value of supply ले लेना ITC ले लेना वैसे में आखरी में आप तो sequence बता के जाओगा कि आपको कैसे priority में chapters लेने है ठेक है तो यहाँ पर यह 2500 भी add होगा उसके बात में freight charges for delivery of machine अभी आपने देखा कि जब आप कोई machine sale करते हो तो उसके जो transportation यह freight charges वो composite supply part of the supply है तो no doubt यह extra charges लगाए in relation to your supply तो क्या यह 15-2C में add होगे यह 15-2C में add किया जाएगा freight charges तो यह 1500 में भी add किया जाएगा देखो जागा दिमाग लाए नहीं ठीक है आपको वो value में add करना है ठीक है उसके बाद में next यहाँ पे ABC private limited delay the payment and pay interest okay including GST and that क्या 5-5C अब interest pay किया गया interest related 15-2D अपला होता है और वो क्या कहता है delay payment of consideration का interest I repeat दोबर क्या delay payment of consideration का interest value में add किया जाएगा no doubt इसका time of supply उस मन्त में आएगा जो मन्त में interest मिला लेकिन यह value का पार बोलागा GST तोब उस मन्त में pay करेंगे जिस यो मन्त में interest मिलेगा I hope you understood अरे यहाँ दार आएगे आपको तो ऐसे case में note जरू लिखेंगे और जनरली interest के case में default assumption होता है it is inclusive of GST चलो इन्होंने तो यहाँ बोल दिया यहाँ प्रोब्लम नहीं लेकिन अगर नहीं भी उस्या होता है तो भी default assumption हम यही लेते कि it is inclusive of GST यहाँ इंट्रेस कितना मिला आपको 5000 तो 5000 x 100 divided by 118 यह value मिल जाएगी हमें value नहीं कालना है तो इंट्रेस डिवाइड बाए 118 यह आपको value मिल जाएगी और तो तो कितना आपका interest का amount 4237 यह आपका यह add होगा 152D में और delay payment of consideration में उसके बाद में subsidy receive from NGO directly linked to the price अब देखो subsidy के बारे में 152 यह क्या कहता है subsidy अगर government से मिली तो आपको add नहीं करना है आपको add नहीं करना है लेकिन अगर subsidy government से नहीं मिली अगर subsidy किसे मिली other से तो link to the price होगा तो ही add करना lump sum subsidy add नहीं होती है कुछ याद आपको तो ऐसे case में subsidy other से मिला NGO थी मिला और link to the price है क्या यह value में add होगा yes तो यह value में add किया जाहेगा यहाँ पर 3,000 इसके बाद में subsidy issued by supplier अगर क्या state government वाली subsidy add नहीं होगी ठीक है ना नेक्स extravisor private limited offer 2% discount on the lease price after reviewing the performance of ABC private limited the discount was not known at the time of supply अब section 15.2 कहता है कि अगर first supply discount I repeat दवड क्या first supply discount आपको मिलते है deduction मिलता है अगर वह agreed होना चाहिए repeat क्या agreed होना चाहिए invoice से connect होना चाहिए और सामने वाले ने recipient ने उसका ITC reverse कर देना चाहिए अगर यह सारी condition fulfill होती है तो discount का benefit आपको मिल जाएगा इतनी credit note आपको देनी पड़ेगी credit note देनी पड़ेगी उस मंत में जिस मंत में आपने discount दिया और वह आपके value से लेश हो जाएगा तो अब यहाँ पे यह जो discount है जो 1% discount है जो बाद में दिया गया okay and discount was not known at the time of supply sorry 2% discount अब यह discount agreed नहीं था okay यहाँ पे 10-0 discount तो यह 10-0 discount agreed नहीं था not known at the time of supply तो वह situation में जो है इसका कोई भी benefit नहीं मिलेगा उसके बाद में next XYZ private limited provide additional discount additional मतलब secondary discount पहला base discount term ने 3% दे दिया था additional discount 1% है additional discount 1% at the year end based on additional purchase of other machinery for which adjustment is made at the end of the financial year without changing the individual transaction okay तो additional discount जो secondary discount है not agreed at the time of supply उसका भी benefit नहीं मिलेगा तो इसका भी benefit नहीं है last XYZ private limited collected TCS under the provision of income tax TCS अगर आपका deduct कोता है तो CBI से clarification है कि TCS यह value से deduct नहीं होगा okay क्योंकि वह interim ले भी है तो TCS के भी कोई impact नहीं आएगे तो इस सरह से आपकी taxable value आएगे अब मैं आपको बस एक बतना चाहोगा मैंने यह problem ऐसा बनाए कि जिसमें सारी adjustments आपकी करर होनी चाहिए ठीक है लेकिन मैं आपको यह बता दू यहां पर कि यह और दो तिन प्रॉब्लम्स अच्छी प्रॉब्लम्स एक्जामिनेशन और आटीपी के प्रॉब्लम्स आपने खुद आज सौल कर लेना है और कि यहां पर इस ही साल दोएगा इस परॉब्लम्स नहीं हो एक दाव भी चरूंगे तब यह नहीं लिया अब मैं तुगा सबसीडी से लेके आपको डिसकेशन करना चाहूंगा समझ लो आपको प्राइस दिया है 10 लैक्स प्राइस 10 लैक्स प्राइस दिया है एक होती है गर्वर्मेंट सबसीडी और आपने मुझे बताना है कि अजिस्मेंट क्या करोगे एक होती है अजिस्मेंट सबसीडी अजिस्म करते है लिंक टुदो लिंक टुदा प्राइस ठीक है तो subsidy जो 2 lakhs है, गिवन price is without considering the subsidy, मतलब? Without considering the subsidy, मतलब? subsidy की adjustment इसना है? नहीं हुए है. मतलब ये price, without considering the subsidy, मतलब ये total है? Yes or no? Without considering the subsidy, मतलब ये total है? अब ये total है का मतलब? मतलब इसना है, मतलब इसमें subsidy included है? ये एक्स्टूदेड इसना है? इसमें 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 इंक्लूड़ है ये एक्स्टूदेड? अब आपको गवश्मेंट से सबसेडी मेली दो जाकरते है? क्या उसमें एड होगा ये एक्स्टूद होगा? एक्स्लूड होगा है ना, क्योंकि ये को टोटल प्राइस थी, सबसेडी को किये भी ना, पोटल प्राइस, अब गॉवर्मेंट से सबसेडी बिली, तो गॉवर्मेंट की सबसेडी वाल्यू में कंसीडर नहीं होती है, तो क्या इसको डिड़क करेंगा है, चलो उसको ऐसा गिरंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगें आझना बस यह एद्जसमेंट सम्वाल ने जाक Argentina बांकी वाविशन में बाइम कुछ नी गेवन प्राईश इस आफर कंसिद्री मठन centrifंदी मतलग मावल अंड पो सक्ता है की तोतल राइस बार्राइदे आझना सरस्थी मतलब कितना प्राइस? 10 लाग. मतलब सबस्थी अलडेडी डिड़क हो चुकी है. अब सवाल यह है कि हम गवर्मेंट के अट करते है यह डिड़क करते है? डिड़क करते है ना? अरे आया है ना? तो ऐसे केसमों अलडेडी डिटेड है? अल्फुली एक टें एक मतलब इसका कोई इंपाट नहीं अज़ा तो ये ये सरनोग अब प्राइट सबसीडी दो लाग रुपए प्राइट सबसीडी दो रुट अग लिक टू दाःट गिवल प्राइज इस आपे ऐस दिस प्राइट सबसीडी अप्र कंसिदें इस प्राइट सब्सेडिया मतलब अप्राइट रिदुट है प्राइट सब्सेडियी रिदुट नहीं होती है तो हमें आरे हाया ना फुस्ट रिदुट सेट अथला हुथ कहल लेना यह जाटन बैं हां, हम वाकस गिवन प्राइस इस विदावर संपसडेटी, मतलब ताली कया लिया, गिवन पारिस इस अच्रिश्टीरिंघ संपसड़ी, मतलब प्रशीदे करते है अब दो जुनदे ट्रीचने प्रेटी, आप दो ज़ू तो आवर्म लगते हैं एक बाद फिर से इवन प्राइज आप्र कंसिडरिम सबसड़ी मतलब सबसड़ी डिड़ागी है अब नीचे दिया है गॉर्मेंट सबसड़ी तो गॉर्मेंट सबसड़ी हम डिड़क करते है वाँ डिड़क करते है thank you girl मतलब हमें कोई adjustment नहीं करनी है private subsidy होगी то then जिसके बढ़िए क्योंकि वो deduct जा जा होदि है 경 Shed second given price is without considering subsidy without considering subsidy मतलब अबी तो कोई भी impact नहीं दिय है और बोला है कि हम तो दे औरकी कि government की subsidy मिले है तो क्या वो तो तो टोटल प्राइस पर GST या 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 और दिड़क करने के बाद आईगा। समझ भाइ ना? तो हम दिड़क करेंगे हैं और ये वाली सबसेडिय कि गिवन प्राइस इस विदाप कॉंसरीं प्राइट सबसेडी है तो हम प्राइट सबसेडिय क्या करते हैं? तो बना एंको अन्स उसे खे पंए। यहां पिर एक होता है। कि ऑपे wizard को सब्सक्राइ ञार यह इंग देखनों को को सुचिछंग है श्यार और passions गाहना करना अजका जांदियर थे कि यह इस अगली हिसा करता है अधैक करते हैं नाओ मिक्स तरह है नेक्स आप्र आजाओ क्या? रहीस्टरशिशन सब ये चाप्र का सिर्न नाम ही याद है, बाकि कुछ याद ही नी आजा हा हूं जाप्र कर नाम ही याद है ऐसे आपको लगा यहां पर मैंने बट बड़ी बात कह दिए जान सुरना कुछ अब ऐसी सिचुएशन यहां रहेगी कि सिब टाइटल ही आज आएगे अब तो दिरेगे सिचुएशन आएगे कि आप को भी नहीं पता चलेगा किम चल रहे यह ऐसा होता यहां पर जब कुछ ऐसी चीज़ आती है जैसे अभी मैंने एग्जामपल आपको दिया कि भई यह ज़िए चाप्टर रजिस्ट्रेशन आपको रजिस्ट्रेशन में आपको रजिस्ट्रेशन आपको रगार बाकि कुछ तो गया दिमाग भी नहीं आएगा कुछ तो दिखता यहां वे कुछ में आरा भी आता है कि जब सिट्वएशन सामने आती है तब समझने आता है कि हमें करना क्या है उसमें के यह एक चाप्टर है और कि ए घ्रीमालेशन अब कर मन करना एग्गार टीक है परे ला मत करना एग्धर ठीक है कि जब situation सामने आएगी तहरा يंसर दिमागमे आएग उसके भी नाएंसर दिमागमे नहीं है इसलएग डिमा मत भी को situation सामने आएग आपको क्लिक होगा इसमें करना क्या है ठीक है चल question में आते है question no. 90 इसके बसक्ति कि अधर चार्ट आपके सामने आते हैं तो कौन से आते बताए गाइगा तब दो इसकाप्षा है और के दो कोई तुभी एग्जांपल लिया होगा, ठीक है, उसके बेस पर एग्जम्शन याद आजाते है थोड़े बहुत, ठीक है, उसमें भी एक दा कॉर्टर का एग्जम्शन कुछ लिया तो भी नहीं याद आता है, अभी एक बना आल जगाना, याद नहीं याद नहीं नहीं याद आता है, ठीक है, जिस इतना खुश होना कि बुलकुल याद नहीं याद नहीं, ठीक है, तो यहाद पे, तो, चली, देखते, रिच्टरब एंटर्प्राइजेस, और सोल प्रप्रेटिशी फर्म, स्टाटे एर कंडिशनिंग रेस्टोरेंट इन विलार, ठीक है एक रेस्टोरेंग चलो किया हुदार, महाराश्रा, इन न मंत अओ कौं सा, विल्यूरे, रिच्टोरेंग रेस्टोरेंग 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 नन-Alcoholic beverages इन मार्च, तो फ़म अपन लिकर शॉप इन राइपूर, लिकर शॉप कहा हुपन किया, राइप किया, र उत्तराखन वाला रायपुर है, for trading in alcoholic liquor for human consumption, particulars, serving of cooked food and cold in non-alcoholic beverages in a restaurant in महाराष्ट, February and March, sale of alcoholic liquor for human consumption in उत्तराखन, supply of packed food items from restaurant in क्या महाराष्ट, excluding GST, आपका अमर्ण दिया गया है, ये चाप्टर के question परते रो, परते रो, question जब आएगा, तब सोचे किया, ठीक है, determine whether research enterprises is liable to register in the GST law, with the help of our information, the question से बरेबर एंसर एगा, liable to register in the GST law, मतलब क्या, मतलब, मतलब section 22, मतलब क्या, कि उसने aggregate panel cross किया है क्या, अरे आया न, और एक्सलूजव तो कोई ऐसा exam सपला कर नहीं रहा है, जहां तर देखा जाए, अब, अग्रीगेट तैनोर की देपनेशन क्या थी? या आयदा थी? एग्रीगेट तैनोर की देपनेशन क्या थी? और एक्सिबल सपला है, सारे exam सपला है, एक्सम में तीनों भी आ जाएंगे, वोली एक्सम, निल रेट, और कि वर्ली एग्जम निल रेड है नॉन थेक्सिल, अल्कोल अगर होगा तो वह भी कवर, अग्रिए टैनल निकाल देवा, एक्सपोर्ट होगे तो एक्सपोर्ट भी, और इंटरस्टे अंडर सेम पैन होगा, तो वह भी लेलिया जाएगा, अल इंडिया पैन बसे, अब आल को आप को 40, लेकिन कुछ केस में आप को 40,00,000 का लिमिट है, अगर आप exclusive supplied goods में होगे, क्या exclusive supply of goods में है नहीं, क्योंकि इसकी restaurant service है, हाँ आए ना, तो ये exclusive supply of goods में नहीं है, क्योंकि restaurant service भी दे रहा है, इसलेए इसकी maximum limit 20,00,000 ही रहेगी, ठीकी 20,00, थे बिट्रा अगर यह वानी वाणी। यह गूतितिैंक्पर अगुजा, वीजव दितनी कि अग्रष्ट ही। यह शॉक्वा अगू मुझी जीम कहते हैं divin mok哪裡 वाला अगे मुझ्वे लिम्य व् semble फिर्येम्ड कि इसदोफी है उत हैं अगर आप एंसर देखे हो तो महाराष्ट का उत्तरा खंड तो महाराष्ट उत्तरा खंड मैं मतलब यह त्री मनी वाला नाग मुझे दिखा उसमें नहीं थिया है चालीस लाग के इसमें भी आप नहीं आते हो क्योंकि आप सर्विस दे रहें रहे हैं इसमें टैसित्रा खंड उत्तरा खंड जब आप एक्स्थिज्यू अप्लाइब गुड्स में तो इन शॉर्म मेरे सामने लिमिट आ रहा है कितना 20 लाग का लिमिट रहा है ठीक है वर यची रहा हैं प्लस लीकर का लेना पड़ेगा क्योंवलीकर का लेना पड़ेगा एल्यशनिता टैनोमें तो बदय कर इता इतना रहा है हिस सब मिला के माच एंटर रहे जिए भाई लग बिटी झाप्टर पर यह चाटर कर नीचे रहा है कि जब तक question सामने है, नहीं आएगे, आप उसको स्वाल नहीं करता हूँ, ठीक है, तो, यहाँ पर कुछ चीजे बहुत बहुत अच्छे से समझ लो, maturity के सा समझ लो, कुछ chapter से हर सब्जेट में ऐसे होते हैं, कि वो chapter का फिर मैपिंग ही सामने आता है, कि वो नहीं आता है, मैपिंग जब तक question सामने है, इसलिए आप अगर, इस पाइकलोजी से एक्जाम में जाओगे, कि भई, नहीं नहीं, मुझे ऐसा याद होना चीए, कि भई, मैं वो दुखो की पुरा मैपिंग सामने होना चीए, ऐसा possible नहीं है, कुछ आपकी धारना है, ग गलत व्यू देती है, गलत व्यू से, गलत एक्शन होती है, गलत एक्शन से सब कुछ गड़ बढ़ जाती है, ठीक है, चीजे कैसे नानेज करना चीए, मैं आपको बताऊगा, और कि हम session के end में देखेंगे, ठीक है, क्योंकि तुमारे action तुमारे view से परदा होती है, व्यू क्या रख रहे, बात करेंगे आगे, I hope, तो ऐसे situation में, जहां पर दिखा जाए, तो aggregate pen or, लिखते बाद क्या लिखा मैंने देखो, section 22 का reference दिया, पर यहां पर यह view develop मत करो कि मुझे 22 याद आना चीए, simple लिखो, यह every registered person where aggregate pen or exceeds कितना 20 lakhs, रिको अलाइब रजिस्टर अंडर क् GST, but simple route में, दूसर लाइब, कुस state में 10 lakh है, और 40 lakh की लिमिट यहां पर आपको कुस state में मिलेगी, कुस state में नहीं मिलेगी, और यह यह view भी मत रखो कि ऐसा का ऐसा लिख में, आप simple way में लिखो, कि भाई, पोर state हो कि त्री मनी वाला नाग मुझे दिखा, वो तो याद या तो महा कितना लिमिट अपलिकेबल है, 10 lakhs, एक है Puma T-shirt, अरे है न, Puma T-end shirt, P for Pondigil, U for Pithra, कुछ याद आ है न, M for, एनेगा, महाराष्ट अपर पर देना, मेगाल है, A for Arunachal, T, Telanga, S, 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 K, यहां पर भी 40 lakh का लिमिट अपलिकेबल, नहीं है, एक है, आपने अधर मेरा regular class किया है, तो मैंने आपको बहुत अच्छे से simple word में कैसा लिखना, इस ही खा है, मैं अभी questionnaire में, मैं examination, मतलब जो suggested answer इसले लेता हूँ, या फिर मैं, अपने questions में, या, RTPP के answer इसले लेता हूँ, क्यों कि student expect कर रोते हैं, otherwise मैं बहुत जादा strongly fair में हो, कि simple but all points, you are covering, in your answer, ठीक है, उसके बाद में, aggregate, हाँ, पूरे question में, अगर मैं evaluator हूँ, तो मैं aggregate tenor की definition पहले देखो ना, दूसरे, aggregate tenor की definition कौन देता है, उसमें क्यों, क्योंकि मेरा पूरा question ही, aggregate tenor के base पहले हूँ, और 22 में आप लिक रहे हो, कि आपने tenor limit cross कर दिया, चलो, इसमें थोड़ी बहुत आपके गड़ बढ़ भी 10 लाग, 20 लाग, 40 लाग बताते हो, तो इतना को important factor है, नहीं, उसके बाग में, यहां पर आपने aggregate tenor निकाला, cumulative presentation, आपका presentation कैसा है, तो आपने cumulative aggregate tenor निकाला, और cumulative aggregate tenor आपका march में cross होता है, और वो 20 लाग से रहता है, तो आपको registration के लिए apply करना पड़ेगा है, विदिन क्या 30 days, हाँ, अब यह आपकोइंट समझता हूँ, हमने उत्तरा खंड का turn-out, सिर्फ aggregate निकालने के लिए लिए, अगर उत्तरा खंड में, आप exclusively non-taxable supply कर रहे कौंसा, liquor का, तो अगर किसी individual state में, आप exclusively अगर उत्तरा खंड में आपको registration लेने की कोई भी जरुवाद नहीं है, इसलिए वो भी point लिया मैंने, और कि उत्तरा खंड में आपको registration लेने की कोई भी जरुवाद नहीं है, section 23 के साब से, ये समझ में आया आपके, तो ये, एक ऐसना question बनाया, जिसमें maximum parameter 22 और 23 के कर रहे, ये समझ में आया, चलिए, next, अगर उपर की इसमें, अगर वो only interested supply of food item में होता, और उसकी restaurant service नहीं होती, बहुत अच्छा question है, कि अगर उसकी उपर की question में restaurant service नहीं होती और उसकी food item में होता, मतलब food item और लिकर में होता, तो क्या आपका answer चिंज होता, तो क्या हमें लिमिट 40 लेक्स की बिलती या 20 लेक्स की में होती है, उत्तरा खंड में, अब ये बहुत इंपॉर्डेंट है, okay, सोच के बखा, उत्तरा खंड में लिकर है, लिकर है तो वहाँ exclusively exam supply है, okay, तो अब में आपको ये point बता लाओ, दिखो, यहाँ पर, answer मेंने दिया, he is not liable to register under GSTI, he is 10 or less than the threshold limit, sorry, sorry, second case में, the applicable threshold, applicable threshold limit for registration, for ratio enterprises is given in the case of 40 lakhs as he is exclusively engaged in interest rate supplied goods, अब में जो adjustment बताने जा रहे हैं बहुत, बहुत important adjustment है, और मैंने जान बुच के हमारे master question में लिए है, पहला case, बहुत सुनना, आपको aggregate turn-all लेना है, aggregate turn-all क्यों लेते हैं, कि आपने 10 lakh, 20 lakh या 40 lakh cross किया है या नहीं है, ठीक है, तो आपको aggregate turn-all लेते वर्क, आपको aggregate turn-all लेते वर्क, आपने अगर किसी state में non taxable supply किया होगा, तो वो भी consider करना पड़ेगा, point number one ही होगा, point number two, कि जो state में अगर exempt and non taxable supply है, उस state में registration लेने की कोई भी जरुवाद नहीं, aggregate में consider लेपर उस state में registration लेने की जरुवाद नहीं है, अब समझले मैं उत्रा खन में registration लिया ही ही, तो फिर जब मेरी point number three 40 lakhs वाली limit रहेगी, समझले मैं goods का supplier और मुझे 40 lakhs का extended limit यूज करना है, I repeat the word क्या, novel limit कितना है? 20, extended limit कितना है? 40, तो 50 lakhs का extended limit जब यूज करना है, तो उसमें के मैं goods का supply देखूगा, वो goods के supply में, मैं, okay, what's, वो unit consider नहीं करोगा, जो unit, I repeat, जो unit का registration ही नहीं लिया गया है, उत्रा खंड में मैं liquor supply कर रहा था? Yes or no? तो उत्रा खंड में liquor supply कर रहा था? तुमाह में ने registration? लिया ही नहीं, तो जब मैं, 20 lakhs of 40 lakhs limit decide करोगा, तो मैं वो unit consider नहीं करोगा, I repeat, वो unit consider नहीं करोगा, जहां मैंने registration ले नहीं है, सबझवाएं क्या? मैंने registration के तान लिया थी नहीं, उत्रा खंड में क्यों नहीं लिया? No, exclusive 23 लग गया? Yes or no? तो वहां जहां मैंने, वो मेरे 40 lakhs के limit में consider नहीं होगा, क्यों नहीं consider होगा? अब में reason बताता हो, बहाएं से सुनो, Lawyer कहता है, क्या था? कि अगर उत्रा खंड में लिकन नहीं होता, पूर item होता, तो उत्रा खंड के वज़ेसे मेरी limit 20 हो जाती, क्यों 20 हो जाती उत्रा खंड के वज़ेसे? क्योंकि कोई भी 8 state में, I repeat, कोई भी 8 state में, आपकी limit 10 है या 20 है, तो पूरा आपका अग्रिगेट 10 है या 20 पे आजाता, क्योंकि उत्रा खंड के वज़ेसे, मुझे साह ज़ेस्टेशन लेना पड़ता, और उसको लिमिट के तना लग जाता? 20. यह बिल्कुल CL ज़ेसा है, एक जगा CL तो सब जगा CL, CL मतलब? यह बिल्कुल के लिए जान पूरी जान के से लेती? जान पूरी होती विटा, अधियो जुरी नहीं रेती? जाओकर बेखा जाए तो यह बिल्कुल CLS है, अगर तुम्हारा महराच पे में कुन गुट सप्लाय कर रह हो, और उत्राखंँ बेखर गुट सप्लाय कर रह हो, और उत्राखंँ में लिमिट 20ank है, तो अगर अगर विए ठीशट पुछ नहीं है, तो वहां होँ जान पता रिखिश्ट्रेशन लिया, पुम्हाराच प्रण प्रूरारा सब्स्तरिश्ट्रु कर रहां है, तो सभी जगर लिमिट 20 लाग हो जाए तो फिर मुझे जहां तक है महाराष्ट में 40 लाग का लिमिट रहेगा क्योंकि उत्तरा खंड का इंपक्त महाराष्ट रुपे नहीं आएगा इसलिए मैंने एंसर दिया है कि अगर वह उन्ली फट्लाइब गूट से तो उसको कितना लिमिट मिलेगा 40 लाग का लिमिट मिलेगा और 40 लाग की लिमिट में वो यहां पर जो है ऑके एक्जम्शन ले सकता है तो उसका टोटल हाँ हमारा एंसर को ले जाता है इसमें इसकी टोटल कितनी आ रहे है 20 लाग 50 दाउसर जो 40 लाग से नीचे है तो क्या इसको यहां पर रिजिस्ट्रेशन लेने की कोई जरुवत है क्या नहीं ओके चलो यह पॉइंट हो रहा क्रिटिकल पॉइंट है वह फक्ता है कि आपको 100 परसें नहीं समझाओ और जितना में आप यह स्टेज पर और कि ऐसा ही समझो जितना में समझा रहा हो उतना पुझय मिलेगा और आपके पास इतना सा पॉइंत के लिए दो-तीन गंतरे डालना यासकी पोईंट सिंपल है पर समझने के लिए दो-तिन गंतरे डालना बहुत बढ़ी वीह की ब्योगी बस इतना इससमझा में लिए पुझय मिलेगा जितना समझा उसके पेस ठीक है बाइजिज के नुट इंगेजिन दोवसल कम रिटेल त्रडिंग फिनांशील इंट ना ज इस था किया ग्रोड यूज सपनेशें किया किया और उसको आप रजिस्टेशन लेना जरूवी हो जायेगा Now next, Rishabh third number देखो, Rishabh enterprises is engaged in trading of taxable goods on his own account, also acting as an agent of Mr. Rishibh, his turnover in a financial year 20XXY by 12X on his own account and 9X on the VIAGO principal, both turnover are क्या interest rates अपला है? अब देखो, जहां तक समझना कि agent के case में एक explanation है, section 22 में, कि अगर agent अपना भी turn-or कर रहा है, किसका? अपना turn-or कर रहा है, और किसका? तो अपना turn-or प्लस का? प्रिंसिपल का turn-or भी उसके turn-or में add किया जाए, और calculating aggregate turn-or अब इसमें आपके knowledge के लिए बतादो, सभी देन रहा ह agent यह nature का है, जो खुद का invoice देता है, कमान, agent अगर यह nature का है, कि जो खुद का invoice देता है, जो सेक्शन 24 में प्लस का registration है, लेकिन अगर agent खुद का invoice नहीं दे रहा है, तो उसको threshold दे लिआता है, तो यह देखोर में भी लाग, और श्री कर देखोर, लेकिन जो अपना threshold का के रह दोनों का टरनोर कंसिदार करे रहे हैं, is it clear? Okay. अगर एजन खुद का इन्वाइस दे रहा है तो, कम का इसार एजिस्ट्रेशन? समझनायागा? और अगर खुद का इन्वाइस नहीं दे रहा है, तो वो गिश्में थेश्वल मिलेगा, पर थेश्वल में? अगर जब निकाले जाएगा, तो क्या सिट और एजन का इन्वाइजाएगा या पिंसिपल का भी लिया जाएगा, ठीके? Next. 4. रिश्व एजिस्ट्रेशन साथ एजिस्ट्रेशन का इन्वाइड विदिन उत्राखन on a popular electronic commerce platform, वास तो कंपटू साथ टू मिलिस्ट्राग। लिटेशन का इन ओन्वाइड वदिस्ट्रेशन कांट। आनिया जब टाएज जास्ट्रेशन का इन्वाइड किग्वाइड एज सट्राखन दू का इन्वाइड प्याजएं युपाइड ओनि उत्र इन्न मन्तव पेप, त्युक्य मास्ट में तो इसका टन और ही क्रॉस हो गया था, और येस और नो, और कि इन्न मन्तव पेप, सिंद इन्न एनास्ट बादन जेस्टी लॉग, यान ही सप्लाइ गूर्स तूर्व इवास्तु स्टूर्ड भी आप दादू यहा पे, इस बार अमेंडमेंट दी हो गी है, मुझे बढ़ा था था तरन और कितना था? 7,000,000 था, क्या वो अनरजिष्टर रह सकता था? Yes or no, वो तो लाइबल कब वा? March में लाइबल वा, तो अनरजिष्टर रह सकता था? अब आपको बचा दो, Section 24 में यह इस बार अमेंडमेंट है, आपके लिए भी एड किया गया है, तो जिन्होंने लास एक्जाम दी थी उसमें नहीं था पर अब यह एक्जाम से यह अप्लिकेबल करवा गया है, तो यह मैं आपको यह बता दू, अब यह जो चीज है, याद रखो, ऐसा है कि अगर कोई supplier, ECO के थूप्लाय कर रहा है, किसको? रिसिपियन को, और वो ECO, I repeat, वो ECO, Section 52 का ECO, Section 52 का ECO मतलब? TCS करेंगा, मतलब 9-5 नहीं, 9-5 नहीं, वो ECO, मतलब 9-5 चोड़के, जब भी कोई, तुम Amazon से सप्लाय करो, Clipcard से सप्लाय करो, Service सप्लाय करो, वो सब किसमें आते है, TCS में, यह सबली में आया है, तो जो भी कुछ तुम ECO के थूप्लाय करो के, जो TCS करेंगा, तो Section 24 कहता ह Supplier को Compulsory Registration लेना पड़ेगा, I repeat, किसको, Compulsory Registration का मतलब क्या है, मतलब आपको Threshold ही मिलेगा, यहने अग मैं इसका एक चोड़ा सा एक्जांपल लेता हूँ, और मैंने रेगुलर क्लास में भी दिया था, शायद यह एक्जांपल से आपको याद आजाए, मेरी यह कजीन अगरी यह एक्जांपल लेता हूँ, मेरी एक कजिन थी जो सारी बेचती थी, और के शोकियाना यह बिजनेस करती है, कुछ हाद आ रहे है, और के शोकियाना वो सारी बेच लही है, और यह बिजनेस कर रही है, अब वो सारी तो उसका तर्वार मुश्किल से 2-3 लाग करती है, जो अपना वो सारी बेच जो अपना सारी सेल कर रहे है, तो अज भी है, तो उसमें नोटिफिकेशन आया है, तर मेही बता दूं, और यह आमेंइमेंड्मेंट तड़के जाना इसके पर कॉश्न आ सकता है, पहले सा था कि अगर आप ऊस्यों के थ्रू कोई भी गू करें आप तो आप इस यो कि थू कोई भी गूज बेच रहे जो सक्षिन फिफ्टीटू की टीसेश में आता है तो सप्लार को अधिया था मतलब उसका टैनल मेरे कजिन का जो दो तील आता टैनल मैंने उसका जीस्टेशन कर रहा है क्योंकि किसके थू सप्लाइगा इसी हो कि और इवन कंपोजिशन लेगी नहीं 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 पड़ा है तो इसे केस में उसका यहां पर तो उसको रजिस्टेशन करो रहा पड़ा क्योंकि नगे विजनेसमें और आजकाल कौन्स्यूमर का प्रिफरंस्ट प्लैफ़र्म हो चुका है आप देखो आप Amazon से, okay, आपकी 50, minimum 50% purchase तो Amazon से बजाती है। मार्केट में जाते हो कभी शोकी आना। समझाया है क्या? शोकी आना, otherwise, okay, 50% purchase तो consumer की, और मेरी तो 80% है। टाइम ही मिलता है, class है। पर जहाँ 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 है। तो अब ही सारे जो छोटी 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 रिटे लगवाले थे, इनकी रिक्वेस्ट थी फाइनस मिस्टर की पायाँ कि हमारे टनोर जाता नहीं है। पांच लाग, साथ लाग, बस लाग का पैम हो रहे है। पर हमको यह प्लाटफरम पर आना जरूरी हो गया। क्योंकि अम नहीं आएगे तो हम तो खतम हो जाएंगे। यह सर्नो तो हमें को अब इस्यो के प्लाटफरम पर आना आमको ज़दूरी है। लेकिन वह यह कहता है कि अगर हम इस्यो के प्लाटफरम पर आगा है आप कंपर सरी कर रहे हो तो गवर्मेंट ने इस बार एक अमेंटमेंट लगी। और गवर्मेंट ने कहा कि जो यहां पर छोटा बिजनसमैन है और अगर कोई सप्लाइर बूट्स है और उसका तैम आप फेशोर के नीचे है। पिर उसका प्लाइर टेशोर के इंचे में भी 10 लाग 20 लाग या 40 लाग तो वह इस्यो के थूट्सप्लाइप कर सकता है विदाओर रजिस्ट्रेशन सबज में आ रहा है विदाओर रजिस्ट्रेशन उसके ओपर जी स्ट नहीं आएगा तो ये clause को उन्होंने exception लाया और अब वो SEO की थूरू supply कर सकता है वो Amazon पर supply कर सकता without registration उसको अपना पूरा threshold मिलेगा 40 लाग 20 लाग जो भी उसका threshold है तब तक वो GSTD नहीं देगा उसके बाद ही GST देगा Yes or no? लेकिन conditions डाली होगी है अगर amendments बढ़ी होगी तो मैंने पढ़ा हुए conditions, पहली condition ये जो SEO रजिस्टर होगा ये इसका कोई इंटर स्टेट सप्लाइ नहीं होना चाहिए दूसरा, इस्तियों ने भी इसका सप्लाइस्टिप स्टेट में करना चाहिए इसका सप्लाइस दूसरे स्टेट में नहीं जाता है जा सकता है, तो रूँ क्या? इस्यों नेक्स, इसके पास PAN होना जोनदी है नेक्स, इसके ये जो है common portal पे अपना PAN और अपना state detail और address देगा और common portal से registration नहीं लेगा एक enrollment number लेगा I repeat the word क्या enrollment number लेगा और वो enrollment number issue को देगा कि यह मेरा enrollment number है मेरा, यहाँ पर TCS work out है I am not ready to take for GST और इनके enrollment number पे issue की यह जिम्मेदारी है कि इनका supply वो block तरह सम्स्टेट में other state में इनको supply allowed? नहीं, यह समझ में आया है यह interstate supply नहीं कर सकते है तो कब तर जब तर थे शोल है तो यहाँ सवाल क्या कुछ आगया यह amendment पे सवाल है अगर यह सवाल आपको सवल में आता है तो in the month of February मेरा timer साप लागी था मैं unregistered था क्या मैं in the month of February VCO की तरू supply कर सकता हो? हाँ, कर सकता हो और मैं unregistered भी रख सकता हो लेकिन आपको वो सारी condition लेर करनी पड़ेगी और लिखनी पड़ेगी कौन सी condition की interstate supply allowed नहीं है PAN होना जल रही है और के वो PAN और डीटेल आड्रेस common portal पर देके क्या लेगा enrollment number लेगा enrollment number issue को provide करेगा और issue इसकी detail inform GSTR 8 में देगा statement में देगा यह इस बार का theoretical question learn करके जाना समझ नाया क्या चलिए Now next, यहाँ पे question number 5 Apart from the other, Rishav Enterprises is also engaged in the business of buying and selling of shares on his own account from secondary markets and its income from this activity assessed as a business income under the income tax Act 1961 during the year, total sales from the sale of share 90 lakhs इसको registration लेना पड़ेगा के नहीं क्यों नहीं लेना पड़ेगा क्योंकि sale of shares यह securities है securities ना goods में आती है ना service में आती है इसलिए question of GST does not arrest वो कोई taxable supply कर ही नहीं रहा है अगर और taxable supply नहीं कर रहा है तो no need to take क्या registration चलिए उसके बार में 6th number इस aggregate turn-out of ratio businesses in the state of Maharashtra exceeds 20 lakhs और उसका turnover exceeds 20 lakhs 25th March को और आप्राइस पर registration कव 19th March और आद तो पर सब्सक्रीट नहीं क्या 29th March इसमें उसने 30 अपने अपने कर दिया क्या 30 अपने आख रसी भी आगी 29th March को यह स्टेमाइन effective date of registration क्या होगा effective date of registration अगर आपने 30 दीन में अपलाय कर दिया, और अगर आपने 30 दीन में अपलाय कर दिया, और क्या रिजिस्ट्रशन, तो what is the effective date of registration? देट और ने बिकम लादर, तो कब लादर वहा था जो तो? 25th March को, 25th March is the effective date of registration. मुझे एक बताओ, what would be your answer if Rishad Outervisor submit the application for registration on 27th April? एक मिनट, लाइवल कब वाजा? 25th March को, मासे तीज दिन के अंदर application जाना चाहिए अगर application 27th April को गया थो more than 30 days, more than 30 days का मतलब? अब उसकी effective date, 25th March नहीं होगी इस दिन RC आईए, what is the RC date? 29th of April और उस दिन आया ना, granted registration certificate sorry, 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 second case में है ना तो date की आईगी बताओ? तो date की आईगी बताओ, date में, answer देख लेक बाद, साथ साथ ना 3rd, what would be your answer if it applied for registration on GST portal but means to submit the details of its bank account tax consultant advised that prior permission of bank details in mandatory to obtain registration examine whether the advice of Rishabh Intervise tax guy is correct यह वाला पॉइंट अगे रिए यह एक अच्छी अजस्मेंट जो एक्जाम में पुछा जा सकता है इस बार जो है 23 में अमेंड मेंड में सबसे बहुत जब आप RG01 में रजिस्ट्रेशन के लिए अपलाय करते हो तो उसमें आपको बैंक डिटल्स देनी करती है पर यह पंडिटल्स देनी नहीं है law यह कहता है rule 10 यह कहता है rule 10 यह कहता है आपका registration without bank detail भी हो सकता है आपका registration without bank detail भी हो सकता है इसलिए consultant ने जो advice दिया bank detail की भी ना registration नहीं होगा it is a wrong advice okay advice is not correct in law okay registration can be obtained without bank details but rule 10 says okay bank details must be given amendment within 30 days पर यह 45 days था और कितना हो गया within 30 days और date of filing GSTR 1 वीचेवरी आज़िए मतलब तुम registration ले लेकिन you must have to give the bank details okay यहाँ पे earlier of 30 days from the registration और date of filing GSTR 1 वीचेवरी उसके पहले आपको bank details देनी पड़ेगी कॉस्टन आने के पूरे पूरे चांसे हैं और कि यह adjustment अच्छे से पढ़के जाना है आपको तुम नवीचेवरी निवीचेवरी निवाए प्ड़ेगी तुम सक्टराओ प्रेट्राओ टेक्ष्ट कांसे में नेना है कि यह जाए अच्छेवरी तूर बढ़े नवीचे अच्छीन उसके पढ़ेगी नेना है तो, cancellation of registration, लिकलो साहिग में, लेंग करके जाना है, cancellation of registration, institute का फेरीट अरिया, सिक्ष्षिन 29, और कि सिफ situation लेंग करना, प्रोसीजर नहीं, उसमें की प्रोसीजर ठीजर नहीं, situation लेंग करना, एक होता है, सुमोटो cancellation, सुमोटो मतलब भुच से, और खुद से, तो खुद से आप कैंसutta कर सकते हो जब business आप पे छोड़ रहा हूँ, जिसमें एक situation है कि अगर आपने normal return, continuous period 6 months नहीं दिया, तो officer आपका registration cancels कर सकता है, ताकि भी बहुत सारी situation है, खेक है, उसमें कि एक situation है, वो सारी situation रिंगर के जाना मैं पहले ही कहरा हूँ, और कि उसमें कि कोई भी situation पे आपको सवाव कुछा जाए रखता है, EPS discuss all the situation also, बाकी सारी situation आपको लिखना है, also discuss the circumstances where registration is liable to be cancelled by a proper officer otherwise than by his own motion also, उसमें आजाएगा, अगर 28 की सारी situation में आजाएगा, Now 8 number लेड़ो, what would be your answer in given case 7 above, if Rishabh improvise is applied for revocation of cancellation of registration, the order for revocation of cancellation of registration was passed, ये revocation क्या होता है, सभेज लो, आप two-wheeler चला रहे हो, और वो two-wheeler में आपके जो RCA गादी की, या आपका लाइसने जट कर लिया गया, और वो ऑफिसर दे ही नहीं रहा, वो बलका आप जट, मैं क्या दूंगा ये, तुम क्या करोगा, तो ऐसा बोला है, जा, लेकिजा, जा, आपकी जा, नहीं जा, ऐसा बोलोगा, कि हुआर जट कर दे, अजट समूप जिनÝा वापास कर दे, इसको कहते है, रीवो केशिंफर वापस कर, कुछ जए, यहा कुछ जए, नहीं लेका है, और रेवो केशिंफा उतल पीडस है, ऴापस कर दे, गया दो ह रो मारा जो RCA तुमने चंसल किया है, प्र एक्ञांपल तुम्हें तुम्हें directly र作 sa गते हैं। रुहुआपकशीन से के रसी तुम्हें तुम्हें रूज कर दो गलता हैं। तो धुम्हें रूजीसिटरेशंगी एक रियुटरी सुहें री रफ हीुट्टरी रीटर्न कघा हैं। क्योंकि एक बार तुमारी RC नियन और भॉस तो इतना सिम्पल नही एंडिया है नियन झाल पर किरेंगना है सेम नाम पे सेम प्रोप्राइटी कंसं पर एक मेरा क्लायंट है उसकी रिए उसकी RC कैचल भी गभी डिए ब्याद नहीं नहीं रिए खाहिन नहीं किया और cancel हो रहा तो revocation के लिए अपलाए करें समझ में आया तो अभी क्या किया इन्होंने revocation का yes, cancel हो तो आपको revocation के लिए मिलता है और revocation की amendment की time limit बढ़ा दिया अभी revocation और cancellation में इन्होंने time limit क्या किया गटा 90 days पहले कितना था? 30 days 90 days में आप अपलाए करोगे पौर क्या? revocation which is extendable to क्या? 90 days इन्होंने करके जाना और आपका revocation होता है अगर आपने सारे all returns due जो थे जो नहीं दिये थे अगर वो return पाइल कर देते हो तो आपका revocation हो जाएगा ये एक question ऐसा बनाया है कि मैंने सारे section को touch किया है section 22, 23, 24 yes or no उसके बाद में 28 एन्हें cancellation 25 तो procedure है सर्वो पोसीजर कितना परना? वो आदार भबाबर होता है वो आदार authentication और वो registration 15 दिन में भाई साव चाहाँ देख लेने का? और अभी क्या है आपको तो अच्छा काता बीच में टाइम है अरे हाया ना ये मैं जस अच्छा काता तरह मैं तो उसको अच्छे से कर लो एक बार आदार तो कहा तो बहुत सिंपल है और आदार में सच में गो कि आपको question क्या है का पता है गया कि कौन से केसे में आगर अथेंटिकेशन नहीं रहा है ठीक है प्रोसीजर की पीछे जादा टाइम मत करना सेक्शन 28-29 की भी प्रोसीजर की पीछे जादा टाइम अपना मत रहा है ठीक है specific file लेना बात है चलो ठीक है यहाँ पर यह हमारा chapter खत्म हुआ सुरी यह इतना ही है तक है और है क्या हाँ क्वेशन 20 है क्वेशन 20 है यह क्वेशन अच्छी से पुछते जाना मुले लगता है आपके अपर इसके इसमें सवाल पुछा जाए जाए casual taxable person or NITP मैंने यह बहुत अच्छा 45 मिनट्स मैंने अपने रिविजन में पढ़ा हुआ है RR रिविजन में CTP and NITP यह concept क्या होता है अगर इसने नहीं देखा है तो आप जुरूव देखिएगा बहुत अच्छा रिविजन है तो जहाँद देखा जाए तो CTP and NITP casual taxable person मतलब simple way में exam में मत लिखना पर simple way में बन जारे बन जारे मतलब आप other state में जारे हो जहाँ आपका कोई भी address नहीं है और वहाँ जाके exhibition में stall लगा रहे हो रास्ते पे stall लगा रहे हो या कोई भी ऐसी place जो permanent place नहीं है और वहाँ जाके goods or service का supply कर रहे हो देखो वह simple question है करके जाना इस बार CTP और NITP पे question पुछे जा सकते है और NITP मतलब वाह non resident taxable person मतलब क्या मतलब बहार के country से लोग यहाँ पर business कर रहे है जिसका कोई fix place or business नहीं fix place or business नहीं जैसे Nepal से कोई आया sweater लेके Jackets लेके और roadside shop लगा रहा है जिसका कोई fix place or business नहीं है उसको कहता है NRTP तो देखो अब क्या answer the following question with respect to casual taxable person and क्या दूसरा NRTP CTP and NRTP भाई रटा मानना definition of क्या CTP and definition of क्लिको आप रटा CTP or NRTP CTP casual taxable person means who occasionally कभी कभी मेरे दिल में okay who occasionally undertakes the transaction involving supply of goods or service in the course of business as a principal agent in a state where he has no fixed place of business NRTP occasionally undertakes the transaction involving supply of goods or services where a principal agent other capacity who has no fixed place of business or residency in kya area second question करना चाहिए आपने non taxable supply नहीं करना चाहिए आपने issue supply service का नहीं करना चाहिए अगने इस्योच आपने इस्योच आपने बाहिज साहव, घर आप कोई इसमें बैठा वो गवारी में चाहिए, लास्क आप CTPDNRTP को पोजिशन ले ही नहीं है, भाई साहव, अगर आप कोई इसमें बटा होगा तो CTPDNRTP कमपसरी रीजिस्टरीयों के नहीं हो भी है, समझ आरहा हैं, और उनको फिर रीग पोजिशन स तो अगर आप भूच के दूँगा, ठीक है, CTP और NRTP जो है न, यहां पे 5 days before the commencement of business, registration करना चाहिए, उसके बाद में, is PAN is being mandatory for registration of CTP, yes, CTP के लिए PAN ज़रूरी है, NRTP के लिए PAN नहीं, बहुत इंपोर्टन, NRTP के लिए PAN नहीं होता है, पास्पोर्ड होता है, और नेपाल तो उसके लिए क्या होता है, पास्पोर्ण, तो उसके लिए क्या होता है, पास्पोर्ण, what is the validity period of registration certificate issued under CTP, कितना, बहुत 90 days लिखोगे तो गलत हो जाएक, time period has applied in the application, okay, but maximum 90 days, extendable for 490 days, उसके बाद में, can the validity of registration certificate issued to CTP or NRB be extended, yes, further 90 days, if yes, what is the period of extension, बाई साभी exam का question है, अगर ऐसे questions आये, तो marks, नहीं स्कॉर्ण, तो जिए CTP, NRB रह गया तो वो भी गवर कर लिया, बाकी registration में थेह रही है, इतना बैटिंग कर्सों को कर ले न, सबसे पहले पता हो क्या, 22, 23, 24 की, जितनी भी case study, aggregate 10 और पर, जितने भी case study or questions आपके questionnaire में दिया है, उतने अच्छे से करके जाना, CTP or NRB and cancellation, बास, इसके ज़गा, इससे ज़गा, इस चाप्टर को time नहीं देता है, ठीक है, चलो, in this way we have completed this chapter, ख्या, रही स्टिश्य, अरे आपको बनीफिट हो रहे न, कि नहीं हो रहे, हाँ, याद आ रहे, आ रहे, आ रहे, आ रहे, आईसा, नहीं, यह स्वाम अगरिव मैं बचा के इसलिए रखा है, तो क्या होगा, कि अभी खाना का अगे, फिर हल्की हल्की नहीं दाएगी, खाना, खाना है, भाना होगा, खाना है, भाना हैना, फिर त wipes कंटिईटी में ले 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 ले, बिदाएग लंच चलते हैagua, तई काम करते हैं, हम लंच नहीं करेंगे, दस मिरख लेलेंगे, दो स्वाध हो बजे, और फिर पुर कंट्ईटी में आज गरेलेंगे, ठीक है. अब वो तुझे लेता है वो तो यहां पर मेरे कासे तीन-चार बार उद्ली खाकर आगे होगे अब नेक्स अप्र कॉन वा लेना इनोस लेलो ने प्लेस तो यहां पर हम बाद मेलेगे तो यहां जो यहां पर हो यहां परिख प्लेसे तीन को तो यहां अब बाद में आगे शे को अब टो ने तो यहां अब पर आगे चलिए आज़े नेक्स चाप्रे पर टाक्स इन्वाइस टाक्स इन्वाइस पैजा पॉस्चन नम्र 21 अगेन एवी चाप्र चोड़ना मत तूस्ट्रे यह कुछ नगदाते नहीं हैं पॉस्ट्रेंट के लिए आप पर्टें आप परते एंद्ग में रहते हैं जादा क्वेशन रजिस्ट्रेशन और इन्वाइस पर कुछें। पर वो क्या रहा हुना कि जब तक राइट व्यू नहीं मिलता है, राइट एक्षन नहीं होती है। तो यह होना बाप जरूरी है। ठीक है। तो यहां पर क्वेशन नुबर 21 एक जसमें। रहा हुना कि पर अग्षन नहीं कि जाओ। आप बादावन आजाओ, यहां पर, शक्ति लिमित्टर्स अप्लाए, एंगेजिन पर अजोड़ सर्विशें इन पुने, महराष्ट्र, some of the goods sold by it exam whereas some are kya tax kata you are required to answer the following question so no no forget me sir Shakti Limited enter into a contract with Suvej Enterprises surat for supplier goods and delivery shall be made on or before kya 31st October goods were removed from the factory at Pune on 11th October as per agreement the goods were to be delivered on or before 31st October Suvej Enterprises has received the goods on 14th October 14th October goes ko mela determine time of issue of invoice यह आपके लिए बहुत इसी है, टाइम आप सप्लाय की चाप्टर में भी देखाता है, अगर आपको याद होगा तो सप्लाय गुड्स में आपका इन्वाइस कप्तक इसु होना चाहिए, अगर गुड्स में मोमेंट है, तो क्या कप्तक अनौर बिफोर डेट आप रिमॉल प अगर दिया था हमने, तो 11th October को रिमॉल है, बाकी सब देट पालतु है, देट आप कांट्राक्ट, कर मिला, कर नहीं मिला, पालतु है, बच हमको एक ही डेट छिए, देट आप क्या रिमॉल, तो इन्वाइस आल बिफोर क्या, 11th October, एंसर देखो सही है क्या, 11th October के पहले चाहिए, चाहँ, next, second, Shakti Limited is supplying taxable goods to Suraj enterprises, taxable goods supply कर रहा है, it submit the account of total supplies made during 2 months period, on 25th of alternate month, ठीक है, do Shakti Limited how to issue invoice each time, dispatching the goods, ये एक नए adjustment है, अब देखो, मैंने आपको ये पढ़ाया था invoice chapter में, continuous supply of goods, याद आपको मैंने बताया था, paper वाला, दूर वाला, दूर दूर वाला, दूर एक् कुछ बिजनेस का नेचर ऐसा होता है, कि यहाँ पर उसका इन्वाइस हर रिमोल पर देना पॉसिबल नहीं हो, जैसे ग्यास, ग्यास गुट्स, ग्यास गुट्स, तो वो जो है, वो अप्लाइब गुट्स माना जाएगा, जैसे दू दूर दूर अग्जापल दो, वो ऐसा करके जाना है, continuous supply of goods and continuous supply of services, यह दो definition आपको क्या, लन करके जाना है, और इसके invoice के impact भी लन करता है, इस बार 99% chances है, इस पर question आ सकता है, और मेरा 2017 से, स्पेशली जब से GST आया, जब भी मैंने 99 का, तो वो 100 वा, एक अभी बार ऐसा हुआ कि नहीं पूछा, मैं असले बढ़ रहा हूँ कि अभी तर continuous supply of goods और service पे questions नहीं आए, और एक question तो ऐसा होता है, कि जो एक या दो questions ऐसे होते है, यह कोई adjustment ऐसी होती है, कि जो आज तक नह पूछा, वो आज पूछी है, तो इसके inverse mechanism भी पढ़ के जाना, अगर आपका, दुन्दम में difference क्या है, continuous supply of goods में ऐसी कोई time period नहीं दिया, आपका contract चार दिन का, पांच दिन का, continuous or recurrent basis पे हो सकता है, जिसमें आप goods supply कर रहा है, under the contract, जिसमें जो payment है, वो payment periodical है, service में बढ़ है 3 months, आपका continuous supply of service तभी बुला जाएगा, जब contract क्या है, 3 months or more है, जिसमें recipient आपको periodical payment कर रहा है, यह लन करके जाना definition, तो उसको continuous supply of service कहे लिए, इस case में continuous supply of goods है, law यह कहता है कि continuous supply of goods के case में, remote पे आप invoice दे नहीं सकते, तो जिस दिन statement बनता है, successive statement, या successive payment, whichever is अल, उस दिन या उसके पहले आप invoice बनाना चाहिए, तो जैसे दूद वाला आपको monthly statement बना के लाएगा, इस दिन दो लिटर दिया, इस दिन पांच लिटर दिया, इस दिन नहीं थे, इस दिन बाह गए थे, रहा है ना, तो जो statement बना के लाएगा, या जो आपका gap की pipeline है, और कि उसका जो monthly कित उसके अकांट के लिटर चाहिए, इस देम बाह थे, थे, इस दूद नहीं पड़ेगा, पहले आप definition लिकोंगे, इनवाइफ कर देना चाहिए, लीगल पोईजन लिकोंगे, और उसके बाद में काहोगे, इस दिस्पेच के लगए नहीं होगा, और कि जो उसका statement की date है, क्या स्टेट्मेंट की देट है 25 तो अल्टनेट मंत उस तक वो और विपोर देट इन्वाइज देगा उसके बाद में एक्ष्ट यहां पे थर्ड ऑन ट्वेंटित में शक्ति निमिटर एसंग प्रास्मिटर फॉर एग्जिबिशन अट्सा तरह और सेल और रिटन बेसिस पे एक कैसे देट में झाल सबस्ट कि है कि आपको याद होगा कि मैने यह घंपल दिया यता गायों कि मैं мои और मेरे वीप मेरे निप्लेस पर पूराना सारी वाला है से क्दा ओकश्ति कि और कि इह एक प्राना रिटन पवाला ता है और यहां पे जो गठड़ा होगा और क्या ःतक कि पसंद आया तो ठीक तो मैंने एक्जामपल में आपको कहा था कि एक सारी दो सरी ऐसे क्या गठा हो गया और सबके सब पसंद आ गई नहीं तो रिटर्ण बेसिस तो ऐसे सिचुएशन में जब आप सप्लाय करते हो और अपरोल और क्या रिटर्ण बेसिस तो जब रिमोल आते हैं नहीं बनता है लॉय कहता है कि इन्वाइब जो बनेगा वें एक्सेप्टर्ट गिवन बाइब क्या बाइर बाइर जब एक्सेप्टर्ट देगा उस उसमें बनाना पड़ेगा ठीक है यह अच्छा के स्टडिय पड़के जाना अब यह दखो वो क्या क्या थे द्रहां से देखना कैशली और यह लिगकर भी देखलाना बहुँ अच्छा के स्टडियो ट्वेंट में शक्ति रिमिटर्स थें 500 उनिट्स प्नास मिटर्स में एगा धिन्थ में ठीक है उन्य Humans ऑनइ आप्लिन नाहीड्स प्ना थें बने थें वह अल्युनी अंध्वलम््न रिमिटर्स थें एक अन्युन नाहीं गया है का आपको क्या है करें तो, बन्विटी सोफ़िटी तो रपस आगे तो फिर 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 खितमें नहीं आई? 50. तो छे मेने में 50 नहीं है और कि अब क्या करोंगे? 50 का रुबाइस बना लोगे. बई साफ, परखें तो ये देखो कि ये जदेखो कि ये बन 50 ये 6 मंस में आया की नहीं है तो जिस दिन 6 months कम लेगे जाएगे तरह में इवाइस बनाना है तो इसका क्या होगा, उसकी क्या बनती है, उसकी क्रडिट नॉट बनती है, चलो, उसके बाद में, इसके बनेगा उसके बनेगा, उसके बाद में, शक्ति लिटर प्राइट प्राइट बनेगा इसके माइच्ट आपको आसान है, उसके बाद में, जून, determine that issue of invoice, service अबेटा, service में invoice का भी इस होता है, बताओ, अरे बोलो, service में invoice का भी इस होता है, okay, अगर within 30 days, या क्या, 45 days, okay, within 30 days या, 45 days, तो ये बताओ, इसने service का भी दिया है, 5 जून को दिया है, तो 5 जून से 30 days में, और banking sector होगा तो, 45 days में invoice issue हो जाना चाहिए, now, next, 5th question, अच्छा question, start करना, शक्ती लिमिटर प्रोइट्स, continuous supply of क्या, service, what do you mean by continuous supply of service, जिसका contract period 3 months से जादा है, और recipient periodically pay कर ला है, तो इसमें, continuous supply of service में, अगर ये concept नहीं समझा होगा, फिर से 2 मिट में समझा देता हो, अगर आपका contract 3 मेने से जादा है service का, और contract में recipient आपको कब देगा, उसकी due date available है, example, rent agreement, मेरा 11 मेने का बना है, rent agreement मेरा 11 मेने का बना है, मतलब 3 मेने से जादा है, continuous supply हुआ, लेकिन agreement में clear लिखा हुआ है, कि recipient मुझे हर मेने के 10 तारिक तक rent दे देगा, तो क्या due date fix है, अरे, yes or no, तो अगर आपके continuous supply of service में, recipient आपको पैसा कब देगा, वो अगर due date fix है, तो invoice for supply of service एने rent should be issued on or before due date, यह समझ मैं है, on or before due date, अगर आपके contract में due date होगी, तो, दूसरे, अगर मेरे contract में due date नहीं है, समझ लो मैं 6 मेने का बैच ले रहा हू, मैंने चलने वाला है, और इसमें मैंने आपको installment facility दिये, पर इसके due date नहीं है, मैंने आपको का कि भई, आपको इतीन installment रहेगी, पहले आपको देना पड़ेगा, आपको देना पड़ेगा, और एक class कतम हने के बात देना पड़ेगा, पर जिसकी कोई भी due date already fits नहीं है, तो, अगर आपका supply continuous contract है, तीन मैने से जादा है, और आपके contract में due date fits नहीं है, तो जिस दिन payment आएगा, जिस दिन payment आएगा, ये student मुझे जो payment दे रहा है, एक मैने में दे रहा है, ये दोसरे मैने में दे रहा है, ये तिसरे मैने में दे रहा है, तो जब-जब जिसका payment आएगा, on a before, आपको invoice देना पड़ेगा, समझ मैं है, और तीतरा, तीतरा, अगर आ तो मैंने अगर अपने कॉंट्रेक में इवन फिक्स की होगे, तो सामने वाला मुझे पेमिंट करे या ना करे, जैसे ही इवन कम्पलीट होगा, मुझे इंवाइस इशू करना पढ़ेगा, पुछ यागा रहा है, रक्ता मार के जाना इस बार पॉष्ण आने के पूरे पूरे चांस था, या ना करे याग। इवन सब्सक्ष्ट आफ आप यदिए, विक्स में तो स्क्सी में इस ना करना होगे, तो सार्भी अपने स्क्सिटिकोंस ना करें देख देख देख, दो तो क्या गते हैं, छटी इम इस स्क्ष्ट करा अवेक्ट आफ। रपहगा रेमितिए, date of commencement of continuous supply of service 110 date of completion of 30, 31 date of receipt of payment by Mr. Lakhan per family 33 determine the time of issue of invoice as per the procedure of GST Act in following circumstances if no due date of payment is agreed upon that way under the contract यह तब due date अगर अगरी नही है तो जुदिन पैमें दिला अरे आया न ए अगरी न आगरी न गर् gubernator अगरी जुदिन न पैमें एगरी खिल अगरी तो जूरा जूरा न को सिर न यहीक़ पैमें पैमें मैं डेको अन्सर म्रॉन पैमार को आंगरी अगरी आगी क्या है था, जूरा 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 कुदिन पैमें बपोर 38th March, correct फेयमें पेंट हैं फेयो ने करप देख पिम्या है पी यदि स्रेच मुला है को lastig महता हुड़ कियो मार्च चलो यह सब्सक्राइब उसके बाद में तो अगर आपने सर्वीस काउट्रेक्ट लिया और कुछ सर्वीस देने के बाद भी तो जितनी सर्वीस आपने दिया है उतना इंवाइस आपको देना पढ़ेगा तो इसने कितने सर्वीस दिया? 10 देस तो प्रपोर्शने 10 देस का कितना होता है? 10,000 तो 10,000 का इनवाइस देना पढ़ेगा दन उसके बाद में 11 मतलब किए effective date? 12th August. You are required to advise shakti limited as to what is the effective date of registration in its case. What is the effective date of registration? 12th August. Okay. It has also sought your advice regarding to issue of revised tax invoice. चलो, यह भी एस्पिकर हो गया. Revised tax invoice, concept क्या है? भाइस साब, revised tax invoice उसा मतले ना कि original invoice पार केंड़ा इंवाइस? GST में इसको revised tax invoice नहीं कहते है. GST में revised tax invoice के इसको कहते है कि जिस बिन से आप लाइबल होए, till the date of RC. Till the date of RC. क्योंकि आपके बाद GST तो था नहीं. तो कब से लाइबल होए? क्यों से और RC की रेट का है? स्निक सटेट. इसके भिश में आपने tax invoice तो दिया होगा. क्यों नहीं दिया होगा tax invoice? जिस नहीं, तो normal invoice दिया होगा. तो इन पिरेट के बादा, जो आपने normal invoice दिया है, उसको tax invoice में revise करके customer को देना पड़ता है within a period of one month. यान है, 6 September को जिस दिन RC है, 6 September से आगे हैं month में, पुराने invoice, 12 August से लेके 6 September तक के सारे invoice आपको revise करके देना पड़ेगा. जिसमें B2B होगे तो इच invoice revise होगा, और B2C होगा तो consolidated revise होगा. समझ में आया कि नहीं है? तो यह revised invoice होगा, तो आपको 12 August से लेके 6 September तक का revised invoice देना पड़ेगा. चलो, यह भी aspect करके. नेक्स, शक्ति लिमिटे आस अंदर टेकें following sales during a day. यह भी अच्छा point है. एक law क्या कहता है, देखो यहाँ पे, कि अगर आपका B2C fail है, B2B नहीं है. B2C sale होगा, और invoice value 200 rupees के नीचे, less than 200, 200 रिचे होगा, तो आपने customer को tax invoice नहीं भी दिया तो भी चलेगा, provided that उसने demand नहीं करना चाहिए. समझ में आया कि उसने demand नहीं करना चाहिए. तो एक मिनट, कौन से transaction में, B2B और B2C? B2C होना चाहिए, मतलब supply to an unregistered person, value less than 200, and invoice not required by the buyer. So, there is no need to issue tax invoice, but आपको at the end of the day, I repeat, at the end of the day, जितना भी आपने 200 के नीचे का माल बेचा और invoice नहीं दिया, उसका एक consolidated invoice अपने record के लिए बना के रखना परता है. Okay, make a consolidated invoice. At the end of the day, वो point जरू लिखना. ठीक है? तो ऐसे situation में, यहाँ पर, उनने एक case study दिया है, और आपको decide करना है, रागाव ट्रेडर, रजिस्टर, B2B, और 190 का है, 200 से कम है, क्या invoice देना पड़ेगा? Tax invoice, अरे 200, B2B, देना पड़ेगा? Yes, tax invoice आएगा. Two enterprises, unregistered. अरे, unregistered है ना, देना पड़ेगा, क्यों? 200 से जागा है, यहाँ पर भी tax invoice आएगा. Governor of enter, unregistered क्या देना पड़ेगा? Yes, tax invoice देना पड़ेगा. अरे, unregistered entity, यहाँ नई भी दिया तो भी चलेगा, लाफ में नई भी दिया तो भी चलेगा, पर इसका consolidated, I repeat the word, क्या? Consolidated tax invoice आपको at the end of the day बनाना पड़ेगा. ठीक है? तो, none of the recipient required to issue tax invoice. Determine inspector भी चलेगा, शक्ति लिमिटर में issue consolidated tax invoice. वो कहते हैं कि none of the recipient want tax invoice. अरे, उससे क्या concern है? हमें जहाँ देना है, वहाँ देना ही पड़ेगा. ठीक है? और consolidated tax invoice लाज्स के दो केस में होगा. 9th number, if Shakti Limited has opted for composition levy scheme in current financial year, मुझे बतों, composition levy scheme में tax invoice होता है या bill of supply होता है? लेंग कर लेना, bill of supply होता है तीन case में होता है. एक होता है composition levy, एक होता है exam supply, और एक होता है meal rate supply. तीन case में आपको tax invoice में कहा रहता है, bill of supply होता है. If Shakti Limited has opted for composition levy scheme in current financial year, advice whether it is mandatory to issue tax invoice? No. If not, what is the other document? Bill of supply. 10th number, Shakti Limited has received advance payment in respect of services. Advance payment in respect of kya? Services to be supplied to Sureshman. Its accountant asked to issue receive voucher with respect to service to be supplied. However, Shakti Limited attends you as to what will happen in case receive voucher is issued. But subsequently kya? No service are supplied. You are required to advise Shakti Limited regarding the same thing. Voucher concept GST में explain क्या हुआ है. अगर आपको advance मिलता है, तो वो case में आपको क्या issue करना पड़ता है? Receive voucher. लेकिन, अगर receive voucher, आप सुना, receive voucher issue करने के बाए, ने supply नहीं किया. आपने supply नहीं किया. आपने invoice नहीं दिया. तो आप refund voucher देकर contract cancel कर सकते हो और अपना refund claim कर सकते हो. और उसका example समझा रेता हुआ. तोईले मैने GST का बैच अनॉंस किया. दो मैने बाद और उसकी fees है 1 lakh. एक्जामपल लेगे. तो इसकी fees है 1 lakh plus GST. आप आगे और आपने का चलो मुझा एडमिशन लेना है. और पहले दीन अडमिशन फुल. सबने 1 lakh plus GST दे लेगे. एडमिशन एडवांस मिला. आगे एडवांस मिला बैच दो मेने बाद हैं. इसलिए डवांस मिला तो सर्वीस के एडवांस में. सो ममन, क्या क्रामिन है? सर्वीस के एडवांस में एडवांस में टेक्स आता है. घुट्स को तो एक notification है 666 बाट 2017. सबज़नाना है क्या? पर सर्विस में एडवांस पे टेक्स दे दिये बाइट स्टार्ट होने के पास दीन पहले आपको मैसेड है यह बैच नहीं होगी, सर अभी यहां नहीं है, सर गुमने चले है तो इसे सिचुएशन में बैच नहीं है, उसका आपको कोई गल नहीं है जो आपने 1,18,000 दिये, जिसका रिसी मोचर आपके पास है, वो आपके लेक्या है, और के रिफंट, मेरे स्टाप ने का रिफंट देगे, आपको एक लाख दिया वापस, आपने का रिफंट, कितना लगेगा, हमने 1,18,000 दिया आपको पिरा वापस है, मेरे स्टाप ने का आपको पुरा रिफंट करना पड़ेगा, कुछ यादा है आपको, पुरा रिफंट करना पड़ेगा, और अगर में आपको पोरा 1,18,000 का रिफंट कर दूँ, अब मैने अभी तक सप्लाइ नहीं थिया, और मैने इसका इन्वाइस भी नहीं दिया, यह दो बेसिक अनिशन ह तो फिर मैं सिंपल है मैं क्या कोगा रिफंड वाउचर बनाऊगा आपको 180 का रिफंड रिफंड दे दूगा और ये रिफंड वाउचर मैं गौर्मेंट में सब्मिट करोगा गौर्मेंट इसके बेस पर मुझे 18,000 का रिफंड ग्रांड कर देगी जो मैंने एडवांस पे द रिफंड वाउचर का कॉंसेट अच्छे से लेंग करके जाना है उसके बाद मैं अच्छा सप्ला हो जाता तो या फिर इन्वाइस बन जाता तो फिर क्रडिक नौ ठीक है उसके बाद मैं शक्ति लिमिटर जाओ जी टे सर्विस अन विच इस लियाबल तो पे अंदर क्या र अगर मैंने कोई रिवाइस अन शर्विस ली तो क्या इन्वाइस बनाने पड़ते है अगर फप्लायर रजिस्टर है तो नहीं अगर फप्लायर अंग इस्टर है तो क्या मुझे संप इन्वाइस बनाना पड़ता है यस चलो यह इस्पेक्स भी कर ओगया इसल्ज़ रिविस न्युक्ता मुझे न्युक्ता इमॉड सब्सेặt्स थो रिवाइस तो रिवसेट्स पिस्टर अल्गे heavenly पुस्टर विस्टर आप मूझे लोग इस्ट्रें इस्टर आजल्य इस्टॵरीं ऴॉद एक्टंवटा इस्टुल और अब अगर कोई नालाइक यह लिखेगा, ए इंवाइस मतलब इलेक्रोनिक इन्वाइस, नहीं महाँ जाए, एग्जाम में तुम बैटो नहीं वहाँ आके दुख खीच के नहीं दिया ना? ठीक है, इन्वाइस प्रावपा लिखो, इन्वाइस प्रावपा लिखेगा, इन्वाइस प्रावपा लिखेगा, इन्वाइस प्रावपा लिखेगा, इन्वाइस प्रावपा लिखेगा, कर लिखो, इन्वाइस प्रावपा लिखेगा, इन्वाइस प्रावपा लिखेगा, department का applicable नहीं होगा, क्योंकि exception है, और exception में आप देखोगे तो काम, government, department, तो अगर आप इसका answer देखते हो, तो emails is not applicable to क्या, government department, लेकिन बेटे डारेक्ट यह मत लिखना, अगर ऐसा question पूछे तो थ्वाब दो तीन लाइन, invoice, aggregate, tenor, और फिर उसका exception, और यह प्रॉपरली लिखना, उसके राद में, वीफली explain requirement of dynamic QR code, and list out the non-applicability of requirement of dynamic QR code, देखो, dynamic QR code मतलब अभी, यह तो अभी समझाना बहुत एजी है, बहुत सी बार जब आप payment करते हो, तो पता है, वो card swapping machine होती है, उसमें आपके transaction का QR code रहता है, आपका transaction का QR code रहता है, तो हर customer का और हर transaction का अलग अलग QR code होता है, जैसे आप UPI से scan करते हो, तो वो आपको amount के साथ, entity के साथ दे देता है, तो आपको amount के साथ देता है, जब यह पहली बार आया तो गोड़ा ही साल पहले, तो मैं पहली बार बरा surprise हो गया था कि मैंने QR code scan किया, और Amon भी ले ले लिया automatic उसने, तो मैंने पहले जाए थी ना, एक होता है static, Paytm, कि Paytm का static रखा है, सब scan करेंगे और उसको pay करेंगे, और अभी dynamic QR code रहता है, यह आपने scan किया तो Amon के साथ अपडेट हो जाता है, समझ सब्सक्राइब करेंगे, उसको हम कहते है, dynamic QR code, अभी यह dynamic QR code का जो restriction है, जिसका aggregate and all 2017-2018 से लेकिए अभी तक 500 crores के उपर है, I repeat the word क्या, 500 crores के उपर है और B2C transaction, I repeat the word क्या, B2C transaction को dynamic QR code applicable है, ठीक है, इसके exceptions वह है, government and etc, तो यह आपने पढ़ ले न, यह आपने देखा, उसके इसके बाद में, चलो, दो में यह देख लेते है, debit note and credit note, यह भी important question है, question number 23 पर हो जाओ, answer the following question, अवे आप यह तीन questions कर लो, मैंने invoice chapter के अवर aspects को कवर कर लिया है, invoice, continuous supply, voucher, अरे समझ में आ रहा है न, self invoice, उसके बाद में मैंने यहाँ पे 200 वाला criteria, revised tax invoice, वो भी हमारा, कवर हो गया है, QR code भी कवर हो गया है, invoice भी कवर हो गया है, और last, debit note and credit note, यह भी हम कवर कर, मतलब, तीन question में पुरा chapter is होगा, और सारे, अभी तक के, जो भी important adjustment, RTP में या exam में पुछे की, वो भी कवर, ठीक है, चलो, answer the following question, what are the circumstances under which credit note and debit note need to be issued by that means debit note, debit note दो, not debit note you have to be your card, credit note and debit note, debit note 27-res Hubble कर And call you to notice within the event of debit note meant inwire کरने के बाद, जब आपले कि अदु दिंद एक्स अमांट करोंने के बार, Your time limit, debit note is a supplementary tax invoice invoice, SUPER तो credit not issue होती है जब original invoice उसमें से कुछ कम करके देना है I repeat the word, उसमें से कुछ कम करके देना है समझे मैं आपको एक लाग का invoice दिया और मुझे 20,000 कम करना है उसके क्या issue करने पड़ेगी? credit not credit not कम करके देना है, मैं भी discount कम करके देना है यह हमारा कुछ point पर जग़ा हो गया, तो value कम करके देना है गलती से मैंने GST 5% लगा ना तो मैंने 12% लगा दिया और yes or no, तो मुझे वो कम करके देना है तो वो situation में जहां तक देखा जाये तो तक क्या issue होगा? credit not तो कौन से cases में, okay, आपकी credit not जाएगी और कौन से cases में आपकी debit not जाएगी यह learn कर लेना पहला, okay, taxable value declared in the invoice is more than actual value मतलब मैंने गलती से आपको value जागा लगा दी, बात में समझ में आया कि यह जागा value होगी okay, ऐसा हुआ, okay, बहुत से बाद जागा लगा लगा दिया है, okay, तो उसका 20,000 आपको benefit देना है, तो आपको क्या issue करना है credit note, इसका GST में फाइदा क्या होता है, okay, जो month में आपने credit note दी, उस month के tax liability से आपका credit note वाला tax कम कर दिया जाता है समझ में आया क्या, मेरे बड़ सुनना है, जो month में आपने credit note दी, उस month के total tax liability से credit note वाला tax आपका कम कर दिया जाता है, यह फाइदा होता है credit note का, यह समझ में आया क्या, okay, so ऐसे situation में, आपने value जादा बता ही होगी और कम करना है, में भी discount होगा, में भी आपने excess value को reason के वज़े से जाजा बता दियोगी, next tax charge, okay, मैंने 12% लगाना चीए, यहाँ पे, आपको 12% लगाना चीए ता tax लेकिन गलती से 18% लगा दिया, जाजा लगा दिया original invoice में, जबकि rate क्या का, 12%, okay, तो tax charge in the invoice is more than actual tax, good supplies is return, यह कर लेना, जब भी sales return हो, तो sales return में invoice cancel होता है, वो तो already upload हो गया है, upload हो गया मतलब GSTRO, okay, अगर sales return होता है, तो आपको क्या issue करने पड़ती है, credit note, okay, उसमें credit note जाती है, the recipient found goods or service both supplied are deficient in quantity, या quantity, मैंने आपको 1000 का quantity का bill दिया, पता चला कि आपको 950 quantity मिली, तो फिर 50 rupees का क्या, क् क्या जाएगा, credit note, या deficient service मैंने जो commit किया था, उसके इसाब से service नहीं दे पाया, तो मैंने credit note उसका issue होगा, चार कैसे में credit note issue होगा, okay, उसके बार में, reduction in output tax liability of supply shall not be permitted, if incidence of tax and interest of supply has been passed on, क्या रहे है, वैसे credit note से आपकी tax liability कर्म होती है, पर, अगर आपने बदन पास्वाम किया तो फिर आपको adjustment नहीं मिलेगे, next, debit note कर, debit note कर दो कम करके देना या extra collection, extra collection, extra collection, extra collection होगा, जब तुमने value कम लगा है, okay, और आपको कुछ extra collect करना है, okay, so debit note, या आपने tax amount कम लगाया, आपने लगाने चाहिए थे, यहाँ पे, sorry, 30%, और 30% यापने आपने 80% लगा दिया, यापन लगा दिया, जब कि, यापने lower rate लगा दिया, जब कि आपने higher rate लगाना जियता है, तो आप credit note जाएगी, okay, और quantity received more, तो वो case में credit note जाएगी, sorry, debit note जाएगी, so, पहला हो गया, what are the tax implications of credit note and debit note को ही बताएगा, credit note का टाक्स इमिलिकेशन का है, जो मन्त में मैंने credit note दी, उस मन् के output tax liability से मेरा tax amount कम कर दिया जाएगा, और debit note, debit note से, जो मन्त में मैंने debit note दी, उस मन्त में उतने amount का tax कले किया जाएगा, now third, what is the time limit to declare details of credit note and debit note, credit note की time limit है, अगले साल का November, 30th November, और date of annual return, whichever is, मतलब इस साल मैंने जो भी invoices दिये, और मेरे customer को कर दाना है, तो government कहती है, अगर करने की और tax adjustment की है, तो अगले साल के 30th November, या date of annual return, whichever is, अलिया, what is the time limit of debit note, debit note की time limit नही है, क्यो time limit नहीं है, debit note की, debit note की time limit है, क्यो time limit है, debit note का है, क्योंकि debit note से tax कम नहीं हो रहा है, गौर्मेंट को रे जाय हुँ रहा है, तो government कहती है, debit note कमें जो, उसका कोई time limit, नहीं है, इसके बाद में mention the requirement for claiming reduction in output tax liability by issuing क्या credit note वो तो मैंने बता दिया आपको कि उस मन्त में कम हो जाएगा जिस मन्त में आपको credit note issue किया is it correct to state that debit note can be issued only for increasing tax liability by the supplier अब दुकर fifth का answer क्या है yes debit note जब आपकी tax liability बढ़ती है तब इसको supplementary invoice भी का जाता है और उसके बाद में next कार्थिक and company a registered supply under GST provide following information regarding various tax invoices issued by during the month of क्या बटा March पहला value of supply charge in invoice number one 250,000 again the actual taxable value क्या 230 बटा actual taxable value कितनी थी 230 invoice पे कितना लगा है 250 क्या जाएगा debit note प्रेजित नग जाएगी ना क्रम करना है ना दूसरा tax charge in the invoice number four was 32,000 again the actual tax liability 68 debit note जाएगी और थर्ड case में value charge in the invoice number eight was 3,020,000 again the actual value क्या 4,020,000 तो यह तो रॉंक क्वांटिटी कंसीडर आई बूलीं तो इसमें भी क्या जाएगी debit note जाएगी आपको return में update करना पड़ेगा तो चलिए इस तरह से हमने यह chapter end किया यहाँ पर tax invoice चलिए तो जोस्ता अगे next topic लेते है time of supply आजा यह topic पर time of supply simple topic है question number 6 question number 6 question number 6 चलिए Qeštion no.6 पहे यहाँ पहे Determine time of supply amdalaise Determine time of supply for the purpose of payment of tax under CGST Act in the above cases in the below cases, correct now A limited visitor under GST is engaged in supplying engineering goods आपको पिक्स करना है तो दिखो यहां पे supply of goods दिया हुआ है और यहां supply of services दो section अगर आपको यादाते है section 12 and section 13 section 12 supply of goods का टियोस और section 13 time of supply of services date of confirmation of order, date of receipt of advance, date of removal or completion of order, date of issue of invoice, date of receipt of balance कुछ factor आपको द्हान रख लेना है पहली बाप पो गूच के केस में, supply of goods के केस में बिल्कुल confuse मत होना TOS fix करते हुआ, supply of goods के केस में आपका TOS दो ही factor कर दाएगा, invoice या last date of invoice what is the last date of invoice in case of supply of goods, goods के के केस में last date के है रिमॉल for supply, रिमॉल for supply, receipt basis पे TOS नहीं आएगा, अगर पाट-पाट payment भी होगा तो भी TOS पाट-पाट में नहीं, तो ही factor invoice या last date of invoice, लेकिन finance act 2023 से एक exception आया है, और वो exception आया है specified actionable claim, पहली बाब को आपको बता दो specified actionable claim यह goods माना गया है, इसलिए उसका TOS under section 12 fix होगा, तो आपको invoice, last date of invoice or receipt whichever is earlier, यह सी एक ही case में लगाना है और वो है specified actionable claim, आपको receipt पहले ही तो यह सी basis पे लेना है, otherwise बाकी कोई भी goods के case में यहाँ पे TOS invoice or last date of invoice, तो अगर मैं पहले supply of goods की बात करू, supply of goods में दो ही date ढूंडो, कौन से दो ही ढूंडना है, date of invoice, यह क्या, last date of invoice, whichever is, बाकी date कुछ भी काम की नहीं, confused हो नहीं, हाँ, अगर यह specific actionable claim होता कैसी नो, lottery, betting, gambling वगरे, तो फिर मैं receipt भी रहे लेता, अर्या है न, advance में आया, उ अर्या है, तो एसे case में विच्वे जाल यह तो आपका TOS का फिक्स हो जाएगा, पिटा, और के goods के case में 17 तो आप जब रहे, यह तो goods था, second, उनकी job work service भी है, यह problem मैंने इतना अच्छा बनाए कि जिसमें goods भी कोर हो जाए, as well as service भी, service के case में notification 66 by 2017 अप्ली के बेल नहीं है, मतलब अगर आपको receive मिलती है, तो receive पे TOS आएगा, advance पे TOS आएगा, इसमें law क्या कहता है, law यह कहता है, कि if invoice, service के case में ध्यान रखना, if invoice issued within prescribed time, prescribed time मतलब 30 days, तो invoice or receive whichever is अलिया, और invoice not issued within prescribed time, तो फिर completion of service or receive whichever is अलिया, कुछ यह जा रहे है आपको, तो इसके basis पे आपका TOS फिक fix होगा, okay, अगर यह दोनों से TOS fix नहीं हो पाया, तो जिस दिन आपने provision किया in the books of account, वो date consider किया, जाएगा, चलिए, तो goods का TOS, okay, यह 17 आएगा, देखलो answer में, पहले का, क्या goods का TOS 17 है, yes or no, service में, service में advance में मिला और balance पेमेंट बाग मिला, तो service में पहले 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 किया, step by step, क्या invoice within time है, I repeat, invoice within time है, तो, एक मिनट, सुमाइ, service कर्व क्यों की तुमने, completion of order, completion of order कर्व है, 6th of March, और invoice कर्व दिया गया, 11th March को, क्या invoice within time दिया गया, yes or no, okay, जो goods के case में, invoice on the date of, पहले होना चाहिए, लेकिन service के case में ऐसा नहीं, service के case में आपको कितना time दिया है 30 days, okay, तो, invoice within time है, अगर invoice within time है, तो invoice or receipt which error is earlier, यहां पाट-पाट payment है, अगर पाट-पाट payment होगा, तो पहले पाट का TOS अलग होगा, और दुसरे पाट का TOS अलग होगा, तो पहले पाट का TOS है, उसमें advance मिला, कितना, आपको advance मिला 1,50,000, तो वहां पे receipt earlier है, तो आपका पह अलग होगा, तो दुसरा invoice basis पाट अलग होगा, और वो कम आएगा 11th of March, क्योंकि उसका payment बाट ना आया, तो वो invoice basis पाट अलग होगा, तो second TOS इस तरह से आजाएगा, सभाज मिला आए ये problem आपको, यस, ठीक है, चलिए, second देखते है, A Limited has purchased a goods taxable on river charge basis, goods purchase किया, और river charge basis पे purchase किया, from B Limited, invoice dated में, उसका invoice May 4 का था, A Limited received the goods on 12th में, and make the payment on 30th में, what would be your answer if goods are received on June 12th, पहले तो, section 12 के इसाप से, अगर आपने कोई ऐसा goods खरीदा, let's take example, cash units बगे ले, जिसका river charge में GST आता है, तो उसका river charge में GST section 12, 3 से fix होता है, section plus 3 कहता है, okay, goods के case में, date of receipt of goods, में साथ learn करो क्या, date of receipt of goods, या second date of payment, payment की देख सा सकती है, book entry, book entry, या debit to bank, और 31st day, I repeat, 31st day, 31st day from suppliers invoice, supplier invoice, supplier invoice कबता गेटा, 4th में, 4th में से 31st day निकालो, 4th को छोडो, कितना 31st day में के कितने दीन है, 26, 26 या और 27, कितना है, 27, 27 या कितने हो कितना है, 27, 27 या कितना है 27, 27 और 3, plus 1, यह 4th June, क्या हो अगधा, 4th June, ता अब आप क्या करना है, आपको, आपको लेना है यहाँ पर date of goods का प्रिसु हुआ 12 में प्रिमें का प्रिसु हुआ 12 में प्रिमें का प्रिसु हुआ 30 में और 31st date अब आ रहा है प्रिक आप June whichever is earlier तो क्या earlier आ रहा है आपका 12 में तो पहला TOS का fix होगा 12 में What would be your answer अगर जून 12 को goods रिसु होता है तो अब आप यह जीट मतलो जून 12 30 में and फिर जून इसमें से पहले कौन आ रहा है और जून तो यहाँ पर TOS का बाजा या 30 देखो आपको दो एंसर होगे चेक कर लो पहला एंसर में 12 होगा और गुसर एंसर क्या में 30 में 30 होगा चलो यह भी हो गया रिवर्ट चागला एस्पिक्स भी हमने कवर कर लिया चलो, next A Limited receives the order an advance payment on 5th January for carrying out architecture designing job in a service it delivered the design on 23rd April by oversight no invoice issued at that time and it is issued much later आप प्रिस्टाइप परे मुझे बता अगर supply of service है और invoice not within time होगा I repeat invoice not within time होगा तो क्या अटिवस कैसे fix होगा date of completion or receipt whichever is earlier अच्छा इनका service कब complete होगा प्रेमिन मिला 5th January को advance payment को और service कब डिलेवर होगा 23rd April तो क्या बेटा date of completion or receipt whichever is earlier तो क्या होगा बेटा 5th of January advance मिला yes or no check or answer 5th of January को आएगा उसके बाद में चलो यह भी एस्पेक कवर होगा कि advance मिलता है तो service के case में invoice नहीं दिया तो completion or receipt whichever is earlier next 4th investigation shows that A-Limiter carry out service of cleaning and repairs of time in a apartment complex for which apartment owners association showed a payment in cash on 4th April to them against the work of their description the date of the work are not clear from the records of A-Limiter A-Limiter have not issued the invoice and entered the payment in their books of account एक प्रोवीजो थी और प्रोवीजो यह करती है देखो service के case में अगर आपका clause A, clause B से POS नहीं फिक्स होता है तो जिस दिन recipient ने अपने books में entry कर दी उस दिन आपका TOS मान लिया जाएगा regular example जो है मैं इसका इस सरह से देता हो तो आपको क्लिक हो जाएगा क्लास से देखो V Smart Academy V Smart Academy यह example आपको याद आ जाएगा मैंने लिया कर एक लोग लिए class में और जैसर का V Smart Academy और जैसर का अब देखो क्या था अभी 31st March था समिच दो 31st March करो जैसर Supplier of Service है और मैं V Smart Academy recipient of service है जैसर इसा अपना revenue रेकौर्ड नहीं करना चाहते। तो सर बैजबाद में कम्प्लिट होगी, अभी तु सर देडी में ना हुआ है, और कि मैं बैजबाद में दूगा आपको निक्स्टेव में दूगा, अब जैसे अपना रेविनो रेकॉर्ड नहीं करना चाहते हैं, शायद उनका रेविनो बहुत बढ़ा होगा, तो वो इस ब अगर अपना एक्सफेंसेज बुक करेगा तो प्रॉफिट कम होगा, और प्रॉफिट अगा तो टैक्स कम आएगा, तो मैंने जैसर को बढ़ाद, अगर बीज़ दिना पड़ेगा यार, वो जैसर कह रहे हैं, जैसर मतलब सप्लार आप सर्विश, वो बिल दे नहीं रहे है अचा, बाइगा यार कहता है कि जिदीन सर्विस कम्प्लीट होगी, वहा से 30 देस में, अरे यह सर नो, वहा से 30 देस में, तो उनके पास और आप्शन है, पर मैं चाहता हूँ कि अचान्टिंसी पर के साप से, मैंने का जैसर, यहां पर देर मैना हो चुका है, समझना है क्या जिदीन सर्विस करें, यहां ना हो चुका है, तो देफर पेमेंट बेसिस पर रिविनु रिविनु रेग्नाईजेशन आदे बाइज का तो हाँ चाहिए, पूरे बाज कानी पर संध देर्यादेशन अडे बाइगा, तो मुझे ठीक है ना पूरे बाज कानी 50 पर संधर है लेकिन मैंने accounting principle के हिताब से मेरे books में उनकी provision create कर दी expenses डालके faculty payment expenses and amount payable to Jai sir, 50%. अब GST law करता है, क्या करता है, अगर supplier में invoice भी नहीं दिया होगा और supplier को payment भी नहीं आया होगा, यह सबज में है किया, तो ऐसे situation में, जिस दिन recipient ने अपने books में entry कर दी, उन भी Jai sir का TOS मान लिया जाएगा, और Jai sir को accordingly GST देना पड़ेगा, मैंने कर दी 31st मार्च को, अब क्या होगा, इसके impact क्या होगे, कि अगर मैंने 31st मार्च को provision कर दिया faculty payment का, तो यह income नहीं GST law के इसाब से, जितना भी मैंने भूग किया, उनका TOS 31st मार्च को मान लिया जाएगा, जिसकी दूड़ेट 20 है तो अफरेगा, तो मैंने Jai sir, अभी नहीं बढ़ा होगे जैसर को, मैं बताऊगा, ओके 10 तारीक के पहले, जितना भी मैंने अगर इसाब नहीं नहीं दिया और पेमिन नहीं लिया पर रिसी पेंद आप अपने बुक्स में एंट्री कर दी, तो सप्लार का TOS आजाएगा और GST देना पड़ेगा, ठीके, तो रटेविक में भी तो देखो यहाँ पर, देखो, सप्लार जो था, उसने ना बिल दिया ना पेमिन लिया लेकिन उसका जो रिसीपियन थे, उसने रिसीपियन ने 4th अपरिल को एंट्री कर दिया, तो क्या सप्लार का TOS रिसीपियन के बुक्स अपकॉन के बेस पर आ जाएगा? ये भी एस्पेक्स हमने देख लिया, उसके बाद में, अगर A-Limited Advocate की सर्विस लिता है, तो रिवर चार्ज में लाइबिटी किसके उपर आती है? अगर लीगल सर्विस लिया, पर A-Limited ने पेमेंट किया ही लिए, कुछ डिस्प्यूट के वजए से, बाद में सेटल हुआ, और पेमेंट कब किया है? 3rd of November कॉप. Now, सबसे पहले तो A-Limited अपना TOS कैसे फिक्स करेगा, उसने सर्विस ली, इसलिए सेक्शन 13.3 के हिसाब से TOS फिक्स होगा रिवर चार्ज में, और रिवर चार्ज में, सर्विस का TOS कैसे फिक्स होता है? ये रट्टा मार के जाना, क्वेश्चन आने के पूरे चांसे से, स का पना आने, क्वेश्चन 009的 अपना secular, इसलिए से क्वेश्च से वेश्चन. यह बताओ, यहां पे, invoice के 61th day केतना होता है, reverse charge में invoice basis पे TOS मुठ fix करना, और reverse charge में TOS जो fix होता है, वो 31st day या 61th day from the suppliers invoice, I hope you understood, तो 17 Feb से 61th day नहीं का लो केतना होता है, क्या रहा है 17th September? 19th April आ रहा है, 19th April एक यह 61 दे आ रहा है, और डेट और पेमिंट क्या रहा है? 7th November, विच्छ दी इस, अर्लियर, तो आपका तियर्स कब आ रहा है? 19th April को आ रहा है, चलो देख लो एक बाइ आंसर सही क्या, 19th April, क्या रहा है कैसा रहा है? उसके पाद में, चलो यह भी एस्पिक कर रहोगा, शर्विस का रिवर चाज कर हो गया, मिल कॉपन आर सोड टो ए लिमेटेड और 9th August पर बिंडिस्टिबुटेट टो एंप्लाइट अप्लाइट अब दो क्या से कर्पनी, कॉपन आर वाउचर का टीरस कैसे फिक्स होता है? पहली बात तो यह कोई डिसकाउंड वाउचर और डिसकाउंड कॉपन ने ऐसे वाउचर जिसमें गूर्स और सर्विस देने का वादा किया समझना है? जैसे आप शॉपर स्टॉप पर या रहे लो, तो वहाँ पे आपको कुछ पर्चस पे वाउचर मिलता है जिसमें यह वाउचर आप ले लो और यह वाउचर में आप यह स्पेसिफिक गूड्स खरीच सकते हो या आप हमारे स्टोर से कुछ भी अप्ट वन थाउदन ले सकते हो जिसमें डिसकाउंट नी दिया जा रहे है कुछ गूर्स पर वीज देने का वादर किया जा रहे है कर रेदीम होगा नहीं वो नहीं नहीं जब भी आपका एंसर यह एगा देट तो नहीं मिलेगी आपका एंसर यह एगा जब भी employee redeem करेगा on that date TOS will arise Okay, तो दिखो answer क्या दिया है Date of redemption of voucher चलिए Now 7th number 7th number यह क्या कहता है Income tax and money laundering case against Mr. A who is the employee of A-Limiter working in a large volume of undisclosed asset which he claimed as a service income on this basis GST authority investigate the GST liability Okay, आज का GST authority थो लेते है इडी काम करता है सब The date of provision of service whether in the first half or second half of the financial year being scrutinized by income tax authorities are not known Mr. A voluntarily pay GST during the investigation Sir, बहुत कुछ पर लिया पर किस से विलेड को समझ में नहीं आगा है Okay, आपको बता दू section 12-5 or 13-5 Residuary case Residuary case मतलब क्या कि अगर कोई भी उपर के subsection से आपका TOS fix नहीं हो पा रहा है और उसने कुछ भी में नहीं किया और उसने कुछ भी नहीं किया तो Residuary case कहती है कि अगर वह person return के provision में आता है तो due date of return नहीं तो यह गंदा जिस दिन भी tax pay कर रहा वह उसका time of supply माना जाएगा तो accordingly आप इसका answer दोगे कि भई TOS जो होगा जिस दिन वह voluntary pay कर रहेगा उस दिन उसका TOS आएगा उसके बार में 8. A limited supply goods of Rs. 50,000 to its customer Mr. C On 1st January, on a condition that payment for the same will be made in a way However Mr. C made a payment for the same goods on 2nd February and with interest amounting to 2,000 charge What is the time limit, sorry time of supply with regard to addition in value value of interest GST में interest 2 type क्यों होते है एक interest on loan advances or deposits वह interest on loan advances or deposits जो होते है वह exempt है, except credit card I repeat the word, except क्या credit card बाकि वह interest आपका exempt होते है Now, interest on loan advances or deposits sorry, interest for delay payment of consideration यह interest पर GST आता है और section 15-2-D के सबसे यह part of the value माना जाता है ठीक है पर इसका TOS जिस दिन invoice बना उस दिन नहीं आता है इसका TOS as per section 12-6 when such interest is received I repeat the word when such interest is received उस दिन interest, उस दिन उसका TOS आएगा तो यह बताव interest का मिला 2nd February और 2nd February का मिला है तो उस दिन उसका TOS time-out supply आएगा Now, यह भी aspect कवर होगा हमारा interest का So, Eliminate took telecommunication service from BSNM For the month of January 2016 bill amount was 5000 It made a payment 5500 within an instruction to adjust the excess payment against the next month's bill and same was adjusted on BSNL in case of his next month's bill payable on 5th of March Invite issued on the same date What video you would answer if payment is made on 6500 payment is made and that is 6500 अब आपको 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 पेमेंट एक्सेस मिलता है अब 2 रुपीस क्या? 1,000 in case of supply or service गाइं अगर आपको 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 एक्सेस पेमेंट अब आप नहीं आपको आपको एक्सेस पे एक्सेस पेंट supplier को मिला होगा in addition to invoice और वो जो excess permit मिला वो up to क्या होगा 1000 होगा तो वो case में instead of fixing TOS on advance वो TOS जो fix कर सकते जब next bill issue करेंगे तब भी TOS fix किया तभी चलेगा तो next bill कब issue किया प्रिप्ता मार्च को तो advance में 500 रुपे मिला उसका अगर आपका दिन 6500 का होता है तो बता एक से समान कितनी होती 1500 और 1500 के case में अमांट 5000 के ऊपर तो ये case में supply of service है तो advance का TOS किस पर आएगा? Advance पर ही आएगा मतलब जिस दिन आपने क्या issue किया? Invoice और आपको advance मिला एक विनिट हाँ, same date invoice or advance मिला तो आपका TOS जो आएगा वो जिस दिन advance मिला उसी दिन आपका TOS आएगा तो चलो ये भी factor हमने cover के लिया इस तरह से अमारा time of supply का ये question complete होता है next इस पर आज़ा बेटा question number 7 पर question number 7 पर आज़ा ये तो मैंने ले लिया अगर आपने amendment देखा होगा तो amendment में कैसी नहोँ आला लगत्पती कैसे नहोँ वाला अगर amendment में ले लिया तो मैं ये repeat नहीं करोगा और किसी ने अगर amendments नहीं देखियोंगे तो तो देखना पढ़ेगा, option नहीं है तो यह question मैंने amendment में cover कर लिया है, तो यह आपने वहाँ देख लेना बस यह question में main factor का है, मैं बता देता हूँ यह question में, अगर कैसी में है, lot3 है, rating है, off-dacing है, तो इसका tiers, receipt basis पे भी आता है ठीक है, यह क्योंकि notification 66 by 2017 जो है, specified actionable claim को applicable नहीं है इसलिए अगर आपको advance मिला, यहने इसका प्योज़ तीन factor पे आएगा, invoice, last date of invoice, or receipt, which available is earlier ठीक है, वो तीन of factors को आपको consider करने पड़ेंगे, इस तरह से हमारा यह chapter complete हुदा, time of supply अब आजा, next chapter return पे यहाँ पर एक question मेंने, question number 26 बना है पुशिष किये सारे aspects को कवर करने ठीक है Mr. Jeet और रिस्टर सप्लार अफ दिजाइनर वेडिंग ब्रसस अनर रेगिलर स्किल अगरिए annual turn-off of upiz 90 lakhs in preceding financial year अज़ अगरिए 10-off कितना दा, 90 lakhs in preceding financial year answer the following questions it is of view that in the current financial year it is permitted to file monthly statement of outwards apply GSTR1 on quarterly basis while its accountant advise him to file the SIP on monthly basis, you are required to advise Mr. Jeet on the SIP GSTR1 on monthly basis और उसको monthly basis पे करना पड़ेगा तो आपका view क्या है, उसका content पे यह बोल रहा है, yes देखो, आपको QRMP scheme मिलती है, quarterly return, monthly return अगर आपका aggregate turn-off of upiz 90 financial year का 5 crore से कितना लिमिट दिया है, 5 crore aggregate turn-off of upiz 90 financial year का 5 crore से कम है तो वो इस्टिविशन में आपको QRMP scheme मिलेंगे, दोस्तों मैं आपको यह बता दू, QRMP scheme में जान तक है, इसका aggregate turn-off पसरीं financial year का 90 lakhs है, तो QRMP scheme कमपसर ही नहीं है, और जिसको लेना है वो ले सकता है आपका answer क्या आएगा, आपका answer यह यह आएगा कि GSTR-1 जो मंतली scheme में 11th day को फाल होता है, बट इन गिवन केस Mr. Jit also have option to offer QRMP scheme because aggregate turn-off is below file course, इन पसरीं financial year, if he offer QRMP scheme then due date of filing GSTR-1 is on quarterly basis, जिसका due date आएगा 13th, 13th after the completion of quarter, तेरा थारीप होगा and for first two months, he can also file IFF, IFF मतलब invoice furnishing facility, पहले बर मेने का वो फाल कर सकता है next, Mr. Jit is filing GSTR-1 every month, during the month of February, he was out of India, so he did not do any transaction during a month he believes that there is no transaction, there is no need of GSTR-1 for the month of February, is it correct? नहीं, आपको नील GSTR-1 फाइल करना पड़ेगा, पर फाइल करना पड़ता है और अगर आपको कोई भी taxable supply नहीं है, और GSTR-1 नील है, तो आप SMS के थ्रू भी फाइल कर सकते हो GSTR, बढ़, ठीक है, चलो, first हो गया, यह aspect भी कवर हो गया, यह भी कवर हो गया next, list of the details of outward supplies which can be furnished using invoice furnishing facility, list the details of outward supplies which can be furnished using invoice furnishing facility, also briefly list the cases where registered person is debat from furnishing details of outward supplies, GSTR-1, very important okay, यहां पर अगर आप question number three, यह बर आने के chances है, इस बर आने के चांसे से, आप जो है, इन्वाइस वाइस डेटिल, इंटरस्टेट और इंट्रस्टेट सप्लाई का दे सकते हो, registered person, और debit mark credit note का IFF में डेटिल, पले मैं कहूँ, IFF को mini GSTR-1 भून भी कहा जाता है, कुछ अगर कोई customer को ITC चाहिए, क्योंकि आपका GSTR-1 भून भी जाने वाला है, और customer को मंतली ITC चाहिए, तो आप किसके truth pass on कह सकते हो, IFF, तो IFF स्रिप B2 भी का रहता है, I repeat, IFF स्रिप किसका आप, B2, इसलिए registered person का ही IFF होता है, और इसमें आप इंटरस्टेट, इंटरस्टेट अपला दोनों भी update कह सकते हो, और invoice के साथ साथ आप debit note या debit note भी इसमें update कह सकते हो, now ये question आपने डिवाप फोर्न फर्निशिंग देतो, GSTR-1 और IFF, very important, इस बार इसमें question आने के पुरे चाहिए, कौन से cases में आप इस मन का GSTR-1 या IFF पाई नहीं कर सकते, तो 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 अगर आप इस मन का GSTR-1 फाई नहीं कर सकते हैं, अगर आप QRMP स्केम में होगे, तो QRMP स्केम में last quarter का अगर आपने 3-B फाई नहीं किया होगा, तो इस quarter का GSTR-1 या IFF पाई नहीं कर सकते हैं, ये दो तो ठीक है, आपको बता है, तीन जो all होए है, ये तीन आपको अभी क्या हुआ, दो इंटिमेशन कॉंसेट डेलोप है, रूल 88-C और 88-D में, अगर आपका output tax mismatch हो रहा है, ये जिए स्केम में आपका output supply जाए है, और 3-B में कम आ रहा है, तो इसके एक एंटिमेशन आती है आपको, फोर्टल से, जो section 88-D में आती है, तो sorry, 88-C में आती है अगर mismatching of taxes between GSTR 1 and 3-B, तो वो intimation में वो बताता है कितना mismatch हो रहा है, ये आपको पे that differential amount, और इपी दो रहां को पे, दिन प्रवाइड explanation, अगर आपने differential amount नहीं दिया या उसका explanation प्रवाइड नहीं किया, तो आपका GSTR 1 फ्रीज हो जाता है, आप इस बन का GSTR 1 पाहिल नहीं कर सकते हो, 88D में आती है excess ITC, मतलब अगर आपने ITC GSTR 2-B से जादा लिया, कुछ किसमे अलेट भी है, जैसे RCM, RCM 2-B में अपड़िक नहीं होता है, तो RCM आप खुद लेते हो, ये समझा कि नहीं समझा हो, RCM का ITC, तो अगर RCM प्रवाइड और इसके अलावाइड आपने को 2SXS ITC जो आपके 2-B में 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 नहीं है, उसकी इंटिमेशन हाती है 88D में, वो डिफरेंशल अमांट आपको पे करना पड़ेगा, या उसका satisfactory answer देना पड़ेगा, अगर दोनों भी नहीं दिया तो आपका GSTR 1 प्रीज कर दिया जाता है, और लास्ट, आपकी बैंक बैंक ब देना पड़ती है, नहीं नहीं, बैंक डीटेस, रजिस्ट्रेशन के बाद, हमने क्या दिका था, 30 देस, कुछ आजा है क्या, 30 देस, और डेट आप पाइलिंग, GSTR 1 या IFF, बिचवरी इस, और आपने बैंक डेटिल, GSTR 1 प्रीज करने के पहले नहीं दी, या IFF पाइल के प इस, कभी कभी में आपको ये भी बता दू, रिविजन करते वाग्या कोई भी रिजन के वज़े से, आपके बहुत सारे जुनेन प्रॉब्लम्स होते हैं, जिसके वज़े से पढ़ाई नहीं होती, जिसके अभी क्लास में बैठा हूँ, अब कोई किसी के दाय नहीं होते हैं सबके अपट में प्रॉब्लम्स होते हैं, तो बस मैं इतना ही कहना चाओगा कि किसी भी रिजन के वज़े से, आपका जुनेन हो ये नहीं हो, अगर आपका पढ़ाई नहीं होँआ, बिटेंचप्टर पढ़ना नहीं होँआ, इतलिस इतना तो भी पढ़के चलगा, इसमें मैं क्यूंकि मैं आपको आप कोशन देख रहे हैं मैं हार एस्पेक्स को कवर कर लिए तो अगर इसमें से कुछ आ गया तो आपका पढ़ा हुआ है अपने पढ़ा हुआ है चलो उसमें भाजी मार लिया अपने तो चलिए उसके बाद नेक्स देख लेते हैं Mr. Jit did not file GSTR 3B for the month of June but he want to file GSTR 3B for the month of क्या July? Is it possible? पिछला GSTR 3B नहीं दिया तो आप next GSTR 3B दे सकते हैं नहीं? और कि नाप पॉसिबल आपको दिने परता है Also elaborate the provision relating to NIL GSTR 3B. क्या वो NIL GSTR 3B file करेगा? Yes. और अगर कोई taxable amount नहीं होगी तो वो SMS के थरू भी file कर सकता है Now, next, if Mr. Jit is registered taxpayer under composition scheme, अचा है वो composition scheme लेगा है and did not make any taxable supply during the quarter ending September 2026, is he required to file CMP08 for such taxpayer? Question, बहुत ही अचा है. क्या कोई भी उसका tax payable नहीं है? क्या CMP08 उसको file करना पड़ता है या नहीं करना पड़ता है? CMP08 जो है, return के लिए compose है, GSTR 1. किसो को पता है CMP08 क्या होता है? नहीं पता है. Composition scheme में return yearly जाते है. Composition scheme में return yearly जाते है. कौन सा होता है? GSTR 4. जिसकी due date होती है 30th April. लेकिन आपको payment जो करने पड़ते है, Composition scheme में quarterly करने होता है. Composition में quarterly payment करने पड़ते है, जिसका statement जाता है. Statement क्या होता है? CMP08. वो, quarter होने के बाद अगले मैने के 18 पारिक को file करना पड़ता है. What is the due date of CMP08? 88. तो ऐसे situation में, अगर आप file का answer देखते हो, तो मैंने file का answer लिखा है, कि Okay, Mr. Jit is required to file Jit. Okay, haa, CMP08 भी file करना पड़ता है. Okay, CMP08 भी file करना पड़ता है, as well as JSTR, O, भी उसको file करना पड़ता है. CMP08 भी उसको file करना पड़ता है, तो CMP08 भी उसको file करना पड़ता है, इवन दो इसका tax payment नहीं होगा. 6th number देखो, if Mr. Jit is registered dealer in Mahalashtra, Paying tax under composition levy from 1st April. Higher, he opt to pay tax under regular scheme from 1st December. Is he able to file GSTR-4 for the state financial year, during which he opted for composition scheme? Yes. अब मैं आपको बता दू कि, even though in between, आप composition से normal से लेग है, लेकिन जब तक आप composition scheme में थे, तब तक का period का GSTR-4 आपको file करना करेगा है, financial year होने के बाद. Now next, Mr. Jit has filed GSTR-3B, before due date, under section 39, but some changes are to be made, so he want to revise the return. I advise Mr. Yesh regarding rectification of error, ये अच्छा question है, also state the maximum time you need to furnish GSTR-3B in case of failure to furnish the SIM. अब मैं आपको बता दू, GSTR-1 में अगर गलती हो जाए, या GSTR-3B में गलती हो जाए, तो उसमें rectification allowed है, I repeat, rectification allowed है, पर आप पुराना GSTR-1 और 3B करके rectify नहीं कर सकते हो, जो मन्त में, समझे लो आपको April का GSTR-1 था, last April का GSTR-1 था, उसमें mistake पता चली, mistake अभी पता चली, तो ऐसे situation में, जो मन्त में आपको mistake पता चली, वह मन्त के GSTR-1 में, prior period item amendment table होता है, I repeat, prior period item amendment table होता है, उसमें rectify होता है, पुराना GSTR-1 open करके rectify, नहीं हो सकता, पुराना GSTR-3B open करके rectify, नहीं हो सकता, जो मन्त में mistake पता चली, वह मन्त में, GSTR-1 या 3B में, एक table होता है, prior period items, उसमें आप rectify कर सकते हो, आपको बचाना परता है, Now 8th number, Mr. Yesh is winding up with business in Maharashtra, A tax consultant of Mr. Yesh, was suggested that Mr. Yesh will have to file either annual return or final return at the time of voluntary cancellation of registration in the state of Maharashtra. Do you agree with this time taken by consultant of Mr. Yesh? Also you are coming. Now look, Mr. Yesh business line up कर रहा है, और उसका tax consultant कह रहा है, कि उसको annual return or final return at the time of voluntary cancellation of registration देना पड़ेगा, सबसे पहले बाग करते है, annual return, annual return उसकी जो डेट रहेगी, कौनसे डेट रहेगी, 31st December, तभी उसको देना पढ़ेगा, उसके पहले इमिजट देने की जरुबाद नहीं है, final return क्या होता है, final return क्या होता है, final return क्या होता है, क्यूकि इस बार RTP में भी question पूछलिया है, और इसके पहले, 2 साल पहले question आया था, इसलिए final return वारा concept, अच्छे से करके दामन लिख लो, final return क्या होता है, जब भी इन्या में कोई भी अपना GST registration number cancel करता है, तो cancel करता है, तो उसको in addition to monthly return in GST or TV, अपना final return भी देना करता है, प्यूकि अब वो cancel ही करता है, final return भी आता है, जब registration cancel होगा, I repeat registration cancel होगा, उसकी date रखी है, 3 months from the date of cancellation, I repeat, 3 months from the date of cancellation, or order of cancellation, whichever is later, okay, 20th March की बात है, मेरे client को cancellation order मिल गी, और cancellation order में ये लिखा, कि ये cancellation 1st of April 24 से किया जाएगा, समझ में आया क्या, order कर मिल इसको, 20 March को ही, लेकिन कब से cancellation मिला है, 1st April, तो date of cancellation or date of order, whichever is later, तो यहां से 3 months में आपको final return देना पड़ता है, कभी-कभी cancellation की date होती है, retrospect होती है, कुछ लोगों cancellation पूरानी date से मिलता है, order आ जाएगा, पर cancellation पूरानी date से मिलता है, तो इसमें, order later, तो आपर 3 months, में उसको return file करना पड़ता है, final return, कि यहां पे annual return तो due date को देना पड़ेगा, final return तब देना पड़ेगा, जिस दिन cancellation date आगे, यह order whichever is later, वहां से 3 months, next, is Mr. Yes is required to file annual return also, if yes, what is the due date as they say, also mention the exception, very important, annual return के exception के है, पर्ली बाद तो जो भी GSTR 3B file करेगा, जाने सुनना, जो भी GSTR 3B file करेगा, उसको annual return देना पड़ेगा, तो अगर में 3B file कर रहा है, कौन? Mr. Yes, तो इसको annual return देना पड़ेगा, इसके exception learn करके जाना, किसको annual return देने की जरुवद नहीं है, annual return देने की जरुवद नहीं है, पहला CTP, CTP मतलब, casual taxable person, दूसरा NRTP, NRTP को देने की जरुवद नहीं है, MC की question पूछा गया था, NRTP need to file annual return? No, annual return NRTP को देने की जरुवद नहीं है, फिर IFD, input service distributor, या TDS, TCS collector, TDS, TCS, अच्या TDS कौन देने की जरुवद नहीं है, Government Authority, या Government Society, PSU, Public Secretary, वो TDS देने की जरुवद नहीं है, उनको annual return देने की जरुवद नहीं है, और TCS, नहीं Electronic Commerce Operator, उसके पाप में इसके पाप में if any, और non filing return under section 39 and 44, यह देखो, यह परना होगा question तो परढ़ लेना, अलग-अलग parameter पर लेट पी दी रही है, जिस पर रीड करके जाना, उसने नहीं return होगा तो लेट पी कितना, 10 और 5 करूर की नीचे होगा तो लेट पी कितना, तो वो आपने पर लेना, पर लेट करके जाना, लेन करना तो होगा, मुश्किल है, पर लेट पर लेट करके जाना, लास्ट, Is it compulsory for Mr. Yes to file return by himself? If no, then who is required to furnish return for Mr. Yes during the tax period? एक concept है, GFTP, Goods and Service Tax Practitioners, तो जरूनी कि आपे return file करो, Goods and Service Tax Practitioners भी आपके भियापे return file कर सकता है, तो यह चलो, यह आपने question से लिए, सारे aspects को मैंने cover करने की कोशिश भी है, ओके, यह return chapter में, उसके बाद में और कुछ दिया है इसमें, एक ही question है ना, चलो, हाँ, payment of tax यह chapter ले ले लेताओ, ठीक है, यह chapter हमारा, यह last chapter रहेगा, और इसके बाद में, जान बुच के रूके, क्योंकि एक्समिशन, place of supply, और कौन सबस्चा है, यह तो यह record करके दूगा, इसको properly अच्छे से, क्योंकि अभी exemption लिया तो आप सोजाओ, तो इसको पहले मैं, फ़ब आच्छे से record करके आपको provide कर दूगा, ठीक है, चले, अभा जाओ heißt पर्मेंट आप ट्योंकि आप से, पर्मेंट आप से त्ड्योंकि अदिटस्यं ड्योंकि वित गच्छे से. question number 11 answer the following questions independently independently is the supplier of taxable goods in Kannada he got the register under GST in the month of September when someone registration may answer September and wishes to arrange I was still at unity for them since you making g fordi men for the first I that you need to mendek he have the online banking facility to make the movement of GST. Offline payment is not permitted under GST you are required to praying the fire regarding various moats of deposit in electronic cash LASX अपने पैसा कौन कौन से मोर से डाल सकते हो और आपका पैमें जो क्राश लेजर में होगा वह एक इंटरनेट बैंकिंग उसके बाद में यूपी आई भी अलाव कर दिया है लोगिट कार केजिट कार भी अलाव कर दिया है खके आपाई आपका आपको जो अलाव नेक सर आध ये इनौंटर आपको जोओड है वह अप टो कितना 10 ताध से अंग किया है आपकी जो पेमें चाहलान है उसकी वालिडीटी परे 15 देस्ट करते हो इस क्रॉस उतलाइशन अमों मेजर आन माइनर इड़ा इलेक्टोनिक प्यास लेजर परमिटे यह यह ठीकित यानि आपके कैश लिजर में IGST में बैलन्स जादा है और यह बैलन्स आपको CGST और SGST में शिप्ट करना है तो वो जो आप बैलन्स शिप्ट कर सकते हो PMT 09 लेकिन इसका एंसर कैसे दिया इन्होंने आप क्रॉस उटिलाजेशन तो आप PMT 09 यह ठालन्स से अमांट्शिप कर सकते हो IGST का CGST, CGST का SGST में और आप अपकोर्डिंगली पेमेंट योस कर सकते हो नव नेक्स यहां पर सेकेंड देखो मेंसस ABC & Company have defaulted in filing the return under section 39 of CGST Act, GST Act 3B for the month of March within the specified due date, result for such delay is attributable to delaying closer of books for the March which have been finalized during May, GST common portal prompted payment of late fee payable under section 47 of CGST Act for the sum of 2000 under CGST or SGST Act, Accountant of ABC & Company sought your confirmation for payment of such late fee through a balance available in electronic credit ledger वापते है, answer एक line कही है, okay पर question बढ़ा है, क्या हम, दे लेजर होते है हमारे, एक होता है cash ledger और दूसरा होता है credit ledger, तो क्या हम late fee, penalty, interest pay करने के लिए credit ledger यूजर यूजर कर सकते हैं क्या नहीं है, credit ledger यूजर यूजर कर सकते वो only for the payment of output tax, तो simple way में credit ledger cannot be utilized for the payment of क्या interest, late fee, penalty, except tax on outward supply, तो ये credit ledger यूजर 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 नहीं हो पाएगा, next question, explain the manner of utilization of ITC, वाई साव ये तो तुम जब GST में बच्चे थे, तब से ये कर जो, sir, नहीं यादा है, manner of utilization of IGST, IGST का credit पहले, IGST में use होगा, बाद में remaining जोगा, वो CGST आ, LGST में use होगा, in any ratio, पर हाँ, ये इत्ता simple है, पर question ही नहीं समझागा आपको, तो फिर क्या होता है, और general ही होता क्या, ठीक है, एक्जाम में ये situation बहुत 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 आती है, कि जो आप अच्छे से पढ़ते हो, उस पे top आता है, और जो आप छोड़ते हो, उस पे easy आए, तो वा आता नहीं है, तो आप तो इधर से भीगी हो, इधर से भीगी हो, क्या था अग्जाम के पहले हो, अगर 50% परश्च पढ़ना हो जा जाए, GST हो गए तो बार्की 50% ही क्या साट है, उस परचिजन पढ़के चले हो, 100% पेड़ते हो, इस और झाए हो, क्युझ, कि अगर बना पढ़ा हो, अगर पड़ा हो आग एगा हो, तो आम के लिए रेट तो वो बताया नो मैंने CGST का credit, CGST में IGST में, LGST का credit, LGST में IGST, कुछ याद आधा आपको? उसके बाद में थर्व, Mr. Manik provide falling information regarding his tax and other liabilities under GST law as per electronic liability register. ये चाहिए, आपको का निशका, Tax due for the month of May, 25,000, Interest due for the month of May, 2,000, Penalty due for the month of May, 3,000, June का दियाए Tax due, 35,000, Liability arising out of demand notice, 48,000. Mr. Manik want to clear this liability of demand notice first, discuss the provision of order discharge GST liability, 49,8, of GST Act and advise Mr. Malik. जहां तर दिखा जाए, तो एक मिनटा, हमारा करन में हैं और दुसरा क्या, जून है, इसने मंत नहीं दिया है, क्या, what is the, एक मिनिट, एंसर देख लेता हूँ, चल, करेंट मन्त इस पें इंपरेट करना पड़ेगा, करेंट मन्त क्या लेना पड़ेगा आपका, जून, तो लास मन कौन सा है, में, अबर आप लाइडिलिटी रजिस्टर की प्रोजिजन पड़ोगे, क्योंकि ये क्वेशन दो बार पुछ है, एक बार मॉक्तिस पेपर में आया है, और एक बार एक्जाम में आया है, ठीक है, तो ये क्वेशन देखो, जब भी आपके पास, ये मेरे पास क्लाइंट भी बड़ रहते हैं, ऐसे कि उनके कुछ पुराने ड्यूस बाग ही है, ड्यूस में दो टैप के ड्यूस होते है, एक सिर्फ असेस टैक्स, आपने फुद टैक्स असेस किया जिस्टी अर्वन में और गौर्वर्मेंट को पेड नहीं किया, और एक होता है, टैक्स डिबांडर बाव ओफिसर, मतलब आपने असेस नहीं किया, और एफिसर किस टूटी नहीं हुई, इन्वेस्टिकेशन हुआ, और उसने टैक्स आइडेंटिफाई किया, ये टैक्स तुम पर लगेगा, उसको कहते है, टैक्स बाव डिमांड नोटीस, ठीक है, जब भी आपके कैश लेजर और क्रेडिट लेजर में बैलेंस रहेगा, उसकी क्रोजी समझ लो किस क्रोजी में वो यूज होगा, जब भी तुम मानेटो पहले वो पैसा यूज होगा, सेल असेсть टैक्स अब भी प्रिवियस मन्त, एक मनट, क्या वर्ळ किया हमेने, सेल असेस्टैक्स एंडिउस ऑप भी प्रिवयस मन्त, ठीक है, उसके बाव में भी बैलेन्स है, तो सदाव भी बैलेंस है, तो जो आपके अगेश पर दिमांद नोटीस आई, उसके अगेस में होगा है, तो पहला सवाल है, Mr. Money want to clear his liability of demand notice first, कि अगेस पहले पहले कर सकता है, कि नहीं, ट्रमोलोजी यह है, कि इस मन्त में, अगर आपके cash laser में आपने पैसा डाला है, तो सबसे पहले तुम में खुझ जो assess किया आप last month का, वो adjust होगा, फिर current month का adjust होगा, और फिर आपका demand notice, तो demand notice पहले adjust नहीं कर सकता, तो कैसे फिर chronology कैसी होगी, तो पहले उसको क्यों कौन से adjust करना पढ़ेगा, महीं कर, और फिर current month का फिर क्या, चून कर, और उसके बाद में अगर balance रहा, तो फिर demand notice, तो ये 1 रहेगा, ये 2 रहेगा, और ये 3 रहेगा, Now next, are the principle of unjust enrichment applicable for payment made under GST, अभी unjust enrichment क्या होता है, ये question इतना important नहीं cross कर दिया तो भी चलेगा पर बता देता हूं, Unjust enrichment क्या होता है, चलो, मुझे बता हूं, मैंने गलती से कोई goods पे 28% का GST लगा दिया जबकि 18% दी था, और मैंने आपको goods बैज दिया, समझे लो, mobile 18% का है, मैंने bill में 28% लगा दिया, और आपको बैज दिया, आप मोबाइल लेके चलेगे, आपने तो GST देखा भी नहीं, कितना GST है, आपको यही कुशी mobile खरिद लिया, समझ महा है, असके बाद में मैंने जब दिखा कि, अरे गलती से मेरे कोई कि, आप में 28% लगा दिया, ठीक है, और आप से ले लिए गाँ पर दिया, तो मैं अन्यचे लिए इंटिख हो जया हूँ, पैसे अन्यचे होगा हुगा, आप से भी 28 से ले ले लिया, और और आपसे भी ले ले लिए, पैसे और गॉर्मेंट से रिष्ट का रिष्ट कर लिया मतलब मैं अंजिस्टिरी एंडीच हो जाओगा और क्योंकि मैंने तो बढ़न पासा हूं कर दिया आपको अरे समझ में हैं क्या तो ऐसे सिचुएशन में गॉर्मेंट क्या कहती है प्रिंसिपल है जो फाइनल में आएगा गॉर्मेंट कहती है और उसको कहते हैं दॉक्तिरी निकलता है तो रिष्ट उसको मेलेगा जिसने अल्टिमेंट बड़न लिया है तो मेरे मोबैल में आल्टिमेंट बड़न की आपने लिया अपने लिया है तो गॉजार में में लिया हूं थे क्वा स्रीक्सको में गवटन को और कि तुल ने बिद आपकी पभीसां की रिचन मिल चुका है जाएगा इनदारे रिफंट यह प्रिटार में आ सुनियं लिया उसको पते नहीं उसने GST एक्स्टा पे कर दिया अगर वह प्रेसेगा हो नहीं है तो पैसा गवर्मेंट को गवर्मेंट सप्लार को नहीं देती है किसको देती है तो यह था अंजसे इंडिश्मेंट तो जो भी आप पे करते हो तो यहाँ पे प्रिंसिपल आप पे करते हो तो यह प्रिजूम किया जाता है कि आपने बर्डन पासवाल कर दिया है तो आपको रिपार्म नहीं मिलेगा पर यह क्वेश्चन छोड़ दो यह क्वेश्चन इतना इंपॉर्टन नहीं है Next, Praneesh has deposited sum of 5000 under the head fee column of CES head fee P column of the CES and 4000 was lying unutilized under the head penalty column of IGST Both deposit were made wrongly instead of depositing under the head of P column of LGST In light of the provision of section 4910 and 49LL of the CGST Act briefly explain the relevant provision as how can Praneesh rectify this error अगर आप यह 6th number देखते हो, तो यहाँ पर देखिएगा, Section 49.10 कहता है, Registral Person is allowed to make intra-head or inter-head transfer of amount as available in electronic cash legend. तो PMT 09, cash legend में एक head का balance वो दुसरे head में shift कर सकता है. Any transfer, any amount of tax, interest, penalty, or other, under one measure of minor head to another measure of minor head as available in electronic cash legend. Therefore, in given case amount of 5,000 available under minor head, fee of major head says, or if it is 4,000 under minor head or penalty, major head IGST can only transfer to fee of the head as GST. मतलब, आप cash major का, कोई भी head का balance, minor head या major head का, आप shift कर सकते हो, उसमें कोई restriction आपके उपाए, नहीं है. कौन सी चाला होती है, PMT 09, उसके बात में 7th number, ABC Limited has filed GST A3B for the month of July 2086, within the due date, prescribed under section 39, that is 20th August. Post filing the return, the register person has noticed during September 2086, that tax due 40,000 for the month of July has not been paid. आपने, okay, 40,000 का tax pay नहीं किया, due date को. इस ABC Limited has paid above-abon 40,000 through GST A3B of September, filed on 20th October. payment through cash लेजो 30,000 and credit लेजो 10,000. examine the interest payable under क्या? CGST Act. Okay. अब देखाँ. section 50, ये भी important, अच्छे से पढ़के जाना. तो अज में बतातू. interest on delay payment of tax. I repeat the word क्या? interest on delay payment of tax. अगर आपने due date को tax नहीं पे किया, और आपकी due date मतलब आपकी return की due date. तो अगर due date को tax नहीं पे किया, तो जो amount payable था through electronic cash leisure. एक मिनद, क्योंसे leisure से? cash leisure से जो amount payable था, उस amount पे आपको interest pay करना पढ़े रहा. at the rate 18% per annum. next day from the due date, till the date of payment of क्या, tax. ठीक है, till the date of payment of tax. तो ऐसे situation में, जहां तक देखा जाए, तो 7th का answer अगर आप देखते हो, तो 7th का answer देखो, आपका rate of interest जो रहेगा, वो 18% per annum से रहेगा, और आपका, एक मिनद, जो payment करना पढ़ेगा, on the net tax liability paid through electronic cash, लेचा, ओगे, अब उसमें आगे situation क्या पुछिए देखो, ओट विट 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 एर आंसर इजेटीर थीवे, पॉट जोले हजी इन फाहीं पाइल बिलेगेद ली, अन 20th, 10th, जो जोट ए से आह से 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 गासितार थीवे, जो आपका यूट यूट करना है, एक इप बला ए कि आपके लिट विट रूह міडे इस किष्ट, दो मिनिट रुखने बट अब यह वाला पॉइंट थोड़ा अच्छा से समय लो यह क्वेश्चन आपके आर्टीपी में कवर्ड है यह क्वेश्चन आपके आर्टीपी में कवर्ड है अगर आपने जिफ देट क सम आपके द का इूड़े अगर आपने डूड़ेको गिस्ट्र अपि consumer侵ी फाई करन सब्सक्राई अगर अगर आपने due date को GSTR 3B file कर दिया, तो वो case में, एने due date, what is the due date, एने आपकी due date समझ लो, 20th है, तो 20th को GSTR 3B file किया, और उसके बाद में, आपके कुछ non-payment dues निकलते हैं, non-payment, यहाँ पे dues निकलते हैं, तो यह जो non-payment dues है, यहाँ पे, और next है, कि आपने GSTR 3B due date को file कर दिया, और आपने GSTR 3B due date को file नहीं किया, GSTR 3B not file, not file on due date, तो अब यह point समझा, अगर due date को GSTR 3B file कर दिया, और उसके बाद में, आपके कुछ ऐसे amount due निकलते हैं, जो आपने pay नहीं किये, तो आपको interest gross amount पे लगेगा, मैंने क्या कहा, gross amount, बताब gross amount कितना था, 14th है, तो आपको interest gross amount प Certificate. अगर आपने GSTR 3B due date को GSTR 3B पाइं कर दिया, और बाद में मतलते है कि कुछ amount payment आपने नहीं किया, तो अगर आपने GSTR 3B final ही नहीं किया, मतलब आपको अभी एक credit लेने का option है, और Yes or No, तो आपको अगर आपने GSTR 3B फाइल नहीं किया, मतलब ही आपके पास अभी क्रेडिट लेने का उप्शन है, तो यहां पर आपको इंटेज जो लगेगा, वो जितना नेट आप electronic cash लेजर से पे करोगे, जितना नेट आप क्या, electronic cash लेजर से पे करोगे, उतने पी लगेगा, सब कहना क्या चाहते हूं, बटाए तो, कहना यह चाहता हूं कि पहले case study में GSTR 3B उसने फाइल कर दिया था, अरे यह सुर नो, और बताओ कितना बाद में पेमिंट कितना निकला, 50,000, तो अगर GSTR 3B पाइल कर दिया है, और बाद में पेमिंट 40,000 निकलता है, तो वो situation में, जहां पर देखा जाए, तो यहां पे gross amount पे interest निकला जाएगा, मतलब कितने 40,000 पे add the rate क्या, 18%, लेकिन, अगर उसने GSTR 3B second case में पाइल नहीं किया, तो ऐसे case में, whatever amount payable through electronic cash leisure, तो electronic cash leisure कितना amount payable है, 30,000, तो 30,000 पे interest निकला जाएगा, 18% per annum से, और interest कब से, जो month का GSTR 3B की due date थी, उसके next day से, till the date of payment, तो यह एक RTP में बड़ा, अच्छा question उने पूचा, एक्चुली यह question final level पे होना चाहिए था, इतना detail में नहीं है, लेकिन उनने पूचा है, इसलिए जिस आप दो line में ही याद रखो, कि अगर क्यूंकि आपको section 73, 74 नहीं है, यह जो मैंने explain किया है, उक्वान से section में है, 73 और आपको section syllabus में नहीं है, तब भी आपके RTP में यह question पूचा है, तो चलो conclude करते है, अगर आपने GSTRI 3B file कर दिया, और उसके बाद में उस मन के outstanding नहीं करती है, तो आपको net पर आएगा, gross पर आएगा, gross पर आएगा, लेकिन अगर आपने GSTRI 3B file नहीं किया, तो logically आपको 3B file नहीं किया, मतलब अभी भ और इस तरह से यह question हमने complete किया, regarding to, यहाँ पर, okay, payment of tax related, ठीक है, दोस्तों, सब्सक्राइब, यहाँ रोकते हैं, अभी मैं थोड़ आपको guide करता हूँ, इसके आगे का फूरा discussion जो है, okay, फूरा discussion जो आपको मिलेगा, वो YouTube पिलेगा, ठीक है, okay, तो आपको पसंद आएगा, कोई बाते हैं, अगर आपको चुड़गी होगी, तो अच्छे से कवार होगी होगी, इसके बाद का लगबग 3,5-4 गंटे का station रहेगा, max to max, okay, तो आपको यूट्यूब पे निल गाएगा, पर उसके लिए टाइम लगेगा, और आउन 9-10 को मैं प्रोएट करोगा, इसके तक अगर आपका rapid division में कोई बाकी होगा, तो वो आप पह सकते हैं, ठीक है, चलिए, अब थोड़ा यहां पे, सबसे पहले बात करेंगे, यहां आपका GFT पढ़ने का अप्रोच क्या होगा, और वारा ABC analysis क्या होगा, ठीक है, आपके exam paper के लिए, ठीक है, आपके exam paper के लिए, priority in GST आपका क्या रहेगा, सबसे पहले कि आपको यह कहना चाहूगा, कि जैसी आपके पास tax session का paper आएगा, आपको MCQ के लिए, special, okay, MCQ, जो भी question होगी, तो आपको इसके लिए separate copy मिलेगी, और descriptive questions के लिए क्या separate copy मिलेगी, ठीक है, यह आपने careful देखना, उसमें भी income tax के लिए ऐलग मिलेगा, और GST के लिए, यह carefully देख लिए, अब सबसे पहले जब आप GST, पेपर पढ़ोगे tax session का, तस मिने और लोग क कर लोग कि आपको क्या करना है, पहले income tax करना है या GST करना है, अगर GST आपको easy लग रहा है, तो पहले GST करन कर देना, लेकर, time allowed कर देना यहाँ पे 1 hour 30 minutes, उससे जादा GST को लगना नहीं चाहिए, मैं कहता हूँ, अगर थोड़ा 10-15 minutes कम और तो भी जादा, अच्छा, क्यो time कर देना, जैसे MCQ 15 marks का है, maximum time 20 minutes, जैसे आपके 20 minutes को है, जहाँ होगा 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 होगा, उसके उपर ज्यादा सोचने की जरवाद नहीं, वो बाद में देखेंगे क्या करना है, जो रहेगा अगो, ठेक है, अगर अगर अपर सोचने को भी time नहीं है, तो तो तुक्का मार क ब्रचों में 35 marks का को डिसिम्टिके आता है, उसमें पहले 15 marks पर होता है, उसमें पहला सोचन 10 marks करा है, दूसरा सोचन 5 marks करा है, को मतरी होगा graphics नहीं होगा, डु के या Q2 के या Q3 के पहले वह खत्म करो, या फिर आप पहले जब 10 मार का Q2 के लिए maximum time 20 minutes, जहाँ एक आदत लगाना सारे पेपर में कि जहाँ जो time दिया है, जहाँ खत्म हो रहाँ, वहाँ पे रुख जाना चाहिए, shift to next question, shift to next question, जतना time alert किया है, ठीक है, हाँ, तो इससे दो बाते होती है, एक तो आपको पतर है कि time limited है, तो आप पहले से उतना speed mental करते हो, और दूसरा, दूसरा यह है कि समझे ये 10 मार के question में आपने time जादा दे दिया सोचने के लिए, और आगे बहुत ही simple question है, तो आपका answer of side answer नहीं लिख सकते हैं, और इसमें फब से ज़्यादा, आप जो इसमें ज़्यादा करते हो, बहुत सी बार तो आपका पेपर ही complete नहीं होता है, इसके वज़े से, इसलिए ये आदत आपको लगाना है, अच्छा, मैं यह करो कि within time, अगर आपको दसमा का question होना चाहिए, तो इसके लिए जो मेरा competition of GST, तीन से चार question मैंने लिये है, जो मैंने इसमें भी दिये, competition of GST के, वो तीन से चार question time देके solve करके देखो, पहले read कर लो, फिर time देके उसका format, remark के साथ solve करके देखो, देखो कितना time लगता है, अगर अभी practice करके जाओगे, so that within that three hours, okay, आप manage कर तो आपको इस तरह से उसका planning अच्छे से कर देना है, ठीक है, चली, तो priority A वाले chapters जो है, आपके क्या होने चीए, सबसे पहलें मैं आपको बता दू, इस बार का पहला chapter, place of supply, priority A वाले chapter, जो मैं आपको record कर के दूगा, okay, मैंने jam bush case को recording में रखा हुआ है, ठीक है, तो place of supply क्य क्या है, यहां पर मुझे नहीं पता recording कैसी होगी, क्या होगी, अभी यह system में कर रहा है, लेकिन कुछ important chapters, यहां अच्छे होगी तो ठीक है, otherwise मैं अपने studio में आपको record कर के दूगा, क्योंकि यह recording में आपके सबके लिए करने वाला नहीं, आपकी recording में YouTube पे डालोगा, clear, तो यहां पर place of supply, दूसरा, TDS and TCS, यह दो chapter पर 8 to 10 mark से question confirm समय लो, 100%, मैंने 90% में नहीं बुला, confirm 100%, तो पहले दो chapter आपको complete करना है questionnaire के साथ, ठीक है, including my master questions, okay, जो भी है, इसके बाद आप chapter लोगे ITC, input tax, credit, ठीक है, ITC chapter लोगे, और next value of supply and exemptions, यह आपके priority chapters होगे, यह आपके priority chapters होगे, priority B जो है, priority B जो chapter आपके रहेगा, वो ले लो RCM, CL composition, ले भी, time of supply, उसके बाद में registration, invoice, return, और priority C, और priority C, मतलब importance के इसाफ से नहीं, मतलब आपने इसको बाद में भी पढ़ाते भी चलेगा, supply, पहला introduction to, introduction to GST, क्योंकि यह chapter आपको lean में भी याद आएगा, और दूसरा क्या, supply, क्यों ही क्या है, पता है क्या है, यह ऐसे chapter है, कि जब भी आप GST पढ़ने बैठे तहले यह chapter लिए, इसके उपर बहुत सारा आपका revision हो चुका है, तो introduction to GST और दूसरा बेटा यहाँ पर क्या, concept of supply, पर बागी कुछ बचा होगा, E-way, E-way bill, accounts and records, नहीं, accounts and records पर question आ सकता है, उसको priority A में ले लो, प्योंकि नया chapter है, इस तरह से आपको GST की पढ़ाई करता है, तो आपको, अब सवाल आता है सर, इतना वड़ा questionnaire आप विदिन वन मन्द अमान लिए possible है क्या, मैं आपको कह दू कि questionnaire का आप जो है, सारे question पढ़ने की पिछे मत लगो, जितने RTP के questions है, और examination question, पहले RTP, सब ही RTP के कहतन करो, तो इसके पार में क्या, examination question, examination questions आप कोशिश करो, और अगर वो नहीं हो पाए, तो मेरे master question, तो मेरे master question के साथ आप RTP के दर लिए तो more than, इना, आपका बहुत अच्छे से कवार हो जाएगा, ठीक है, अब बाद आती है कि sir, अभी regular book जो है, अपने regular book कैसे पढ़ना चाहिए अभी, तो मैं आप सभी को कहता हूँ कि regular book, जहां से सुनीगा, रिगिलर book जितना आप अवाइड कर सको, जहां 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 से वहां पढ़ो, अभी तो maximum आप chart और questions की adjustments, वो जादा पढ़ोगे तो आपको जादा beneficial होगा, तो यह था कि आपको GST क्या approach में पढ़ना है, और हम बाद करेंगे, यहां पर, देखो मैं दो चीजे आपको बतान जहां जो लेडना है, आपके टेंशन और स्ट्रेस के साथ, अभी इस मन में आपको बता दू, आपकी जितना भी अवस आप बैठते हो, इसमें से 50% ही पढ़ाई होती है, 50% टेंशन होता है, इफेक्टिव निकालो, लगता है कि आपने दो गंटा पढ़ा पर मुश्किल से एक से सदा गंट पर पढ़ाई होता है, बाकी टेंशन होता है, और टेंशन जनरली ऐसा होता है कि आप अगर सुवे पढ़ने बैठते हो, और टेंशन में फिर क्या हम चीजे पोस्पॉन भी करते है, आप किस तरसे, अब ऐसा बहुत से बहुत से बहुत जादा स्ट्रेस हो आप पढ़ने बहे जाते हो, कभी-कभी तो ऐसा होता होगा, कि अगर साथ गजे डिसाइड किया, और वो 7.15 हो गया, तो यार या ओर है, 7.15 हो गया, 7.15 हो गया, 7.15 हो गया, 7.15 हो गया, 7.30 हो गया, 7.30 हो गया, अब कैसा होता है, अचा कभी सोचा कि हम क्यों ऐसा पोस्प क्यों है क्यों था उग्या है? क्यों हेग आपको आपको क्ता है, सच को हैं क्या है, पड़ाई करने करने लिए दाया प्रह्तेस नहीं है तो नहीं है, रिजल् swipe to theуч रिजल्ट का जादाtoi स्ट्रेस है मतलब इन शॉर्ट आप अचे चलो गलत नहीं मैं वह पॉइंट भी ले लगता हूं यह आप सब्च रहे हो कि मैक्सिमम स्टुदेंट्स का थिंकिंग प्रोसेस में यह जाता है कि रिजल क्या हैगा तो क्या होगा छे मेने चल लाएंगे धरवाले क्या बुलेंगे कि यह क्या बुले जाप, फ्रेंड्स क्या बुलेंगे, मेरे सारे फ्रेंड्स आगे निकल गए, मैं पीछे रहे हैंगे लोग कैसा देखेंगे, रिलेट्व क्या बुलेंगे फॉट प्रोसेस चालो गया और यह फॉट प्रोसेस में भी चीज़े धीरे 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 जो तो stress बढ़ता है, क्योंकि तुमने negative emotions पकड़ दिये और negative emotions की खास बात होती है कि वो emotions negative इतने ज़्यादा amplify करती है इतने ज़्यादा strong बढ़ा देती है कि कुछ देर बाद ऐसे situation आती है कि यार पास लिए धिरे उससे नए thought आते है ये तेम में दो नहीं, एक इच उस्टुडेंटो ग्रूप भी छोड़ दे एक subject exomption क्या होता है extreme level पर emotions आने के बाद mind की एक आदत है कि फिर वो relaxation दोटता है क्योंकि एक human negative emotions कब तक handle करेगा कब तक handle करेगा फिर वो छुटना भी चाहता है उससे वो relaxation सोचता है वो relaxation के वक बड़ी गीड भी रहती जब तुम एक ग्रूप के बारे में सोचते हो एक पिर दिर दिर यह सोचते हो कि जाने दे एक ही subject exomption तो परेलर गीड भी होता है तो नहीं नहीं, ऐसे कैसे ओके, ऐसे कैसे आपको परेल नहीं रहे हो दिखा हमें को जाओंगा है और भी बहुत साय आपके गर परेल होगा कि आपको कोई काम नहीं कर बोलते होगा क्योंकि आप पढ़ रहे हैं कि आपके ब्रदरश ईस्टर को काम के बोले होगे कि नहें, तू कर वो पड़ रहा है, शीय की पड़ ग़ गर रहा है, और सब दो ब्रदरश इस्टर आपके बोलें ठीक है, देखने नपास अपके सावी उपने पेचरे हैं, वो उनको मोह या दिखा ही, वो तो छोड़ने वा मोटिवेशन की, देखो मम्मी पपा आपके लिए क्या कर रहा है, आपको सोचना है, दो मिनिट के लिए आपको अच्छा लगेगा, बाहर जाओगे, लाइन पर आजाओगे, बढ़ाई का टेंचना रहा है, जाए अच्छे जाना है, तो शौप मोटिवेशन अच्छा है, ले आप सोच के चले हो कि मेरा पॉजिटिव रिजल्ट आना ही चाहिए, सोचने में गलत बात नहीं है, पर वो सोचने के वजए से आपके उपर क्या इंपक्ट आ रहा है, आपको भी नी समझ में आ रहा है, दूसरा, आप ये सोच रहा हो कि अगर मैं फेल हो गया, कभी कोई स् इसके वज़े से बढ़ता है आपका टेंशन और स्ट्रेस, कभी एक बात आपने फिल की है, पॉंडिशन या इंकर में, आप प्रिशर ले ले लेते हम एक्जाम पर और जैसे एक्जाम होगी, होगई घर पर आगए, फिर दिमाग कहते है, जो होगा, दिख रहे हैं, दिख आपका बस, वो मोमेंट याग करें, जैसनी लास्ट पेपर घर पर लिख के आते हो, यह आप सब चुजों से लड़ाइ करने के लिए रिदी है, घर वाले क्या बहलेंगे, देख रहे हैं, नहीं नहीं, सच में करो, इमाजिन करो ओ मोमेंट, क्योंकि अब अब कुछ नहीं क आप यह चीज सोचते रहते हैं, तब तक आपका स्ट्रेस में चलता है, मैं आपको यह कहना हूँ, कि वो मोमेंट अभी क्यों नहीं, जो भी उगा देखते हैं, क्योंकि तुम जितना बान के रखोगे कि और पुट ऐसा ही आना ची, उतना स्ट्रेस बढ़ेगा, जितना कि जब मेरे पास टाइम था, तब मैं नहीं पड़ पाया, मैंने नहीं किया, मैंने टाइम बेस्कर दिया, और अब यह कम टाइम है, इसमें वो इन्साइटी, वो गिल्ट, यह बद आप कितना समझ पाओगे, आई डोंट नो, पर पताया किया, हर मोमेंट पे आप अलगी प आप को कितना भी प्रिशराइज किये, तबी आप बिंदास थे, कितना भी टीचर डाटे, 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 तबी आप बिंदास थे, इस मोमेंट पे आप जो जी रहो वो स्टेंशन, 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 कैसे पढ़ना चाहिए इस मोमेंट पे आपको दहचे बता लो कि तब हम बोलते थे कि पढ़ो, घर पर आपके होमवर करो, आज गंटा क्लास कोईटा, दो आज गंटा आज बढ़गे तो भू न चू निकला मुसे, समझ मैं है, नहीं तब दो गंटा बास, in simple word, मेरा ये कहना है, तब कितना भी फ्रेशन करते तो भी नहीं होता था, इसले गिल्ट मत फिल करो कि भी तब का आदमी तब आप अलग ही थे, वो मोमेंट पे कुछ भी हो जाता तो भी नहीं करते आप, और जिसको क होता तो मैं ऐसा कर लेता, वैसा होता तो मैं वैसा कर लेता, निखा हो एकिल, कुछ नहीं होता, जैसा होता था, वैसा हो गया, और भी हो सकता, इस मोमेंट पे आप क्या कर सकते हो, वो सोच, इस मोमेंट और आने वारे मोमेंट में आप क्या कर सकते हो, वो सोच, जब भी न कि वे फ्रीमाग में यह गिल्ट आती है, और याजम आप मैं ओअ कर लेता ह। विशित अपने आप को रू को क्योंकि ना यह टमदे सकते हों और午 व्हमन पे आप जो कर सकते तो यह पहुंत पर आपने किया। पर इसमो मइंडे आप क्या कर सकते हो, यह डिश Tennie तो इस मोमें पे जो स्टुनेंट्स की पढ़ाई नहीं पूरी वो प्या सोचेगा कि अरे फिर वो बंदेने बिलकुल भिंदाज से सोचना है कि देख भाही में जिए अगे तभी चीज़े इस आप नहीं मिल सकती है बहुत क्लियर माइं को संजागा अगर आप ये सोचे होगे कि भई अब लिमेडे टाइम है को में पूरा अंडेट परसन पढ़ूंगा पुरा इंड़त पढ़ूगा और एक्जाम में जो भी आएगा पूरा मेरे को गट्ट हुए डाना चीए भाही साव अभी जागा है अब इतने टाइम में जो हो सकता उसको अच्छे से करो तो बिलकुल ये दिमाग से हटा दो और ये डर तो बिलकुल मत लेना अब देखो तुमारा इतना पॉसिबल है इतना याद आ रहा हो एक चीए याद एकना मेमरी ने अगर पढ़ा हुआ है आपने अच्छे से पढ़ इसलिए अगर अभी आप ऐसा लगे ना कि यार मैं ये पढ़के जा रहा हूँ और अगर ये इतना डिफिकल पूछ लिया एक्जाम में मुझे याद निया है तो एक चीज अपने आपको समझा ना कि इतने टाइम पिरिड भी में इतना ही कर सकता हो इसमें से आया तो बहु इसलिए इतना तीर व्यू रखो ये राइट व्यू ग्यूज ये राइट अच्षिं जितना राइट इंदेंशन होगा, राइट व्यू होगा, इतनी एक्शन सही होगी, अधर व्यू यह रफ रहे हो कि बहु अब मेरे से इतना ही पॉसिबल है, अब इसमें से आया तो मैं छोल गानिया, इतना भी वैसी होगा, और जो आप पढ़ोगे, उतना इतना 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 पढ़ोगे, बॉस, हो सकता है कि आपने जितना डिसाइड किया उससे जहादा पढ़ा, हो सकता है कि आप जो एक दो बार पढ़ रहे हो, वो आपका अच्छा ग्रास्पिंग में का, लेकिन सच को अगर आपने टेंशन लिया, स्ट्रेस लिया, तो कुछ नहीं होने वाला, इस मोमेंट पे आपने नोट्स नहीं बदलना है, जो नोट्स से पढ़ा है, जो फैकल्टी से पढ़ा है, उससे ही कंटिनियू रखना है, बहुत सी बार ऐसा लगेगा कि आरे हमको तो ऐसा पढ़ाया, तुमको तो ऐसा पढ़ाया, बही साब, अब जैसा पढ़ाया, इसमे बिल्कुल नोर्स में चेंज करें, ठीक है, आपको क्यों इस से क्या होगा कि तुम उदर जले जाओगे, उसके question refer करोगे, mapping बनी हुई नहीं है, जैसे example GST के लेता हो, मैंने GST में आपके दिमाग में इतनी जबर्दस mapping बनाई है, चार्ड की, कि आपको आधर पढ़िए, अग अगर आप इसमें कोई दुसरी बुक रफर करते हो, दुसरा कुछ मैटियल करते हो, तो मैपिंग नहीं बनाई गया, इमिजियर, बुक चेंज मत करना चाहे, कुछ भी होगे, कुछ अच्छा मिलता है, उसकी जरौस निकाल के अटैस कर दिना पर बुक चेंज मत करना, जैस समझ रहा आप, तो ये, दुसरा, एक आपका क्वेश्चन होता है, थहरी सब्जेक को कैसे मैनेज करें, ये थहरी सब्जेक, प्रैक्टिकल सब्जेक तो मैनेज हो जाते हैं, तो सबसे पहले आपने देखा, कुछ बाते याद रखो, कोई भी हालत में पुरानी बाते याद अपने आपको, थह अगर इनसािटी आपकी तयार हो गए, वो अगर नीगिटtwo feeling तयार हो गयी, तो आने वाले मोमेंट्स को खराब कर देगे, तो इतना strong ही रोकना, ऐसा हो जाता, बैसा हो जाता, मैं इदर नहीं जाता, मैं उधर नहीं जाता, मैं पढ लेता, मैं टाइम प अभी जितना टाइम है, इस टाइम में, जितना आप पढ़ सकते हो, अपने आप पे उतना confidence रखो और मैं इतना कर सकता हो, यह इतना अच्छा करूगा कि इसमें से मैं ज्यादा से ज्यादा अच्छा score करने की खोशिश करूगा जो नहीं हो रहा है, जो छूट रहा है, जाने तो, वर जो हो रहा है, उसको अच्छे से कर दो तिसरा, हर यहाँ पे chapter का, हर subject का ABC analysis बना, कोशिश करो कि वो subject के questions पर आजाओ questions पर आजा, rather than आपका regular book, questions कैसे कुछ है, questions के क्या important point है यह दिमाग से निकालना कि मुझे वैसा का वैसा लिखना है, क्योंकि जो students यह ज़्यादा सोचता है कि मुझे ऐसा का, ऐसा लिखना है फिर गरबर ही हो जाती है कि अगर उसको ऐसा का वैसा याद नहीं आया, तो भाई साब उसको बहुत बहुत जारे stress आजाता है इस दिमाग से निकाल देना कि मुझे ऐसा कैसा लिखना है, पॉइंट फिक्स करना, परते वक्ते यह पॉइंट ठीक है, यह पॉइंट लिख लोगा, यह पॉइंट लिखना है मैं आपको मेरी स्टोई बताना चाहता हूँ, CA final मैं audit का paper था CA final के audit के paper में मैंने क्या किया था, एक्जाम के देव मैंने पहले तक, DT, Law, IDT, इनके चार्स ही बना रहा हूँ, बड़े बड़े चार्स, जो wall charts है, यह मैंने, मैंने इंवेंट किये हूए है, बिक चार्स तो यह wall charts बना रहा हूँ, सब करने के, drawing shit attach करके सब बना रहा हूँ, costing और accounts सालू था, no doubt, मुझे यह तीनों subject में बहुत अच्छे marks मिले, तीनों मैं मुझे more than 70 है, audit मैंने एक line भी नहीं पढ़ीती हूँ, exam को देड मेंना, स्टेंशन तो आ गया, कि भाई साब सब निकल जाएगी, यह रहे जागा, और फाइनल का फेपर और audit जा है, खरू क्या, फिर पहले तो मैंने अपने आपको free, कि देड भाई, अब देड मेंना है, समझ जा, जूर, fact है, उसको accept कर ले, कि जितना होगा, उतना होगा, उससे सब्सक्राइब कर लिया, इस से जादा में कुछ नहीं का सकता हूँ, पिर, मैंने लिया सजेस्टेट, मैंने रिगूल मतरल पड़ा भी दी, पिषले, आठ अट अटेम की सजेस्टेड निकाला, उने 16 सजेस्टेड होती है, वो सजेस्टेड लिया, पहला सजेस्टेड, यह audit हाँ, यह पॉइंट, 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 यह अब यह जो है, ऐसा ही परना है चाहिए, मैं कभी नहीं बोलता हूँ. जो मेरे पास टाइम था उस मोमेंट की पॉजिटिविटी, उस मोमेंट को अपने आपको सभालना, उस मोमेंट में शुच ऐसे डिसीजेंस लेना कि जो हमपलेटली ऐसे इंड़त होगे, 100% होगे, ऐसे नहीं अगर आपको group 1 में तीन subjects है और तीन में से आपने एक या दू भी subject ऐसे बना लिए कि अब वो 60 चले गए बस आपका group निकल गया आपकी पढ़ाई पहले से अच्छी है तो यह तो बहुत अच्छी बात है मैं वो situation की बात कर रहा हूँ जो situation में अब हमारे पास limited time है और हमें limited time में क्या कर सकता है इसलिए दोस्तों ओके ये एक मेना सारी चीजे भोल जाना मेहनत के साथ, पुरे जोश के साथ पुरे positive energy के साथ जब तक आप exam का last word नहीं लिखते हो तब तक यही सोचना बैवेस में कड़ते रोगा, मेरा काव है और मैं exam का last word तब तक लिखते हो, जब तक आप लिखोगे नहीं तब तक आपको हिम्मत छोड़ना नहीं सबसे important है आपकी हिम्मत output का मस सोचो output का बिल्कुल वैसा सोचो जैसे exam के आखरी दिन लिखके आ जाते हैं बस अब देख लूँ प्रा अभी बिल्कुल मस सोचो अभी हाप के हाथ में हैं पढ़ना बस उसके बारे मस सोचो कोई सोचेगा, क्या सोचेगा मेरी, मैंने भी तुमारे जैसे टेंशन लिए है, उसके बाद 20 साल हो गए है, जिन्दगी चल रही है हर मुवमेंट पर प्रॉब्लम साते है और प्रॉब्लम सोच आउट होते है और जिन्दगी आगे बढ़ती है तब ऐसा लगता था जब मैं सीए की एक्जाम हो कि मैं अगर यह नहीं कहोगा तो जिन्दगी खतम हो जाएगा मैं क्या करपा होना, कैसे होगा चल रही है और बहुत, अगर आपकी पॉजिटिव एनरजी है पॉजिटिव थॉट्स है, राइट व्यू है राइट इंटेंशन है तो एक्शन भी आपके राइट होगी और आपके साथ अच्छा ही होगा तो बस मैं इतना ही कहोगा कि अभी इस मोमेंट पे आने वाले टाइम में जितना जादा पॉजिटिव एनरजी आप कलेक कर सको जहां से भी मिले पॉजिटिव एनरजी आप लोग इस सोशल मीडिया स्ट्रीक्ली बन कर गग कर अपको लगता है पांच MINUNIT कर मैं एंदेटेंट Sydney बन कर लेता हो घाईसा था जाता है पहत से लोगों तो घूत चलताए कि अप्सक्दग इंस्टा पर स्कॉल चाहिए कुछ नो कुछ कुछ भाइसे बीड़ा जाहिए, बिवाग में वहाँ प्रिंशन चाल हुआ है, यहां पे इंस्टा पे कुछ नो कच है। और यह क्या क्या है पता है एक कंप्लिट अनसाटिसफैक्टरी नेस आपका। आप कुछ तो भी बहुत बड़ी रहात चाहते हो। और वो राहत कभी को सोचना हो, जब आप इंस्टा कर वो स्क्रॉल कर रहे हो देख रहे हो, तो आप कुछ तो रहा चाहते हो और वो एक-एक मिनट का थोड़ा सा रात देता है, फिर नहीं नहीं, और, फिर नहीं, और, और, पर आप उस मुमेंट पर समझना कि आप जो रहा च कुछ गला है की आप अपने फ्यूचर के बारे में पर पहँश मुम्सिक पंचिसें बना आ और, तो आपको स्क्रॉंट इंस को कभी भी बना यह, जा अगम को спीडिशन आ रहा है, मतलaphorप समझ झाना कि आप अपने Monica के की सिविश को ऑन अना प्रेंट प्स से पना प्रेंट मैं जाओ, जिजदू, फस्क्लास, और जो भी आना, जो भी बोलता है यहाँ पे, और तिर को टेंशन आ रहा है, मेरे को दो ही आ रहा है, अपने टेंशन लेना छोड़ दिया बास, उसको आना ओ दो खीच के मानना, और खीच के मानने का बोलना, अब छोड़ दे, यह सब क्या खेल होता है, तो अपना इंपोड़न्स लेना, यह खेल होता है कि मेरे को दो आताइच निये टेंशन, मैं तो बिंधास, भाई साब, सीए के एक्जाम में, मुझे आज तक कोई मिलानी 20 साल में, जिसको टेंशन निया, और वो अपना टेंशन, हैंडल कैसे करते हैं, वो उन टेंशन तो सब आता है, अपना फ्रेंड बना लेना, आप अपने लाइफ के बारे में, तो टेंशन आएगा ही, और इतना बड़ा इंडिया का टफेस्ट एक्जाम आप दे रहे हो, भाई साब, भाई साब, बीकौम का एक्जाम नहीं ही है, सीए का एक्जाम, या ना कोई आप, और यह बात तो बिल्कुल सही है, जो स्ट्रेस से और स्टेंशन से गुजरने की ताकद रखता है, वही सीए बन पाता है, वही वो डिगनेटी ले पाता है, सक्सेस्पुल वही होता है, जिसमें ताकद है लड़ने की, स्टेंशन और स्ट्रेस से, उसको हैंडल तो आ आप उबर के आते हों, आप कुछ अलग होते हों, नहीं, तो फिर तो बजार तो बहुत है, लड़ना तो पड़ेगा आप, तो बस वो ताकत रखना, मैं भी बेस्ट विशेस आपके साथ है, इस बार आपका पिपर अच्छा जाए, और आप अच्छे माक से पास हो, ये लास् आपके साथ है, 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 और यह संवाजी नगर वालो बड़ा मजा है आप से मिलके बैच में तो आप मिले ही है लेकिन वापस देखे बहुत अच्छा लगा आपका प्यार भी बहुत मिला थैंक यू सुथ